Hello, what's up guys? My name is Binod Bahadur Thapa and today in this video we will see how to create a awesome modern website using Bootstrap 5. जी हाँ गाइस, तो आप देख सकते हो कि गाइस ये जो आपको website दिखाई दे रहा है इसको आज मैं क्रिएट करने जा रहा हूँ यूजिंग bootstrap 5 वर्जन 5.3 जो कि अल्फा वर्जन में। अगर आप देखोगे गाइस Bootstrap का लेटेस्ट वर्जन आ चुका है एंड आई थिंक ये आपको अल्फा वर्जन में दिखाई देगा यहाँ पे बिकॉज दे आर लाइक कि अल्फा थ्री इस तरीके से लिखा है। एल्स वर्जन जो 5.2 है तो एकदम स्टेबल है, ठीक है। तो मैंने सोचा क्यों ना वर्जन 5.3 की मदद से हम website बना के देखें। एंड website कोई ऐसा भी नहीं, आप देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा मॉडर्न एंड ऑसम ये website है। जहाँ पे ये वाला जो इमेज है गाइस आप देखो कितना ऑसम ये एक गिफ इमेज जैसे जो कंटिन्यूसली चलता जा रहा है। गिफी भी मैं नहीं बोलूँगा, एक एक वीडियो है, राइट। आपको दिखाऊंगा कि आप वीडियो टैग कैसे यूज़ कर सकते हो। एंड देन गाइस ये वाला सेक्शन आप देखिए है ना कितना ज़्यादा ऑसम कि मैंने इस website में ना इस तरीके के जो एनिमेशन वाले जो आइकन्स है जो गिफ है वो डाल के इसको बेसिकली नेक्स्ट लेवल पे ले जाने की मैंने पूरी कोशिश की है। एंड ये देखिए गाइस ये है ना कितना ज़्यादा ऑसम। अब यहाँ पे भी आप देख सकते हो लिटरली लाइक मैंने जो एक काइंड ऑफ स्टैटिक था उसको डायनेमिक तो मैं नहीं बोलूँगा, बट यूजिंग सिंपल मतलब जस्ट एक सिंपल आइकन चेंज करके भी आप अपने website को कितना ज़्यादा ऑसम दिखा सकते हो। बस मैंने एक पूरे website पे सिर्फ यही एक जगह है जहाँ पे मैंने एक एक्चुअल इमेज यूज़ की, बिकॉज ऑब्वियसली क्लाइंट्स का हम अवतार तो नहीं क्रिएट करेंगे, क्लाइंट जो है सो है, ठीक है। तो ये एंड आप देख सकते हो इसमें मैंने कैरोजल यूज़ किया हुआ है। And then again we have this tips and tricks from our expert. I know spelling wrong है बट मैं करेक्ट कर लूँगा, डोंट वरी। बट यहाँ पे आप देखिए कितना ज़्यादा ये ऑसम हमें लग रहा है। अगेन ओवर हियर ये सारे के सारे इमेजेस है, ठीक है। एंड देन गाइस हमारा कॉन्टैक्ट फील्ड आप देख सकते हो। एंड देन अगेन ये देखिए कॉलिंग, ईमेल एंड लोकेशन। तो अब गाइस आप कुछ लिखो ना लिखो, ये ये देखते ही आप बता दो कि हाँ ये कॉलिंग है, इसमें कुछ तो मेल करना है, ये बेसिकली एड्रेस है उस कंपनी का। तो ये है ना कितना ज़्यादा ऑसम। एंड ये जो पार्ट है इस पर क्लिक करूँगा तो मेरा इंस्टाग्राम ओपन हो जाएगा। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो, Thapa Technical है ना। उसी तरीके से अगर मैं आप लोग को और ऊपर लेके जाता हूँ तो गाइस लिटरली ये बहुत ही ज़्यादा आपको मज़ा आने वाला है। कॉन्टैक्ट पे मैं अगर क्लिक करूँगा तो हमारा कॉन्टैक्ट फॉर्म का पेज ओपन हो जाता है। होम पे अगर मैं चलता हूँ, अगर मैं सर्विसेज पे क्लिक करूँगा तो by default we are getting the smooth scrolling, क्योंकि ये तो मैंने कोई ऐसा क्लास लिखा ही नहीं या डिफाइन तो किया नहीं है सीएसएस में, फिर भी स्मूथ स्क्रोलिंग हो रहा मतलब Bootstrap में वो बाय डिफॉल्ट है। अगर आपने एक चीज़ नोटिस किया है या नहीं अभी तक, ये भी मैंने रखा है यहाँ पे, ये देखो ये वाला जो बेसिकली मेरा सेक्शन है ना, इसमें मैंने पैरेलैक्स इफेक्ट यूज़ किया हुआ है। ये देखो आप देख सकते हो कि बैकग्राउंड में ये जो इमेज है, बैकग्राउंड में ऑलवेज जो इमेज रहने वाला है, आप नोटिस कर रहे हो। ये देखिए मैंने थोड़ा डार्क किया था कि मेरा मेन फोकस तो टेक्स्ट ही है ना, बट स्टिल मैंने कहा इसे देखो पैरेलैक्स इफेक्ट यहाँ पे यूज़ किया हुआ है, आपको मज़ा आ जाएगा। भले स्क्रीन पे प्रॉपर आपको ना दिख रहा हो, इसका Source Code बिल्कुल फ्री है, मैं अपने website Thapa Technical पे ऐड कर दूंगा। एंड ये देखिए जो जो इमेजेस मैंने यूज़ किए उन सब का लिंक मैंने यहाँ पे दी, just you have to click, इस तरीके से कॉपी करना है एंड देन पेस्ट करना है।
आप बेसिकली वहाँ पे आ जाओगे एंड बहुत ईजिली गाइस आप उस इमेज को देखिए इस तरीके से प्ले कर सकते हो, ठीक है। बेस्ट पार्ट, जब आप एक्सपोर्ट पे क्लिक करने जाओगे आपके पास वीडियो का ऑप्शन होगा, गिफ का ऑप्शन होगा, थ्री डी फॉर्मेट अगर आप ब्लेंडर यूज़ करते हो, अगर आप एक ग्राफिक डिजाइनर हो then PixCap is like the god, like आपको सब कुछ मिल जाएगा यहाँ पे, है ना। तो मैं तो गाइस यहाँ पे मोस्टली गिफ वीडियो जो मेरा होम पेज पे एंड देन इमेजेस पे जाना है, सिंपल इस तरीके से मैं इसको थोड़ा देर के लिए यूज़ नहीं करूँगा, आप जरूर यूज़ कीजिएगा। एंड देन सिंपली फोर के मैं एक्सपोर्ट कर दूंगा। तो गाइस आप देख सकते हो कुछ जो यहाँ पे इस तरीके से प्रोसेस होता है एंड देन वो एक्सपोर्ट हो जाता है। तो इस तरीके से जितने भी इमेजेस है मैं सब ये PixCap से लेने वाला हूँ, ठीक है। एंड आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, डेट्स वाई मैंने सारा का सारा लिंक यहाँ पे दे दिया है। Source code भी मैं बिल्कुल फ्री में अपलोड कर दूंगा, कॉन्टैक्ट फॉर्म कैसे चलाना है वो सब कुछ मैं यहाँ पे अपडेट कर दूंगा, आपको कहीं जाने की नीड नहीं है। बस आप इस वीडियो को आराम से पॉपकॉर्न के साथ या जैसे भी आपको मौका मिले, बस ये देखो गाइस यहाँ पे वो डाउनलोड हो चुका है, आप देख सकते हो, ठीक है। इमेज था ये फिलहाल, आप गिफ कैसे भी कर सकते हो, बट आइडिया आ गया होगा कि यहाँ पे जितने भी इमेजेस गिफी आपको दिखाई दे रहे मैंने कैसे यहाँ पे ऐड की, वो सब मैं हम आगे देखेंगे, ठीक है। And you know guys what is the best part? Best part ये कि अगर मैं यहाँ पे इंस्पेक्ट करता हूँ, अपने आईफोन 12 प्रो पे चलता हूँ, तो देखिए guys it is perfectly responsive, ये एकदम परफेक्टली रेस्पॉन्सिव है। एंड मोबाइल में तो गाइस आपको मज़ा आ जाएगा। एंड ये कितना ऑसम एंड क्लीन हमें दिखाई दे रहा है, देखिए ये है ना कितना ज़्यादा ऑसम, ये देखिए गाइस, मतलब मज़ा आ जाएगा। बस आप आज इस वीडियो को एकदम एंड तक देखिएगा गाइस, आपको बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है, ठीक है। एंड इसको एट द एंड में मैं दिखाऊंगा आप बिल्कुल फ्री में कैसे होस्ट कर सकते हो, पेड कैसे होस्ट कर सकते हो, दोनों मैं आपको दिखाने वाला हूँ। ऑलराइट गाइस, तो बिना किसी देरी के अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ऑब्वियसली Bootstrap में हम काम करें तो Bootstrap या तो डाउनलोड करना पड़ेगा या तो हम सीडीएन लिंक यूज़ कर सकते हैं। CDN link is super duper fast क्योंकि website तो हमें ऑनलाइन ही चलाना है, तो लेट्स गो विथ सीडीएन, है ना। तो मैं क्या करता हूँ गाइस, यहाँ पे मैं चलता हूँ सिंपली डॉक्स पे क्लिक कर देता हूँ। We have this introduction version आप देख सकते हो ये है, आप चाहो तो लाइट या डार्क मोड आपके ऊपर है, आपको जो पसंद हो आप वो यूज़ कर सकते हो, ठीक है। आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से। एंड हाँ, इफ यू आर वंडरिंग कि भाई क्या चेंजेस आ गए ऐसे वर्जन 5 में, तो एकदम कोई मेजर चेंजेस तो मैं नहीं बोलूँगा, यू नो, बट हाँ थोड़े बहुत चेंजेस है जो आप देख सकते हो। Like they are they have added the colour scheme dark to dark mode C S S operating system के लेवल के बेस पे। अगर आपको याद होगा ये सेम मैंने यहाँ पे क्लिक किया था, लाइक नो वन नोज कि सी एस एस में एक फीचर है, अगर आपने अपने सिस्टम पे डार्क मोड किया है तो वो डार्क मोड में आपका website दिखेगा, लाइट मोड है तो लाइट मोड में, तो वो जो है गाइस अब वो यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। एंड और भी बहुत सारी चीज़ें, प्लीज़ आप, मैं इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप प्लीज़ रीड आउट कर लीजिएगा। हाँ, डेप्रिकेटेड वाले जरूर देखिए, लाइक नाउ टेक्स्ट म्यूटेड जो था वो डेप्रिकेटेड कर दिया है। एंड सिर्फ यही नहीं गाइस, बहुत सारी चीज़ें जो इन्होंने डेप्रिकेटेड कर दी। देखो कंपोनेंट्स अलर्ट के अंदर, ड्रॉप डाउन के अंदर, क्लोज बटन, नैप बार में कौन कौन से डेप्रिकेटेड मीन्स अब आपको यूज़ नहीं करना है। सब कुछ यहाँ पे जैसे जैसे हम कोड करेंगे, जब जब हमें जो जो लगेगा उसके बेस पे हम देखेंगे, राइट।
बिल्कुल टेंशन मत लीजिए आप। ऑलराइट, तो एटलीस्ट इससे आपको थोड़ा आइडिया आ जाएगा। तो अब हम बिना किसी देरी के देखिए, सो, सबसे पहले ये जो लिंक है आप इसको कॉपी कीजिएगा इस, ठीक है। लेकिन उससे पहले मैं अब चलता हूँ अपने वेबस्टॉर्म पे, फाइल पे मैं चलता हूँ, न्यू पे मैं चलता हूँ, देन प्रोजेक्ट पे क्लिक कर दूंगा। So on the left hand side we have this Bootstrap, इस पे क्लिक कर दूंगा तो बाय डिफॉल्ट वर्जन, ये जो आपको अल्फा थ्री है वो दिखाई दे रहा है, ठीक है। यहाँ पे गाइस मैं नाम दे देता हूँ Thapa B five and then मैं क्रिएट पे क्लिक कर देता हूँ and then this is it, this window में कर दूंगा। तो इस तरीके से गाइस आप देख सकते हो कि मेरा ये जो है, अगर मैं यहाँ पे लेके चलता हूँ alt and then one press करूँगा तो मुझे इस तरीके से पूरा कंप्लीट मुझे ये सब कुछ मिल रहा है, ठीक है। अब ऑब्वियसली यहाँ तो बाय डिफॉल्ट हो गया, यहाँ तो लाइक मुझे कुछ करना ही नहीं पड़ा, राइट। सो गाइस आपने देखा कि वेबस्टॉर्म में तो बाय डिफॉल्ट ही हो गया, राइट। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ न्यू एंड देन मैं एक एच टी एम एल फाइल पे चलता हूँ, सिंपल लिख देता हूँ इंडेक्स, क्योंकि बाय डिफॉल्ट हो जाएगा वो। And let's go with H T M L five. I know आप लोग को नहीं दिख रहा, बट एक सेकेंड ना, मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ एंड ये वाला जो मेरा पार्ट होगा थोड़ा ऐसे कर देता हूँ। आई थिंक अब आपको दिख रहा है। तो गाइस मैं यहाँ पे चलता हूँ, आप लोग को दिखाता हूँ। वी हैव दिस लिंक, मैं सी एस एस पे जाऊँगा, but instead of C S S में क्या करूँगा पता है, dot forward slash we have C S S forward slash mean वाला जो ये दिख रहा है इस पर मैं क्लिक कर दूंगा। दिस इज इट। तो बाय डिफॉल्ट मेरा जो वर्जन थ्री अल्फा जो भी है लेटेस्ट वो यहाँ पे ऐड हो चुका है। उसी तरीके से गाइस मेरा ये जो जे एस वाला पार्ट है बंडल वाला, उसको भी मैं एकदम बॉटम पे चलता हूँ एंड, uh, इस तरीके से यहाँ पे चल के dot forward slash we have J S forward slash we have bundle, ये जो पार्ट है इसको मैं ऐड कर देता हूँ। दिस इज इट, मेरा काम हो गया है। इट्स सुपर डुपर ईजी। यहाँ पे मैं चलूँगा guys, we have this plugin वाला सेक्शन, यहाँ पे आके खाली आप बूटस्ट्रैप देख लीजिए कहाँ आपको मिलता है। देखो गाइस bootstrap 5 टेम्पलेट, आपको सिंपली इसको अब इंस्टॉल कर लेना है, सिंपल, ठीक है। सो इससे होगा ये कि गाइस आप बहुत इजीली अगर आप यहाँ पे सिंपली बी एस लिखते हो, है ना, फाइव अगर नैप कंप्लीट इस तरीके से कर देते हो तो <laughs> तो गाइस आप देख सकते हो कि बाय डिफॉल्ट ये आ जाता है, you know. मैं अब इसको डायरेक्टली अपने ब्राउजर पे क्लिक करता हूँ तो इस तरीके से मैं अब इसको क्लिक कर सकते हो, देखो। सो गाइस कैसा लगा ये थाना, कितना ज़्यादा ऑसम कि लाइक चुटकी में हमारा काम हो रहा है यहाँ पे, राइट, इतना ज़्यादा ईजी है। But I know maybe आप में से बहुतों के पास ये वेबस्टॉर्म ना हो, लाइक ये प्लगइन आप इंस्टॉल ना कर पा रहे हो, इस तरीके से ना कर पा रहे हो, तो डोंट वरी, लिंक तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में जरूर प्रोवाइड करा दूंगा, आप जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। दूसरी बात ये कि मुझे मालूम है कि आप में से बहुतों को लाइक सीडीएन ज़्यादा प्रीफर करते हैं, इवन आई प्रीफर सीडीएन लिंक। तो मैं क्या करता हूँ, इसको मैं कॉपी करूँगा, ठीक है, ताकि आपको ईजी हो एंड ये कंप्लीट वीडियो सिर्फ आप ही के लिए, ठीक है। एंड तो मैं इसको हटा देता हूँ, मैं सब कुछ हटा रहा हूँ, मुझे नहीं चाहिए जो मुझे अभी मिल रहा है, क्योंकि अभी मैं जस्ट जाना चाहूँगा सिंपल। एक सेकेंड, मैंने कॉपी तो की है, राइट।
ऑलराइट, ये इसको फिलहाल के लिए अब मैं हाँ कमेंट कर देता हूँ, इस तरीके से हो गया। एंड सेम ये वाला जो पार्ट है गाइस, स्क्रिप्ट को भी मुझे कॉपी करनी पड़ेगी, है ना। एंड स्क्रिप्ट में दो तरीका, इधर आप पॉपर एंड एक और जो है उसको आप डाउनलोड कर सकते हो, else you will go with bundle. Bundle में आपको फिर कुछ करने की नीड नहीं, जस्ट आपको सिर्फ और सिर्फ एक जावास्क्रिप्ट लगेगा, दैट्स इट, मेरा काम हो गया, ठीक है। चलो इतना मेरा काम हो गया है, इसको मैं साइड कर देता हूँ थोड़ी देर के लिए। मैं यहाँ पे चलता हूँ। सबसे पहले हमें चाहिए हमारा नेव बार। तो अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ ऑन दी, मैं आपको दिखाना चाहूँगा components, we have our nav bar, आपको यहाँ पे चलना है, दिस इज इट। ये काम कैसे करता है, क्या है क्या नहीं है गाइस, मैं ऑलरेडी अगर आपको याद हो तो bootstrap 5 जब फर्स्ट टाइम आया था, लाइक विद इन, uh, 1 और 2 डेज मैंने bootstrap 5 के ऊपर वीडियो अपलोड की थी, लाइक आज से 2 साल पहले। अब जाके वर्जन 5.3 आया हुआ है, ठीक है। तो, uh, मैं वही कर रहा हूँ, डायरेक्टली हम यहाँ पे चलते हैं, इतना कुछ चेंजेस है नहीं, बहुत ज़्यादा ईजी है ये। तो सिंपली ये वाला जो पार्ट आपको दिख रहा है, लाइक ये वाला जो पार्ट है, इसको मैं कॉपी करूँगा। देखो <laughs> पहले से सब कुछ है, कॉपी करूँगा, मैं यहाँ पे चलता हूँ and then paste, this is it. So, uh, control S save करता हूँ एंड, uh, दिस टाइम अगर मैं लेके चलता हूँ तो कुछ जो आपको इस तरीके से मिल रहा है एंड कितनी ईजिली मेरा ये काम हो गया, राइट। लेकिन कुछ चेंजेस है जो हमें करने होंगे, लाइक मुझे ये सर्च वाला पार्ट नहीं चाहिए होगा तो मैं ये हटा देता हूँ, ठीक है। उसी तरीके से गाइस अगर आप देखोगे तो ये जो पार्ट है ये मुझे थोड़ा राइट साइड में चाहिए होगा, तो ये वाला जो पार्ट है यहाँ पे M E basically M and हो गया, ठीक है। अब वो ई एंड देन एस में कन्वर्ट हो चुका है, एस मीन्स स्टार्ट, तो द मोमेंट ये करता हूँ तो वो राइट साइड को चला गया। Like we have our, uh, title basically logo and then हमारा पार्ट वहाँ जा चुका है। ऑब्वियसली ये जो ड्रॉप डाउन है लिटरली मुझे इनकी भी तो बिल्कुल कोई नीड ही नहीं है, ठीक है। मतलब ये डिसेबल भी मैं क्या करूँगा इसका, मुझे इसके भी कोई नीड नहीं है। लिंक को एज इट इज़ में छोड़ देता हूँ। अब ये जो पार्ट है गाइस, मुझे ना, अ, left and then right side से मुझे स्पेस चाहिए, ठीक है। सो मैं आपको बताता हूँ, अ, मुझे वो जो स्पेस चाहिए उसके लिए मैं ये जो कंटेनर फ्लूइड इन्होंने लिखा है मैं कंटेनर कर दूंगा, सिर्फ इतना। तो बाय डिफॉल्ट ये देखो इतना ऑसम तरीके से मुझे मिल गया है। तो गाइस सिंपल क्या ही करना है आपको, यहाँ पे अब चलना है, अबाउट लिखना है, इसको मैं कर लेता हूँ कॉपी, एक second, paste and then paste about, then we have, uh, service and then guys we have our contact, ठीक है। इस तरीके से मैं चलता हूँ यहाँ पे, ठीक है, ऑल राइट। अब यहाँ पे देखो सी ऐसा है, सबसे पहला टेक्स्ट कैपिटलाइज, ये देखो द मोमेंट मैं ये कर दूंगा है ना, तो सी मेरा कैपिटलाइज हो गया है। थो-, थोड़ी देर के लिए मैं जूम कर देता हूँ आप लोगों के लिए, सी मेरा कैपिटलाइज हो गया। तो ये कैपिटलाइज होने का क्या रीज़न है, क्योंकि मैं bootstrap 5 का क्लास यूज़ कर रहा हूँ। एंड अगर आपको लगता है ये टेक्स्ट कैपिटलाइज तो मुझे कैसे पता चलेगा, तो गाइस डोंट वरी, आपको सिंपली यहाँ पे आना है। इन्होंने एक चीज़ बहुत औसम कर दी, this time we have this search button.
टेक्स्ट कैपिटलाइज, आप इतना भी क्यों लिखना है, कैपिटलाइज लिख दो ना आप खाली, है ना। ये देखो कैपिटलाइजेशन वाला क्लास, तो टेक्स्ट अलाइनमेंट पे अगर हम चलते हैं एंड बूम गाइस, ये देखिए we have this lower class, upper class and then capitalise. तो बाय डिफॉल्ट आपको मिल जाएगा। इट जस्ट कि यहाँ पे आपको सर्च करना है, क्योंकि जो सी एस एस है वही Bootstrap है, क्योंकि उसी का ही तो फ्रेमवर्क है। एंड वी ऑल नो कि टेलविंड भी है मार्केट में, बट अभी भी अगर आप ग्राउंड की जो रियलिटी देखोगे, like everyone is using Bootstrap only. Tailwind भी है बट Bootstrap बहुत ज़्यादा आ गया, ठीक है। फॉन्ट के भी बहुत सारे साइज, बहुत कुछ मिलेगा आपको, लेकिन हमें जो जो website में लगेगा मैं दिखाते जाऊंगा, है ना। सो कॉपी यहाँ पे भी मैं कर देता हूँ पेस्ट, एंड देन यहाँ पे भी मैं कर देता हूँ पेस्ट, ठीक है। This is it. सो इतना अगर मैं करके छोड़ देता हूँ, एक काम करता हूँ मैं कि मैं यहाँ पे जो मेरा व्यू मोड है गाइस, मैं डिस्ट्रैक्शन फ्री मोड छोड़ के जेन मोड में चला जाता हूँ, ठीक है। सो आई थिंक अब आप लोगों को एकदम क्लियर बिना किसी प्रॉब्लम के दिखाई दे रहा होगा ये। ऑल राइट, मैं अब यहाँ पे लेके चलूँ। सो हमारा जो website है कुछ वो आपको अब इस तरीके से दिखाई दे रहा है, ठीक है। इतना तो एटलीस्ट मेरा काम हो गया। सो ये टॉप का पार्ट मेरा कितनी ईजीली हो गया, लाइक विद इन अ सेकेंड, है ना। एंड ये जो नैप बार है, I will go with Thapa and then यहाँ पे मैं चल देता हूँ टेक्निकल। दिस इज इट, मेरा काम हो गया, ठीक है। सो uh, इस ये जो नैप बार है, ठीक इसके नीचे मैं चलूँगा and here I will go with my hero section and always make sure to add the comment, ठीक है। हीरो सेक्शन स्टार्ट, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ हीरो सेक्शन एंड्स, ठीक है, ताकि मुझे पता चले कि मैं क्या करूँ, क्योंकि नैप बार की तो नीड ही नहीं थी मुझे इतना, है ना। सो ऑल राइट, परफेक्ट, यहाँ पे मैं चलता हूँ। Let's go with section guys, ठीक है। सेक्शन के साथ हमें जाना ज़रूरी है क्योंकि आपको पता चल जाएगा ये, हालांकि हम यहाँ पे मेन भी लिख सकते थे। एंड कुछ क्लासेस है जो मैं देना चाहूँगा, like we have B G main and then we have this B G colour and then मैं एक हीरो सेक्शन लिखना चाहूँगा, ठीक है, hero section, this is it. And uh, अभी फ़िलहाल इतना रखता हूँ। एंड कभी भी अब आपको एक लेफ्ट साइड में चाहिए, दूसरा राइट साइड में चाहिए, कभी भी आपको एक left side and the other one on the right side इस तरीके से स्प्लिट करना हो तो इसका एक बहुत सिंपल रूल है, ठीक है। एंड that is, सबसे पहले तो आपको कंटेनर लिखना पड़ेगा, उसके अंदर आपको रो लिखना पड़ेगा एंड देन गाइस आपको कॉल लाइक लिटरली इस तरीके से आपको लिखना पड़ेगा, दिस इज इट, ठीक है। तो या, ये वाला जो मेरा पार्ट होगा इसको मैंने कुछ नाम दिया है क्या? ऑलराइट गाइस, फिलहाल इसको तो कुछ नाम नहीं दिया, बट यहाँ पे मेरा जो टेक्स्ट है वो आने वाला है, ठीक है। So we have H one, सिंपल, ठीक है। So this is our H one, simple सा, ठीक है। ऑलराइट, उसके नीचे मैं चलता हूँ, वी हैव आवर पैरा, ठीक है। इस तरीके से मैं चलता हूँ पैरा, एंड पैरा पे guys I have few text जो कि बेसिकली डमी टेक्स्ट है, लोरम स्पैम वाली, ठीक है। इसके नीचे मैं चलूँगा, एक क्लास में लेता हूँ and that is text and then centre, ठीक है। ये लेने का रीज़न है कि बटन मुझे सेंटर में चाहिए जब हम होंगे छोटे वाले पे। सो, uh, मैं चलता हूँ, we have button, all right, ठीक है। इस तरीके से मैं रख देता हूँ एंड यहाँ पे लिख देता हूँ मैं कॉन्टैक्ट, कॉन्टैक्ट अस, ठीक है। अब मैंने कहा ना यहाँ पे हमें क्लासेस की बहुत नीड पड़ने वाली है, तो सबसे पहले तो टेक्स्ट कैपिटलाइज जो भी है, आ, एक second, text capitalize by default, अब कोई टेंशन नहीं होगा मुझे। सो इतने ही हम रखते हैं, ठीक है। मैं आप लोग को यहाँ पे दिखाता हूँ कि अभी दिख कैसा रहा है। तो कैसे आप देख सकते हो कुछ ऐसा दिख रहा है। एंड हाँ, मैं एक चीज़ आप लोग को तो दिखाना भूल गया कि जब मैं इस पर होवर करता हूँ guest I mean get best services, तो वो देख रहे हो कि आपको टूल टिप भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है। आप मॉडल ये सब बहुत कुछ ऐड कर सकते हो, अकॉर्डियन ऐड कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे आपको टूल टिप भी दिखता है, वो तो मैं भूल ही गया था, ठीक है। तो वो जो टूल टिप अब अब अगर आपको चाहिए होगा, then let's go with the tool tip, enable tool tips. इस पर मैं अगर चलता हूँ तो बाय डिफ़ॉल्ट हम आ गए हैं हमारे कंपोनेंट के टूल टिप्स पे। टोस्ट भी है, देखो टूल टिप्स, टूल टिप्स को कैसे यूज़ करना है, like here is the code, right. ये जो पार्ट है ये आपको ऐड करना पड़ेगा अपने जावास्क्रिप्ट के अंदर। And do you know guys what is the best part, इस आई मीन ये जो website इसको क्रिएट करने के लिए लिटिल में तो कुछ जावास्क्रिप्ट का जीरो कोड है, जावास्क्रिप्ट का कोड ही नहीं है इसमें, Bootstrap and C S S only, ठीक है। <laughs> इतना ज़्यादा ऑसम। तो ये जो टूल टिप है, ठीक है, मैं आप लोग को अगर दिखाऊं तो ऑल राइट, ठीक है, मैं यहाँ पे चलता हूँ, इसको कॉपी कर लेता हूँ, ऑब्वियसली सॉरी इसको कॉपी कर लेता हूँ, इसकी तो मुझे नीड है ही। एंड ये जो पार्ट दिख रहा है इसके नीचे मैं चलूँगा एंड यहाँ पे मैं इसको इस तरीके से चिपका दूंगा, दिस इज इट। तो ये मेरा काम हो गया है। अब ये वाला जो पार्ट दिख रहा है गाइस, बेसिकली ये जो एच रेप के अंदर ये जो कुछ भी आपको दिखता है ये आपको कॉपी करना पड़ेगा, सिर्फ इतना ही पार्ट कॉपी करना है। मैं बटन के ये वाला जो एक हिस्सा है, not inside the class, outside the class, इस तरीके से मैं ये लिख देता हूँ, ठीक है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, अब मैं होवर एक बार रिफ्रेश कर, हालांकि करने की नीड नहीं, एंड बूम गाइस, ये देखिए default tool tip by default आ गया, राइट। कॉन्टैक्ट नाउ कुछ भी लिख दे, कॉन्टैक्ट नाउ या गेट इन टच कुछ भी हम लिख सकते थे, है ना। देखो कॉन्टैक्ट नाउ कुछ अब वो इस तरीके से आ गया, ठीक है। दिस इज इट। तो ये मेरा एक पार्ट हो गया है, ठीक है। अब ये जो रो है, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो दिस इज दिस रो वाला पार्ट, एंड ये जो कॉलम है, ठीक इसके नीचे मैं चलूँगा, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ हीरो सेक्शन इमेज, ठीक है, इस जगह यहाँ पे मैं चलूँगा। एंड अगेन गाइस यही है कॉल, मैं यहाँ पे चलता हूँ बारह एंड एक सेकेंड इस तरीके से करूँगा तो बाय डिफ़ॉल्ट आ जाएगा, जो कि बहुत ही ज़्यादा ऑसम है। एंड नाउ गाइस मैं यहाँ पे लिख देता हूँ टेक्स्ट सेंटर, ठीक है, क्योंकि मुझे सेंटर में चाहिए होगा। एंड नाउ अब मुझे यहाँ पे गाइस इमेज लगेगा, ठीक है। मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहूँगा कि वो इमेज मुझे कैसे मिलने वाला है। सो गाइस आप बहुत क्लियरली देख सकते हो कि इमेजेस करके मेरे पास फोल्डर है जिसके अंदर सारे इमेजेस मेरे पास पड़े हुए, ठीक है। तो मैं इसको कर लेता हूँ कॉपी। डोंट वरी, लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, PixCap का जरूर चेकआउट कीजिएगा। एंड हाँ, एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, एक सेकंड में पहले इसको कॉपी करता हूँ, बहुत ऑसम चीज़ है, बहुत गुड न्यूज़ है आप लोगों के लिए, ठीक है। कॉपी, ऑल राइट, यहाँ पे हम डायरेक्टली कॉपी कर सकते हैं। मैं यहाँ पे चलता हूँ, ये जो पार्ट दिख रहा है राइट क्लिक एंड देन मैं पेस्ट कर देता हूँ फिलहाल यहाँ पे जल्दी से। ऑसम, मुझे पेस्ट का ऑप्शन मिल रहा है, या images and then images, images के अंदर सब कुछ आ गया। ऑसम, मुझे मिल चुका है। एक काम करता हूँ मैं जल्दी से, देखो hero dot M P four दिख रहा है, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, बहुत ज़्यादा ईजी है, लाइक अब आपको खाली वीडियो टैग यूज़ करना है, ठीक है। सोर्स में गाइस आपको लिखना पड़ेगा हमारा dot forward slash, we have a images forward slash and then we have this hero dot M P, एक second, hero dot M P four, ठीक है। तो मैं सिर्फ अगर इतना रखता हूँ एंड हाँ एक चीज़, अगर वो आपका ब्राउज़र सपोर्ट नहीं करेगा तो ये एक टेक्स्ट वहाँ पे हम दिखा देंगे। मैं अब अगर यहाँ पे चलता हूँ इस जगह पे एंड बूम गाइस, ये देखिए आप देख रहे हो। एंड फर्स्ट टाइम अगर मैं क्लिक करता हूँ तो आपको यहाँ पे कुछ भी पता नहीं चल रहा है क्योंकि हमें कंट्रोल्स देने ज़रूरी है, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ आप क्या क्या करना पड़ेगा। यहाँ पे गाइस आपको चलना है, you have to write, controls मत दो, अब यहाँ पे इसको लूप पे चलाना है, म्यूटेड रखना है, सिंपली ऑटो प्ले कर देना है। तो ये तीन प्रॉपर्टी आप दोगे एंड बूम गाइस, ये देखिए अब ये कंटिन्यूसली ऐसा चलता ही जाएगा। तो ये है ना कितना ज़्यादा औसम। नाउ अब आप भी इस तरीके के जो एनिमेटेड जो वीडियो कह लीजिए या इमेजेस कह लीजिए, आप बहुत इजीली यूज़ कर सकते हो अपने website पे यूजिंग PixCap। तो गाइस इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा एंड मैं बताना चाहूँगा इसमें आपको फ्री प्लान भी मिलता है, आपको प्रो प्लान भी मिलता है। एंड मैं ये कहना चाहूँगा गाइस इसका जो प्रो वर्जन वो भी बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल है, बहुत ही कम प्राइस में आपको मज़ा आ जाएगा। लाइक आप देख सकते हो यहाँ पे सिंपल प्रो पे जाऊंगा तो कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। एंड मैं अगर सिन पे चलता हूँ तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो एम्प्टी। द मोमेंट मैं फ्री प्लान पे चलूँगा एंड बूम गाइस, ये जो इमेज मैं यूज़ कर रहा हूँ ये बिल्कुल फ्री है। आप देख सकते हो इतना ऑसम जो इमेज आपको मिल रहा है बिल्कुल फ्री है। सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा एंड ये जो पार्ट है इसमें लिटरली आप गाइस थ्री डी क्रिएट कर सकते हो, थ्री डी सीन्स क्रिएट कर सकते हो। आप चाहो तो देखो गाइस इस तरीके से ऊपर नीचे आजू बाजू जो आपको मन हो आप इसके साथ जा सकते हो। आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक करो, ये देखो आप कलर इनका चेंज कर सकते हो, बैकग्राउंड चेंज कर सकते हो। Literally you have all those powers. अगर आप एक ग्राफिक डिजाइनर हो, मैं बता चुका हूँ बहुत ज़्यादा मजा आएगा। तो सिंपली आपको एक्सपोर्ट पे चलना है वीडियो पे क्लिक करना है, मैं कंप्लीट वीडियो चाहूँगा सिक्सटी एफ पी एस पे and then full H D export पे मैं क्लिक कर दूंगा। तो आप देख सकते हो गाइस ये रेंडर हो रहा है। एंड गाइस आप देख सकते हो विद इन अ फ्यू सेकेंड ये मेरा डाउनलोड हो चुका है एब्स्ट्रैक्ट एंड लिटरली अगर आप देखोगे ये फुल एच डी में चल रहा है, देखिए, ठीक है। देखो कितनी ऑसम तरीके से है ना, तो कितनी ईजिली ये डाउनलोड हो गया। कलर चेंज कर सकते हो, थ्री डी आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो, बहुत कुछ कर सकते हो। सो गाइस ये बहुत ऑसम है। सो गाइस आपने देखा ना विद इन अ फ्यू सेकेंड इतना ऑसम लाइक एनिमेटेड वीडियो हमें मिल चुका है, वो बिल्कुल फ्री में। कहाँ से मिला गाइस? PixCap से। लेकिन इसमें ऐसे बहुत सारे जो प्रो वर्जन भी, एंड अगर वो आपको पसंद आता है then I highly recommend guys, आप देख सकते हो गेट प्रो पे आपको चलना होगा। मंथली आपको फोर्टीन डॉलर दिख रहा है, लेकिन एनुअल द मोमेंट आप जाते हो only nine dollar per month, इतना कम प्राइस गाइस, लाइक बहुत ही औसम है, आपको बहुत कुछ इसमें मिलने वाला है। आपने इसके फ्यूचर अगर आप एक्सप्लोर करोगे तो और ज़्यादा मज़ा आ जाएगा। एंड फाइनली गाइस वो सरप्राइज का टाइम आ गया है जो कि मैं आप लोगों को देना चाहता हूं। And that is guys I have a special coupon code जहां पे अगर आप यूज़ करते हो Thapa20 then you will get twenty percent discount. Guys देखो एक तो पहले से प्राइस ही इतना कम है, ऊपर से ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट मैं आपको देता दे रहा हूँ। आपको सिंपली THAPA20 लिखना है and you will get twenty percent discount. Link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। और ये जो लिंक है जब आप पेड करने जाओगे उसके लिए, अगर आपको फ्री में यूज़ करना है कुछ पे नहीं करना है, लिटरली जैसे मैं यूज़ कर रहा हूँ आप वैसे यूज़ कर सकते हो। मेरे पास हालांकि प्रो वर्जन है बट मोस्टली मैंने कोशिश की फ्री रखने का ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। बट इन केस अगर आपको पसंद आता है, जो कि ये बहुत ही ज़्यादा औसम है, आपको बहुत हेल्प करेगा, आप जरूर बाई कीजिएगा। एंड THAPA20 को ऐड करना बिल्कुल मत भूलिएगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। ऑलराइट गाइस, तो अब हम चलते हैं। एंड बाय डिफॉल्ट मैंने सभी लिंक दे रखे हैं ताकि आपको कोई बिल्कुल भी प्रॉब्लम ना हो नेविगेट करने में, ठीक है। तो अब हमें इसको कस्टमाइज़ करना है, देखिए कैसे, ठीक है। तो अब गाइस ये है ना कितना ज़्यादा ऑसम, राइट। अब हमें क्या करना है, अब हम यहाँ पे चलते इसको मैं एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ। तो ये जो पार्ट है अब हमें इसको गाइस थोड़ा सा स्टाइलिंग करना है, ठीक है। तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। देखिए मुझे एक लेफ्ट साइड में चाहिए होगा, दूसरा राइट साइड में। अभी फ़िलहाल तो दोनों एक के नीचे एक है, तो एक को लेफ्ट एक को राइट अगर हमें करना हो तो in Bootstrap 5 it's super duper easy. Not only in Bootstrap 5 we have a grid system जिसमें वी हैव टोटल 12 कॉलम्स। 12 कॉलम्स में अगर मैं एक को 6 दे दूँ तो बाकी के रिमेनिंग 6 मैं अपने वीडियो को दे दूंगा। तो इससे एक 6 को इस साइड आ जाएगा, दूसरे 6 में ये इस साइड आ जाएगा। लाइक टेक्स्ट इमेज दोनों साइड बाय साइड। कैसे होता है बोलने से, देखो कॉलम 12 अब आपको पता चले टोटल 12 कॉलम्स है, ठीक है। मैं क्या बोलता हूँ कि मुझे अब मीडियम में भी 12 ही चाहिए, लेकिन जब मैं लार्ज डिवाइसेस पे आऊँगा तो मुझे 6 ही कॉलम दो आप, ठीक है। एंड यही सेम चीज़ को मैं कॉपी करता हूँ यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। तो सिर्फ इतना करने मात्र से अगर आप देखोगे ऑल राइट ओवर हियर, तो दोनों साइड बाय साइड हो गए, राइट, दोनों साइड बाय साइड हो गए कितनी ज़्यादा ईजिली। अब ये वाला जो पार्ट है ये तो ऑब्वियसली मुझे एकदम सेंटर में चाहिए, and not only this part, ये भी सेंटर में चाहिए होगा। फिलहाल मैं इसको टैकल कर लेता हूँ, ठीक है। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, ये देखो एज पर रूल अगर आप गर्टर यूज़ करते हो देन रो के नीचे आपको सिर्फ कॉलम ही लिखना है, एंड उसके बाद कोई एक्स्ट्रा क्लासेस ऐड करना हो देन आप एक न्यू डिव ऐड करो। बिल्कुल मत डरो कि यार बहुत सारे डिव होने वाले, इट डजेंट मैटर। आपको क्या चाहिए, आपके क्लाइंट खुश हो, आपके क-, आ, कस्टमर जो है वो खुश हो, उनका एक्सपीरियंस अच्छा हो, ठीक है। बट इन माई केस मैं गटर्स तो यूज़ करने वाला नहीं हूँ, तो मैं डायरेक्टली यहाँ पे चलता हूँ डिस्प्ले फ्लेक्स, ठीक है। द मोमेंट इतना मैंने लिख दी है ना, तो आप देखना ये दोनों सब ये तीनों साइड बाय साइड हो गए। लेकिन मुझे तीनों साइड बाय साइड नहीं चाहिए, मुझे वर्टिकली सेंटर में एंड, आ, होरिजोन-, आ, हॉरिजॉन्टली लेफ्ट साइड से स्टार्ट चाहिए, वर्टिकली सेंटर हॉरिजॉन्टली एकदम स्टार्ट से चाहिए। सो सी कैसे होगा, बहुत ज़्यादा सिंपल है। लाइक अब ऑब्वियसली दो, अभी वो साइड हॉरिजॉन्टली एक के I mean 1 2 3 ऐसे हो रखा, मुझे 1 2 3, एक के नीचे एक चाहिए। तो it's super duper easy, flex column. And if you don't know what is this flex box in C S S and Bootstrap में भी वही है। सो टॉप पे आप वीडियो देख सकते हो, इस वीडियो को प्लीज़ चेक कर लीजिए, कहीं कुछ नहीं हो रहा है। हम दिन भर में पूरा कितना टाइम पास करते, थोड़ा सा 30 मिनट देखिए उस वीडियो को देख लीजिए, लाइफ बहुत ईजी हो जाएगी आपकी, लिटरली आपको मज़ा आ जाएगा। तो इस वीडियो को जरूर चेकआउट कीजिएगा। ऑब्वियसली ग्रिड भी नहीं आता तो ग्रिड के ऊपर भी है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ठीक है गाइस। ये वाला जो पार्ट है यहाँ पे मैं आपको सारे लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, PixCap के भी सब है, सब आपको मिल जाएगा, मेरा कूपन कोड THAPA20 सब मिल जाएगा आपको, ऑलराइट, ठीक है। सो, अ, देखिए मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड जब आप कॉलम लिख दोगे ना तो अब ये जो जस्टिफाई कंटेंट वाला जो पार्ट है ये आपका वर्टिकली काम करता है। वर्टिकली मुझे सेंटर में चाहिए एंड अलाइन आइटम्स वाला अब आपका हॉरिजॉन्टली काम करता है, तो मैं अलाइन आइटम्स लिख देता हूँ। द मोमेंट मैं सिर्फ इतना करता हूँ एंड यहाँ पे दिखाता हूँ, बूम गाइस, देखिए परफेक्टली मेरा ये काम हो गया। अब मुझे सी एस एस लगेगा, ऑब्वियसली मुझे स्टाइलिंग करना है, मुझे सी एस एस लगेगा। तो उसके लिए गाइस अब मैं सी एस एस पे आता हूँ, right click new style set and then मैं सिर्फ स्टाइल लिख दूंगा, डॉट सी एस एस लिखने की नीड नहीं, ऑटोमेटिक हो जाएगी। एंड मैं यहाँ पे चलता हूँ। So I have few code जो कि बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, बच्चों वाला है। तो गूगल फॉन्ट्स का आप देख सकते हो गाइस, मैंने क्या बेसिकली मैं दो फॉन्ट यूज़ करने वाला, एक होगा मेरा अर्बनिस्ट, दूसरा होगा मेरा लेक्सेंट करके, ठीक है। तो, अ, margin 0, padding 0, box sizing, border box by default mostly Bootstrap पे रहता है, but to be on the safer side मैंने ये ऐड की है। देन मैंने कुछ सी एस एस वेरिएबल्स क्रिएट की है ताकि मुझे बहुत ज़्यादा ईजी हो। कल के दिन क्लाइंट आके ये बोल देगा भाई, अ, मुझे ये कलर बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा, ये बटन का कलर जहाँ जहाँ आपने ब्लू कलर यूज़ की है मुझे इसके बदले ग्रीन कर दो या कुछ ये वाला पर्पल कलर कर दो, तो मैं क्या करूँगा, मैं क्या हर एक में करके बैठूंगा? नहीं ना।
सो दैट्स वाई मैं एक वेरिएबल क्रिएट कर रहा हूँ कुछ इस तरीके से। एंड कल के दिन अगर एक कलर चेंज बोला, मैं सिर्फ यहाँ चेंज कर दूंगा, ऑटोमेटिक जहाँ जहाँ ये कलर यूज़ हो रहा है, ये वेरिएबल यूज़ हो रहा है, हर जगह वो चेंज हो जाएगा। सो बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है, इट्स सुपर हैंडी। देन, uh, मेरे पास गाइस ये हेडिंग को रिलेटेड कुछ कोड है जो कि बच्चों वाला है, ठीक है। सो गाइस आप देख सकते हो कि मैंने बेसिकली ये तीन कोड को कॉपी की। It's super duper easy. Simply मैंने जितने भी मेरे एच वन वाले जो फैमिली है, like from H one to H six, मैंने इंक्लूड नहीं की क्योंकि मैं यूज़ ही नहीं कर रहा हूँ। सो फॉन्ट फैमिली मैं लेक्सन डे का यूज़ कर रहा हूँ एंड रिमेनिंग मेरे जितने भी टेक्स्ट होंगे उन सबको मैं फॉन्ट फैमिली अर्बनिस्ट यूज़ करने वाला हूँ, ठीक है। एंड उनको मैंने ऑलरेडी गूगल फॉन्ट से देखो आप देख सकते हो इंपोर्ट किया हुआ है। Then I am using the C S S variables, मैंने आपको दिखाया। And obviously here we have our colour, कि हम उसको कैसे यूज़ करते हैं मैं आपको बता दूँ। देखो लेट्स से मुझे कलर चाहिए, नॉर्मली हम क्या करते हैं कलर रेड लिख दिया, दैट्स इट। बट मैंने तो ऑलरेडी यहाँ पे कलर यूज़ कर रखा है as a C S S variable, मुझे इन वेरिएबल में से कोई एक कलर यहाँ पे चाहिए। सो, अगर आप कोई भी वेरिएबल क्रिएट करते हैं उसको एक्सेस करना हो तो आपको वेर कीवर्ड यूज़ करना है, देन आपको पैरेंथेसिस ऐड करनी होगी। यहाँ पे मैंने क्या यूज़ किया, डार्क कलर, सिंपली इसको कॉपी कीजिए, पेस्ट। आप बी एस हाइफन डार्क लिख दोगे या आप बी एस कुछ भी आप यूज़ कर सकते हो, वहाँ पे आपको ये इस तरीके से ऑटोमेटिक सजेशन मिल जाएगा। So this is how you can use this C S S variables inside C S S only, ठीक है। एंड इफ एच वन को मैंने एक फॉन्ट साइज दे रखी है, एच टू को मैंने font weight, font size, line height दे रखी है। अब ये लाइन हाइट दो सेंटेक्स के बीच की हाइट कह लीजिए, देन फॉन्ट वेट आप देख सकते हो बेसिकली 600 एंड फॉन्ट साइज ये। सो गाइस मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा, ये जो पार्ट है प्रॉपर्टी जो है it differs and it's totally completely, uh, dependent on the requirement of your website, ठीक है। आपको पता चला कोई ऐसे website जहाँ पे फॉन्ट बड़े चाहिए तो ऑब्वियसली आप बड़ा कर सकते हो, बट मुझे लगा कि यहाँ पे मुझे गाइस जो मुझे बेटर लगा मेरे कोड मेरे website के लिए वो मैंने यूज़ किया, सिंपल, ठीक है। तो अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, यहाँ पे सिंपल कंट्रोल एस सेव है ना, इस जगह पे भी मैं चलता हूँ। सो अब बस मुझे क्या करना है, इसको इंक्लूड करना है। आप देख सकते हो गाइस यहाँ पे मैं सिंपल अब एक काम करता हूँ, ये जो मेरा पार्ट है इसको मैं हटा रहा हूँ, एक सेकेंड मैंने कुछ और हटा दिया आई गेस, ठीक है। आ, ये वाला जो पार्ट है इसको मैं कम्प्लीटली हटा रहा हूँ यहाँ पे टाइटल के नीचे, एंड बूटस्ट्रैप से ज़्यादा प्रायोरिटी मुझे सी एस एस को रखना है। सो दैट्स वाई बूटस्ट्रैप के नीचे मैं चलूँगा एंड ये जो मेरा सी एस एस वाला पार्ट है dot hyphen C S S hyphen style dot C S S, so this is it. So 3 2 1 and boom guys, see देखिए कितना ज़्यादा ऑसम लग रहा है। थोड़ा बहुत एक क्लैरिटी यहाँ पे हमें मिल चुका है, ठीक है, इतना ज़्यादा ईजी एंड, uh, आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। मैं जानबूझ के एकदम आराम से चलूँगा, कोई जल्दबाजी नहीं है। अब वन बाय वन हम समझते कि इसको हम और कैसे टैकल कर सकते हैं, ठीक है। सो, uh, एक काम कर लेता हूँ, आई हैव दिस पैराग्राफ, एक काम करता हूँ स्टाइल पे मैं चलता हूँ जल्दी से, कुछ चीज़ें हैं जो मैं ऐड करना चाहूँगा। लेट्स से मार्जिन जीरो कर दी है मैंने, फॉन्ट वेट 400, फॉन्ट की जो साइज़ है 1 रैम मैंने रखा है, कलर ये है मेरा, आपको पता चल गया, लेटेस्ट स्पेसिंग मैंने इतनी दे रखी है, Line height, font synthesis and text rendering obvious है, ईजी है। मैं यहाँ पे चलता हूँ तो अब आप देख सकते हो कुछ हो अब आपको ऐसा दिख रहा है आपका ये पैराग्राफ, डेट्स इट, इतना ज़्यादा सिंपल, ठीक है। एंड वहीं अगर मैं आपको लेके चलता हूँ मेरा ये जो part that is text decoration मैंने नन कर दी। एंड वहीं गाइस एल आई का भी आप चल के सिंपल कर सकते हो लिस्ट स्टाइल नन, ठीक है, list style and then none, this is it. तो ये सारी कुछ कोड है जो बाय डिफ़ॉल्ट लिख दिया तो हमारे लिए बहुत ज़्यादा ईजी हो जाता है, ठीक है। हालांकि यही सेम पार्ट आप गाइस Bootstrap में भी ऐड कर सकते थे, बट आई थॉट डायरेक्टली अगर एंकर टैग को मैं एक ही बार में ऐड कर दूंगा तो मुझे बार बार वो क्लास ऐड करने की नीड नहीं पड़ेगी। एल्स अगर इसको मैं कॉपी करता हूँ, ठीक है, Bootstrap पे चलता हूँ, अगर आपको कंप्लीट Bootstrap ही चाहिए तो गाइस आप देख सकते हो टेक्स्ट डेकोरेशन मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ, वी हैव दिस टेक्स्ट वाला पार्ट पे आ जाते हो तो text decoration underline, text decoration line through, ये देखो, या टेक्स्ट डेकोरेशन नन। तो ये जो क्लास है मैंने डायरेक्टली यहाँ पे ऐड कर दी। And do you know the reason, the reason is कि ये जब आप लिखते हो तो सिर्फ वो एक एंकर टैग को ही टारगेट कर रहा है, बट हमारे तो ये मेन्यूज है, हमारे तो यहाँ पे इतने सारे लिंक है, हर जगह मुझे क्लास ऐड करनी पड़ेगी। डेट्स वाई मैंने डायरेक्टली सी एस एस में एक ही बार में ये लिख दिया, सिंपल बेसिक, ठीक है। This is it. Control S save करता हूँ, यहाँ पे भी मैं चल लेता हूँ। अब यहाँ पे मैं दिखाऊँ तो कुछ हो अब आपको ऐसे दिख रहा है, परफेक्ट। चलो ठीक है, अब हम वन बाय वन हम इसको टैकल कर लेते हैं, ठीक है। तो लेट्स गो विथ आवर, uh, ये वाला पार्ट, हेडिंग वाला पार्ट। सो गाइस मैं चलता हूँ मेरे एच वन पे and I have to check कुछ एच वन पे मैंने दे रखी है या नहीं। ऑलराइट, सो एच वन पे मैंने क्लासेस दे रखी है, that is text capitalise, capitalise करना है मुझे एच वन को। एंड देन मेरा फॉन्ट वेट को गाइस मैं बोल्डर करने वाला हूँ, चाहो तो आप बोल्ड कर सकते हो। एंड देन टेक्स्ट वाइट लिखने की नीड नहीं है, बाय डिफॉल्ट आई गेस उसको कलर मिल चुका होगा वहाँ पे। सी देखिए कितना ज़्यादा ऑसम मुझे ये लग रहा है, ठीक है। इतना मेरा काम हो गया है, परफेक्ट। एंड हाँ, अब मुझे टेक्स्ट वाइट क्यों करना है वो आपको पता चल जाएगा थोड़ी देर में, क्योंकि हम बैकग्राउंड कलर यूज़ करने वाले। लेकिन उससे पहले जल्दी से हम हमारा जो वीडियो है क्यों ना हम उसको टारगेट करें, ठीक है। एंड आई जस्ट रियलाइज कि मैंने जो लूप चलाना था ऑटो प्ले अपने आप होना चाहिए एंड म्यूटेड पे ये होना चाहिए, डेट्स इट। जी हाँ, इतना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड इसको एक क्लास में ऐड कर रहा हूँ and that is hero hyphen, uh, video hyphen hyphen section, ठीक है, ये मैंने कर दी। एंड हाँ, एक चीज़ मैं दिखाना चाहूँगा कि जल्दी से ये जो पार्ट है इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ इस जगह पे सिंपल, एंड आपको क्लास ऐड करना ज़रूरी है, ठीक है। अगर आपको क्लास आप ऐड ना भी करते, सिंपली आप डॉट यूज़ करते हैं एंड हीरो लिखते तो बाय डिफ़ॉल्ट आपको सजेशन आ जाता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा ईजी है। Like, uh, let's go with maximum width 100%, ठीक है। हाइट आप ऑटो रखो जो आपको मर्जी हो, एंड देन एक मिनिमम विड्थ ना बोल के सिंपल आप एक विड्थ रख दो, लेट्स से 30%, ठीक है। अगर आप सिंपल इतना भी करते हो तो देखो ऑटोमेटिक वो आपका ऐसा हो गया, तो ये तो क्लियर हो जाता है कि 30% काम नहीं आएगा। लेट्स गो विथ विड्थ इतना।
हम एक बॉर्डर रेडियस यहाँ पे रख देंगे, let's go with 1 रैम, और इधर we can go with, uh, 2 rem, but I guess 2 rem will be, uh, much better, जो कि थोड़ा कूल दिखाई देगा। ऑल राइट, सी इतना मेरा काम हो गया, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, इनको बेसिकली एकदम, अ, सेंटर पे रखना होगा मुझे। तो सिंपल गाइस, अभी ये जो मेरा कंटेनर है उसको मैं थोड़ा सा टारगेट करने वाला हूँ, एंड वो टारगेट मैं इसलिए करूँगा ताकि ये जो भी मेरा पार्ट है कोड का वो मुझे थोड़ा सा सेंटर में दिखाई दे, ठीक है। तो मैं कैसे कर सकता हूँ, देखो मेरा हीरो सेक्शन के अंदर मेरा container, so let's go with, uh, hero section, uh, start लिख देता हूँ मैं, एंड ये वाला जो पार्ट है ऑब्वियसली मुझे उसको हीरो सेक्शन के अंदर रखना पड़ेगा, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पे मैं चल देता हूँ, ठीक है। ऑब्वियसली यहाँ हम चलते हैं, ज़्यादा बेटर रहेगा hero section. We have this hero section के अंदर we have this container, perfect. And ये जो कंटेनर है गाइस डिस्प्ले, uh, ग्रिड, एंड देन हमें मालूम है गाइस बहुत इजीली सेंटर कर सकते हैं, एंड हाइट जो भी होगी हम इनहेरिट करा देंगे, ठीक है। तो इससे होगा ये, सिर्फ ये दो लाइन लिखने से कोई भी, आ, आप टेक्स्ट कह लो, डीप कह लो, किसी भी आप एकदम हॉरिजॉन्टली वर्टिकली सेंटर में ऐड करा सकते हो। सो, अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, देखो गाइस मैं रिफ्रेश करूँगा कुछ नहीं होगा, क्योंकि हमने लिटरली इसको हाइट दी ही नहीं है, ठीक है। तो वो हाइट भी तो देना ज़रूरी है ना। सो, आ, मैं ठीक यहाँ पे चलता हूँ। अगर आपने नोटिस किया होगा मैंने बीजी मेन करके लिखा है, तो बी, आ, बीजी मेन में मैं हाइट देता हूँ एट्टी, आ, वी, आ, वी पोर्ट हाइट, ठीक है। एंड इतना मैं इसको पोजीशन रख रहा हूँ relative, control S save and see, देखो कितनी ईजिली मेरा ये काम हो गया। बट कहीं ना कहीं आई एम फीलिंग लाइक ये जो पार्ट है ये थोड़ा बड़ा होना चाहिए, ठीक है। So, uh, instead of, uh, percent let's go with rem, awesome <laughs> मज़ा आ गया, ठीक है। सो हम एक काम करते हैं, uh, हाइट ठीक है, विड्थ को मैं अगर 40 कर दूँ तो मैं, uh, एक सेकेंड, नहीं ये उतना नहीं हो रहा है। एंड आई जस्ट रियलाइज कि ये जो पार्ट है, ठीक है, तो वीडियो ही है। एक काम करते हैं, इसको मैं 30 कर देता हूँ, ठीक है। मैक्सिमम, हाँ, विड्थ लिखने की नीड नहीं है। हाइट, आ, दूँ या ना दूँ, ऑसम, सी नाउ इट्स, आपने देखा समटाइम्स क्या होता है कि <laughs> आपको एग्जैक्टली नहीं मालूम क्या टाइप करना है, बट हम कर सकते हैं। लाइक आपको जस्ट देखना है कि क्या बेटर रहता है। अगर आप हाइट ना लिखो तो भी ये आप आपका काम करेगा, क्योंकि वो विड्थ के बेस पे ऑटोमेटिक वो गेट कर रहा है। Border radius 2 rem, now it's looking awesome. बस ये वाला पार्ट मुझे राइट साइड को खिसकाना होगा, ठीक है। तो वो तो हम बहुत इजीली कर सकते हैं। फिलहाल अभी मैंने टेक्स्ट सेंटर कर रखा है, लाइक आप टेक्स्ट, अ, लाइक, अ, लार्ज है ना, ये जो लार्ज, एक सेकेंड, जो लार्ज वाला पार्ट होगा वहाँ पे तो मुझे एंड पे चाहिए, इस तरीके से। ये देखो एंड पे चला गया, नॉट्स लुकिंग ऑसम। ये भी मेरा पार्ट हो गया है। बटन को मैं टारगेट कर सकता हूँ, ठीक है। सो, अ, बटन को मैं कैसे टारगेट करूँगा बोलने से, we have our button, obviously सिर्फ आपको बटन लिखना है, and then we have this B T N, and then we have a primary करके colour, and I think, uh, do we have something, yes. So इतना मैं करता हूँ तो देखो कुछ ऐसा दिख रहा है, है ना।
इसको मुझे थोड़ा सा स्पेस देना है, लाइक पैडिंग देना है, थोड़ा सा मार्जिन देना है। तो मैं कैसे करूँगा, मुझे from left and right side P X मैं कर देता हूँ एंड मैं सिंपल लिख देता हूँ फाइव। लाइक हॉरिजॉन्टली मुझे फ्रॉम लेफ्ट एंड राइट पाँच, ये बाय डिफ़ॉल्ट जो Bootstrap 5 हमें प्रोवाइड कर रहा है वो मैं दे रहा हूँ, and from top and bottom मैं टू रख दे रहा हूँ। तो इतना करने मात्र से आप देखो मेरा कॉन्टैक्ट अस कुछ वो ऐसा दिख रहा है, जो कि बहुत ही ज़्यादा औसम है। मैं आई थिंक या परफेक्ट इतना ही है, ठीक है। तो धीरे धीरे आप देख सकते हो कि एक फीलिंग जो है वो हमें आ रही है, ठीक है। ऑल राइट, परफेक्ट। मैंने यहाँ पे टेक्स्ट सेंटर लिख दी है, मैं इसको विड्थ कंप्लीट हंड्रेड देना चाहूँगा एंड टेक्स्ट मीडियम से पहले मैं स्टार्ट देना चाहूँगा, क्योंकि मैं चाहूँगा कि मेरा ये जो बटन है, ठीक है, अगर आप नोटिस करना फिलहाल तो ऑन लार्ज स्क्रीन ये लेफ्ट साइड में है, ठीक है। सो डेट्स वाई मैंने यहाँ पे दे दी स्टार्ट, बट आप देखोगे ऑन लाइक स्मॉल डिवाइसेस में वो सेंटर में होना चाहिए। तो डेट्स वाई अगर मैं देखूँगा, ये देखो सेंटर पे है वो, तो यही कोड है वो, ठीक है। सो इसके कारण होता है this is it. And I think मुझे uh, ये जो मेरा पैराग्राफ है इसके साथ खेलना पड़ेगा। अब मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि ऊपर से मुझे तीन का स्पेस चाहिए मार्जिन, बॉटम से मुझे पाँच का स्पेस चाहिए होगा। And I have this para width करके एक क्लास में ऐड करके दिखाऊंगा आपको। And we have a text light hyphen grey करके एक कलर है। सो ये जो दो कोड है मैं अब भी आपको दिखाता हूँ, ठीक है। इतना अगर मैं करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ तो देखो इस सेम मुझे वो अब मिल रहा है, लेकिन फिर भी ये वाला जो पार्ट है एंड ये वाला जो पार्ट है थोड़ा सा ये कम बोल्ड लग रहा है, लेकिन जब हम कलर चेंज कर देंगे ना तो वो आंखों का धोखा आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। इतना मेरा काम हो गया। तो अब मैं स्टाइल पे चलता हूँ। सो, मेरे पास ये दो कोड है जो मैं ऐड करना चाहूँगा and that is background colour, B G colour आप जो ये देख रहे हो, so we have this B G colour over here, जिससे मैंने बोल दिया कि मेरा बैकग्राउंड का कलर ये मुझे चाहिए। एंड इसको फ़िलहाल के लिए आप रहने दीजिए, आप इतना मत सोचो इसको फ़िलहाल के लिए। मैं अगर यहाँ पे चलता तो कम्प्लीटली वो तो अब ऐसा हो गया, राइट। भाई मेरे टेक्स्ट कहाँ गए, ऑब्वियस है ना। सो, ये देखो ये जो बीजी कलर है, अब मैं एकदम टॉप पे चलूँगा। ऑब्वियसली मेरा ये जो बीजी बॉडी है, टेरिटरी जो भी लिखा है यहाँ पे नैप बार, एंड इन्होंने कहीं तो भी कलर लिखा होता था, बट ऑल राइट गाइस यही मैं दिखाना चाहता था कि Bootstrap 5 वर्जन थ्री का जो अल्फा वाला है वहाँ पे उन्होंने वो जो बीजी, अगर आपको याद हो नैप बार बीजी या बीजी डार्क करके जो बाय डिफॉल्ट यहाँ पे एक कलर होता तो उन्होंने हटा ही दिया वो। So let's go with B G colour. तो ये वाला जो बीजी बॉडी टेरिटरी जो भी इन्होंने लिखा है उसको मैं हटा दूंगा। अब वो मुझे कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब मैं आपको चीज़ें दिखाता हूँ, देखो ध्यान से देखना। एक तरीका तो ये है कि आप ये जो क्लास है टेक्स्ट वाइट आप लिख दो, अगर आपको लगता है ऐसे आपको लिखना है तो आप ये कर सकते हो। द मोमेंट आप ये करोगे तो ये आपका वाइट हो जाएगा।
ठीक है। दूसरा तरीका ये कि जितने भी मेरे नैब लिंक है वो तो हर जगह ऑलरेडी मैंने यूज़ किया है, तो मैं क्या करूँगा, मैं सिंपल यहाँ पे चलूँगा मेरे स्टाइल पे, ठीक है, इस जगह पे थोड़ा सा ऊपर मैं यहाँ पे लिख देता हूँ सिंपल मेरा जो भी नैब बार होगा, nav bar style, this is it. यहाँ पे चल के पेस्ट, यहाँ पे चल के इसका जो टेक्स्ट होगा, आई मीन टेक्स्ट नहीं, हम डायरेक्टली कलर लिखते हैं वेयर एंड यहाँ पे अगर आपको याद हो so B S I think we have this primary colour जो कि है हमारा वाइट, तो मैं सिंपल यहाँ पे चलता हूँ and then we have this main colour, this is it, ठीक है। मुझे यहाँ पे डॉट लगेगा बिकॉज वो आपका एक क्लास है। सो यहाँ पे चलता हूँ, देखो बाय डिफॉल्ट कुछ ऐसे हो गए। तो, अ, एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ एंड इसको मैं पेस्ट कर देता हूँ। सो इंपॉर्टेंट लिखने की नीड नहीं है, मैंने फॉन्ट वेट जो है बोल्ड कर दी एंड जब मैं इसको करूँगा हुबर तो उसमें मैं ये सेकेंडरी कलर यूज़ कर रहा हूँ। तो अब आप देख सकते हो कुछ आपको इस तरीके से दिखाई दे रहा है, ठीक है। मुझे इनके बीच में थोड़ी सी पैडिंग भी लगेगी। सो गाइस पैडिंग मुझे चाहिए होगा, सो मैं लिख देता हूँ कुछ इस तरीके से। बेसिकली मोबाइल में ये मुझे कंप्लीट कुछ वैसा दिखेगा, लेकिन मोबाइल के अलावा मुझे बॉटम से नहीं चाहिए होगा, मुझे सिर्फ टॉप से चाहिए होगा। तो padding top on large device and उसके ऊपर से मुझे कम्प्लीटली पाँच का चाहिए, आ, इस तरीके से पैडिंग, पैडिंग टॉप लार्ज या उस, उसके ऊपर के डिवाइसेस में मुझे कुछ ऐसे चाहिए। तो टॉप में मुझे इतना सारा स्पेस मुझे मिल रहा है। तो अब ये वाला जो पार्ट है इसका मुझे कलर चेंज करना है, ठीक है। मुझे ये देखना है कि मैंने, अ, टेक्स्ट लाइट ग्रे किया है एंड, अ, एक सेकेंड, ये जो मेरा पार्ट है, ठीक है, ये तो सिंपल सा कोड है, राइट। सो इसको तो मैं टेक्स्ट वाइट दे सकता हूँ बहुत ईजिली एंड ऑब्वियसली इतना देने मात्र से भी ये मेरा काम हो जाएगा। सी not it's looking awesome, ठीक है। सो गाइस ये जो कोड है थोड़ा सा मुझे, अ, ऊपर की ओर चाहिए, ठीक है। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, ये जो मेरा रो दिख रहा है मार्जिन बॉटम मैक्सिमम जितना हो सकता है मैं उतना ऊपर उसको फेंकने की कोशिश करूँगा। तो देखो अब थोड़े से ऊपर आ गए। ये जो मेरा कोड है टेक्स्ट ग्रे करके मैंने लिखा है, ठीक है। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, वी हैव, uh, टेक्स्ट ग्रे, मुझे यहाँ पे चलना होगा टेक्स्ट ग्रे, एक सेकेंड ओवर हियर, uh, यहाँ पे हम चलते हैं स्टाइलिंग पे एंड ठीक इसके नीचे मैं चलता हूँ एंड देन पेस्ट कर देता हूँ। एंड आई जस्ट रियलाइज कि मेरा ये जो कलर है टेक्स्ट ग्रे वाला, so let's go with var and then primary colour, this is it. अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, इसको एक बार मैं रिफ्रेश करता हूँ, फिर भी ये मेरा काम नहीं कर रहा है क्योंकि मैंने टेक्स्ट लाइट ग्रे, एक second, text light grey colour जो है प्राइमरी कलर है, जी हाँ। सो टेक्स्ट लाइट ग्रे एक बार मैं चलता हूँ, light grey, this is it, control S save करता हूँ। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, सी गाइस कितना ज़्यादा ऑसम लग रहा है मुझे, ठीक है। अभी आप चाहो तो इसका फॉन्ट साइज बढ़ा सकते हो, हम ज़रूर बढ़ा देंगे। ये जो मेरा बटन है उसको हम टारगेट कर सकते हैं, ठीक है। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, we have a button and then we have this anchor tag, ठीक है। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, इस जगह पे हाँ, एक काम करते हैं, ये हमारा लाइक यूनिवर्सल होने वाला है। सो, मैंने बटन एंड एंकर टैग दोनों को टारगेट की, फॉन्ट साइज दोनों का मैंने इतना ऐड कर दिया, लेटर स्पेसिंग मैंने दोनों के बीच में इतनी सी रखी है, एंड देन उनके बीच में थोड़ी सी वर्ड स्पेसिंग भी मैंने दी। Word means my name, my और नेम के बीच में थोड़ा स्पेस आएगा, लेटर मतलब M and then Y, my में एक वर्ड के अंदर जो लेटर उनके बीच में स्पेसिंग आएगी। सो, इतना कर दूंगा गाइस, देखो अब कितना ज़्यादा ऑसम ये हो गया अपने आप ही, ठीक है। सो, कितनी ईजिली मेरा इतना काम हो गया। अब मुझे वो हुबर इफेक्ट, आई मीन वो वेवी वाला इफेक्ट लगेगा, एंड इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया था, बट मैं फिर भी आपको दिखा देता हूँ। We have this shape divider, ठीक है। सो शेप डिवाइडर पे आपको चलना है। मुझे टॉप पे नीचे मुझे ये चाहिए on the bottom side like this way. आपको लगे तो हाइट कम ज़्यादा कर सकते हो, वेट के साथ आप थोड़ा खेल सकते हो, फ्लिप कुछ चाहो तो आप इस तरीके से भी करा सकते हो इसको, है ना। सो आई थिंक ये वाला ज़्यादा बेटर रहेगा। Let's go with this one and simply यहाँ पे क्लिक करना है। ये जो कोड है कॉपी एच टी एम एल कर लीजिए, है ना। तो आपका ये जो कंटेनर है, जहाँ कंटेनर ख़त्म हो रहा है उसके नीचे आप चलिएगा, ठीक है। एंड अब आपका ये जो सी एस एस का कोड है उसको कॉपी कीजिए, यहाँ पे चलिए, ये आपका स्टाइल है, यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए। एंड ऑब्वियसली ये एब्सोल्यूट एब्सोल्यूट लग रहा है, राइट। मैं चाहूँगा कि आ, ये जो मेरा हीरो सेक्शन है, ये देखो बीजी मेन, डेट्स वाई मैंने यहाँ पे पोजीशन रिलेटिव यूज़ की थी। स्टार्टिंग में आपको लगा होगा ये पोजीशन रिलेटिव का तो क्या काम है, बट अब आपको पता चल गया हमारा बीजी मेन जो है उसको पोजीशन रिलेटिव दी, ताकि हमारा ये जो कस्टम शेप है वो उसको अपना पेरेंट माने, एंड सिर्फ और सिर्फ उसी के डीप पे, एक सेकेंड कौन सा है, दोनों तो हो गए। अब मुझे ये नहीं all right this is our, <laughs> मैं खुद थोड़ी देर के लिए कंफ्यूज हो गया क्योंकि दोनों सेम दिख रहा था, बट जैसे ही मैंने नोटिस की कि मैंने जो है शेप डिफरेंट लिया है, एक शेप ऐसा है एंड देन दूसरा वाला शेप ऐसा है, लेकिन ये वाला शेप मुझे पसंद नहीं आया। Let me tell you. So हम क्या करेंगे, यहाँ पे मैं चलूँगा, इसको हटा के लाइक uh, मैंने यहाँ पे क्या किया था, फ्लिप किया था ना, तो ये वाला मैं ऐड करना चाहूँगा, लाइक ये वाला कोड, ठीक है। कंट्रोल एस सेव। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, सो uh, इसको मैं एक बार रिफ्रेश करना चाहूँगा एंड आई थिंक uh, उसमें सी एस एस भी मुझे चेंज करना पड़ेगा, तो इसको कर लेता हूँ कॉपी। यहाँ पे हम चलते हैं, तो सर एक काम करता हूँ, वापस एक सेकेंड पेस्ट कर देता हूँ। दिस इज़ इट। अभी ये टॉप में है इसलिए वैसे आपको दिख रहा है, लेकिन मैं इसको हटा देता हूँ। कंट्रोल एस सेव। गाइस इसमें कुछ था नहीं, copy paste and boom guys see, देखिए कितनी ऑसम तरीके से मेरा ये जो पार्ट है वो मेरा कंप्लीट हो गया, ठीक है। सो ये जो पार्ट था ये मेरा कंप्लीट हो गया। अब हमें चलना है हमारे ये वाले पर्टिकुलर सेक्शन पे। So let me tell you this is our service वाला सेक्शन। सो मैं ओवर uh, यहाँ पे चलता हूँ, ठीक है। हीरो सेक्शन तो मेरा कंप्लीट हो गया। तो आपने देखा ना गाइस कितना ज़्यादा ईजी है ये। So let's go with our service section, ठीक है। ऑल राइट, कैप्स ऑन है, मुझे मालूम है, डोंट वरी। मैं लिख देता हूँ यहाँ पे सर्विसेज सेक्शन, एंड मुझे मालूम है ये डीप मुझे नहीं चाहिए होगा क्योंकि हम ये पर्टिकुलर सेक्शन है let's go with semantic layout right and then we have again वो बीच में जो होगा ना वो हमारा सेम होने वाला कॉमन सो कंटेनर ठीक है? कंटेनर मैं लिख देता हूँ text centre then common title करके एक क्लास uh, होगा वो मैं ऐड कर रहा हूँ एंड देन फॉन्ट को मैं पहले ही बोल्ड कर दे रहा हूँ सिंपल इसके अंदर and then we have this H two ठीक है? एच टू में गाइस मेरे पास एक कोड है एंड अगेन मैंने यहाँ पे इसको भी एक क्लास दे रखी है जो कि हम सबको देने वाले। सो कॉमन हेडिंग ठीक है? एंड here we have एक सिंपल सा कॉपी एंड देन पेस्ट ठीक है? मैंने बीच में बी आर डाल दिया ताकि वो एक एक नेक्स्ट लाइन पे आ जाए। And then we are using the H R and इस एच आर पे एक क्लास ऐड करूँगा। दैट इज़ मैं विड्थ देखो गाइस हम यहाँ पे विड्थ डिफाइन कर सकते हैं by default we have total four options पच्चीस, पचास, पचहत्तर, सौ, ठीक है? लेट्स गो पच्चीस एंड टेक्स्ट सेंटर नहीं काम करेगा एम एक्स ऑटो कर दूँगा तो वो हॉरिजॉन्टली आपको सेक्स आई मीन मिल जाएगा। एंड वेब में आप देख सकते हो, आप ये जो वर्ड है आप इसको करेक्ट कर सकते हो। तो बेसिकली टॉप पे भी आपको बताएगा कि क्या हाईलाइट है क्या नहीं है। सो, अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ तो आप देख सकते हो कि कुछ मुझे वो इस तरीके से दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब देखो ना, आ, इनके बीच में स्पेसिंग है, ये जो पार्ट है सेम है, ठीक है। यहाँ पे देखो सेम है, एक एच आर लाइन है, यहाँ पे भी देखो सेम है बट एच आर लाइन दिख नहीं रहा है, बट ये भी सेम है, स्पेलिंग में करेक्ट कर लूँगा। तो ये सारी चीज़ें तो सेम है ऑब्वियसली ओवर here also. तो डेट्स वाई मैंने यहाँ पे आप देखो common title, common heading and ये कुछ वो इस तरीके से रखा है, ठीक है। तो गाइस मैं स्टाइल पे चलता हूँ, ठीक है। अगेन जो भी कॉमन होगा उनको हम टॉप पे रखेंगे and this is it. So we have this common heading, जो भी हमारा टेक्स्ट है, लाइक फॉन्ट साइज इतना, फॉन्ट वेट, लेटेस्ट स्पेसिंग इतनी कर दी। कॉमन टाइटल का क्या मतलब हुआ, जो भी हमारा टेक्स्ट जो है उसके नीचे बॉटम साइड में गाइस मुझे स्पेस चाहिए, डेट्स वाई मैंने मार्जिन बॉटम इतनी कर दी। तो स्पेस बेटी बेसिकली ये जो पार्ट है एंड ये जो मेरा पार्ट है ठीक उसी के अंदर ही, तो इनके बीच का स्पेस मैंने ऐड कर दी है, तो वो अभी आपको दिखेगा नहीं, लेकिन इतना आप मैंने ऐड कर चुका है, ठीक है। लेकिन अब मुझे इसके ऊपर भी तो स्पेस चाहिए होगा, ठीक है। सो गाइस हम चल लेते हैं सर्विसेज वाला सेक्शन पे, ठीक है। मैं यहाँ पे पेस्ट कर रहा हूँ सिंपल सा। मैंने बोला टॉप में मुझे सिक्स रैम का स्पेस चाहिए, लेफ्ट से कुछ नहीं चाहिए, बॉटम में मुझे थ्री रैम का स्पेस चाहिए एंड बाकी मुझे कुछ नहीं चाहिए। सो इतना लिखने मात्र से देखो कितना औसम ये मेरा काम हो गया। ऑलराइट गाइस, तो अब हमें सिंपली ये वाला जो पार्ट दिखाई दे रहा है इसको क्रिएट करना है and it's super duper easy. And then ये जो भी आपको गिफी दिखाई दे रहा है आपको मालूम है मैंने कहाँ से लिया है, फ्रॉम PixCap ओनली, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, ठीक है। इट्स सुपर डुपर ईजी। यहाँ पे गाइस सिंपली आप इस तरीके से लिख सकते हो like social media. The moment आप सोशल मीडिया लिखते हो तो गाइस आप देख सकते हो, या अगर मैं मॉडल्स पे भी चलता हूँ तो यहाँ पे ये देखो गाइस, ये देखो, ये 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 सिंपली यहाँ पे चलना है, ठीक है, इट्स सुपर डुपर ईजी। आपको जो चाहो आप इसको चेंज कर सकते हो, ऐसे ऐसे। आप इस पर क्लिक करके अगर आपको ये कलर नीचे लेट से हम ये वाला कलर मुझे लगेगा तो ये कलर रख सकते हो। अगर ये भी कलर पसंद नहीं आ रहा तो ये अगर आपको पसंद आ रहा तो ऐसे रख सकते हो, ठीक है। आपको जैसा थ्री डी लगता है वैसा बना सकते हो। एक्सपोर्ट पे जाके इमेजेस के हाई क्वालिटी पे जाके आप फोर के एक्सपोर्ट कर दीजिए, या अगर आपको गिफ्ट चाहिए, क्योंकि ऑब्वियसली हमें तो गिफ्ट लगेगा, तो देन आप यहाँ पे एक्सपोर्ट कर दीजिए, ठीक है। मैं इसको हटा रहा हूँ थोड़ी देर के लिए ताकि इसको मैं एक्सपोर्ट कर दूंगा। तो आप देख सकते हो कि गाइस, एंड मैं सिर्फ ये एक आपको बताने वाला हूँ, लिटरली बाकी सब के जो प्रोसेस है वो सेम होने वाला है, तो बस थोड़ा सा धैर्य रखिए। And that this is it, like बोलते बोलते ये हो गया। आप देख सकते हो we are processing your GIF and within a few second वो ऑटोमेटिक यहाँ पे वो डाउनलोड होने लग जाएंगे, ठीक है। तो उसी तरीके से गाइस मैंने लिटरली सबको डाउनलोड किए हैं एंड मैंने जैसे कि आपको दिखाया ऑलरेडी ये जितने भी इमेजेस है सब के सब मेरे पास ऑलरेडी पड़े हुए हैं। यहाँ पे आप लिंक कह लीजिए, ये देखिए, या आप पी एन जी कह लीजिए या आप मैप का कह लीजिए, जो भी है मेरे पास ऑलरेडी ये सब है। तो मैं आ, बार बार वहाँ जाके एक एक को डाउनलोड करके आप लोगों का मैं बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं करना चाहूँगा। बट हाँ, इमेजेस के साथ खेलना, उसको ऑप्टिमाइज़ करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आई होप आपको आइडिया आ गया होगा। ये देखो यहाँ पे वो डाउनलोड भी हो रहा है, ठीक है। एंड uh, मैं जल्दी से दिखा देता हूँ and this is it. So see we have our Giphy जो कि कुछ इस तरीके से डाउनलोड हुआ है। एंड देन बस अब आपको इसको अपने जो भी प्रोजेक्ट है वहाँ पे ऐड करना है, ठीक है। अब मुझे ये तीन, हमारा एक जो रो होता है उसमें टोटल तीन डिप लगने वाली, सो चार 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 ग्रिड सिस्टम सिंपल, ठीक है। तो गाइस आपको सिंपली सबसे पहले तो कंटेनर लिखना होता है, देन आपको रो लिखना होता है, देन ऑब्वियसली आपको कॉलम लिखना होता है, ठीक है। कॉल इस तरीके से, दिस इज इट. अब इस दिस टाइम ये जो मेरा कंटेनर होगा, मुझे ऊपर से थोड़ा स्पेस चाहिए, सो मैं मार्जिन टॉप लिख दे रहा हूँ इतना। मुझे गटर लगेगा जो कि मैं थोड़ी देर में आपको दिखाता हूँ। ऑब्वियसली मोबाइल में तो मुझे कंप्लीट स्पेस चाहिए, but when it comes to large devices मुझे वहाँ पे टोटल बारह नीचे सिर्फ चार स्पेस चाहिए होगा, सिंपल, ठीक है। एंड देन मैं लिख देता हूँ कॉल, एक काम करता हूँ मीडियम पे भी I think let's go with बारह, दिस इज इट. इतना मेरा काम हो गया है, मैं एज इट इज छोड़ देता हूँ। एंड जब भी आपको गटर यूज़ करना हो, गटर का सिंपल मतलब होता है कि इनके बीच का ये जो स्पेस है, दो डिप के बीच में अगर आपको स्पेस चाहिए, एल्स वो चिपक के आएंगे ना, तो आप क्या कीजिए कि अब आपको जो भी एक्स्ट्रा क्लासेस ऐड करना था वो उसके लिए आप एक न्यू डिप क्रिएट कर लो। आप सिंपली यहाँ पे मत करना, ठीक है, वरना समटाइम्स वो गटर यूज़ करना मुश्किल हो जाता है। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, मुझे लिटरली सारे के सारे टेक्स्ट जो है सेंटर में लगेंगे, तो मैंने एक क्लास बना ली, ठीक है। And I have multiple classes जो मुझे यहाँ पे लगने वाला है, जिसमें से एक है आपका कार्ड बॉक्स, दूसरा गाइस ऑब्वियसली वो राउंडेड आपको दिखाई दे रहा है, सो मैं लिख देता हूँ rounded hyphen two, basically by default Bootstrap का ही है। एंड मुझे from all the four direction padding लगेगा इतना, तो ये जो राउंडेड आपको दिख रहा है, आप अगर ध्यान से देखोगे तो ये थोड़ा सा राउंडेड में आपको मिलने वाला है, ठीक है। दिस इज इट, इतना मेरा काम हो गया है। अब इसके अंदर लिटरली मुझे वो इमेज लगेगा जो कि मैंने आपको दिखा दी है डाउनलोड करके। So dot forward slash we have images and I think it's a link वाला, दिस इज इट। यहाँ पे आप लिंक कर दीजिए, इसको थोड़ा सा रेस्पॉन्सिव बनाने के लिए इमेज फ्लूइड वाला आप ऐड कर दीजिए। एंड कोई क्लास है नहीं है, बट हाँ इसको मैंने विड्थ दे रखी है 200 पिक्सल, नॉट पीसी पिक्सल, ठीक है। अब इसके बाद we have our H five, it's super duper easy. H five में भी मैंने कुछ क्लासेस है जो मैंने ऐड कर रखा है। डैट इज़ मुझे ऊपर और नीचे से स्पेस चाहिए, मार्जिन मैंने टॉप एंड बॉटम से तीन की दे दी। मैं बोल रहा हूँ मेरा फॉन्ट वेट को भाई नॉर्मल रखो आप लोग, डेट्स इट, ये मैंने रख दी। एंड मुझे यहाँ पे सिंपल लिंक बिल्डिंग इस तरीके से लिख देना है। This is it. So now we have our paragraph, ठीक है। इस पैराग्राफ को भी कुछ क्लासेस है जो मैं देना चाहूँगा, एंड डैट इज़ मुझे बॉटम से स्पेस चाहिए, सो मार्जिन बॉटम दे देता हूँ। एंड सिंपल ये जो टेक्स्ट है उसको मैं कर लेता हूँ कॉपी। सो, uh, मैं यहाँ पे चलता हूँ, इस बटन के नीचे वी हैव दैट एरो, ये वाला जो एरो मुझे लगेगा। फिलहाल अभी कुछ हो आपको ऐसा दिख रहा है जो कि बहुत ही ज़्यादा औसम है, ठीक है। अब मुझे ये एरो लगेगा and it's super duper easy. So, uh, उसके लिए अगेन मुझे एक डिव लगने वाला है, मैं लिख देता हूँ डिस्प्ले फ्लेक्स, ठीक है। सिंपल मैं यहाँ पे चलता हूँ, justify content center, align item center, this is it. इसके नीचे मैं चलना चाहूँगा, मुझे एंकर टैग लगेगा ताकि उस पर मैं अगर क्लिक करूँ तो कहीं पे रीडायरेक्ट कर सकूँ। लेट्स से मैं जब इस पेज क्लिक करूँ तो मुझे सर्विसेज वाले पेज पे जाना है। बेसिकली मैं उतनी ना पेज के अंदर हैशटैग से हम इसको टारगेट कर सकते हैं। टारगेट फ़िलहाल मैं कुछ नहीं रखना चाहूँगा, टारगेट को कुछ नहीं रखते, एज इट इज़ छोड़ देता हूँ मैं। इस पर भी गाइस मैं अ, अभी आई थिंक इसको एज इट इज़ रखना सही रहेगा, ठीक है। जब लिटरली मुझे लगेगा कि ये चीज़ मुझे दिखाना ज़रूरी है तो मैं आपको दिखाता हूँ। नाउ गाइस अब हमें यहाँ पे फॉन्ट ऑसम लगने वाली है। सो फॉन्ट ऑसम मैंने एरो वाली ऐड कर दी है एंड मैं जानबूझ के फॉन्ट ऑसम मैंने इंक्लूड की अपने इस प्रोजेक्ट में ताकि आप लोगों को ये दिखा सकूँ। जितने भी ये गिफी है, जितने भी ये इमेजेस है, वीडियो है, ये सब के सब तो मेरे पिक्सकैब से मैंने ली है बिल्कुल फ्री में, ठीक है। लेकिन हमें मालूम है कि हम और भी चीज़ें, मुझे लगता है कि ये भी मुझे यूज़ करना है, तो उसके लिए font awesome is like universal, ये भी बहुत लोग यूज़ करते हैं। So that's why font awesome C D N link, ये जो टॉप से लेटेस्ट वर्जन का, इसको आपको कॉपी करना है, अपने प्रोजेक्ट पे आना है, सबसे टॉप पे आपको ऐड कर देना। मैंने ऑलरेडी ऐड कर दी, आप देख सकते हो फॉन्ट ऑसम। एंड देन अब आपको करना होगा ये सिंपल, आपको चलना होगा आपके फॉन्ट ऑसम पे, इस तरीके से यहाँ पे चलना है। आपको जाना पड़ेगा सिंपली आपके आइकन्स पे, यहाँ पे जाके आप गाइस राइट एरो या कुछ भी आप लिख सकते हो इस तरीके से, तो वो जो एरो है आपको मिल जाएगा। लेट्स से वी हैव राइट एरो कहाँ गया, लाइक <laughs> मैंने हाँ, जी हाँ ये वाला आप देख सकते हो, ये बड़े पड़े। लेट्स से ये वाला आपको कॉपी करनी है, सॉलिड इसको कॉपी करना है एंड ये वही है जो मैंने यहाँ पे आपके समक्ष जो है मैंने पेस्ट कर दी है।
This is it. So अब यहाँ पे आई गेस मुझे क्लास देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, दैट इज़ एंकर टैग में। जी हाँ, सो एक क्लास है जिसके थ्रू वो जो ब्लू बैकग्राउंड बैकग्राउंड में आ रहा है आपका, वो है आपका आई कैन स्पैन करके, ठीक है। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ इस जगह पे and I have this icon span का कोड, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। सर्विसेज पे मैं चलूँगा, विड्थ एंड हाइट ये दी मैंने, बैकग्राउंड कलर ये रख दी एंड आई जस्ट रियलाइज़ कि बैकग्राउंड कलर मैंने वो क्यों रखा है, तो मैं तो डायरेक्टली वेयर यूज़ कर सकता हूँ ना। So let's go with var, यहाँ पे हम चलते हैं एंड मेरा ये जो सेकेंडरी वाला कलर होगा, आई मीन पहले B S secondary and not this supporting, I mean मुझे चलना पड़ेगा बी एस हाइफन सेकेंडरी। और ऑल राइट गाइस, एक काम करता हूँ मैं इसको बी एस हाइफन कर लेता हूँ, ठीक है। अब इसको मैं कर लेता हूँ कॉपी। सो गाइस आप देख सकते हो कि मैंने लिटरली uh, बस उस कलर के बदले कलर्स कर दिए क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट एक क्लास था वो, ठीक है। सो एंड मेरा मेन कलर ये है। uh, एक काम करता हूँ मैं यहाँ पे चलता हूँ, कंट्रोल एस सेव करता हूँ, सर्विस, यहाँ पे क्या प्रॉब्लम दिखा रहा है भाई ये, अभी तक वो क्लास बना नहीं है, डेट्स वाई आपको वैसा दिख रहा है, बट जो भी होगा इस देखिए कितना ज़्यादा ऑसम। अब मुझे इसको राउंडेड करना है। सो, uh, मैं अगर आपको दिखाऊँ, literally we have one option over here, मैं यहाँ पे राउंडेड करके लिख सकता हूँ, we have this rounded circle. अगर ये आप ऐड करते हो तो हो तो जाना चाहिए था। एंड आई जस्ट रियलाइज़ कि आपको वो वहाँ नहीं, आपको राउंडेड सर्कल यहाँ पे देना पड़ेगा। तो ये राउंड हो गया। अब मुझे ये एकदम सेंटर में चाहिए, ये वाला जो मेरा पार्ट है, <laughs> आप सोच नहीं सकते इतना ज़्यादा सिंपल है। इसी को ही कॉपी करके मैं चिपका दूंगा, या तो आप यहाँ पे डिस्प्ले, ये देखो मेरा काम हो गया, कितनी ईजिली मेरा ये काम हो गया, राइट। सो अब कितनी ईजिली हो गया ना, अब हम क्या कर सकते हैं, इतनी ईजिली हो गया तो, राइट। तो ये वाला जो पार्ट है डीप को रहने दो, ये जो रो आपको दिख रहा है इसको अब आपको कॉपी करना है, थ्री टाइम्स आपको पेस्ट करना है, ठीक है। तो आप देख सकते हो कुछ आपको इस तरीके से दिख रहा है। सो गाइस आप देख सकते हो कि मैंने बाकी के दो को भी चेंज कर दिया, खाली नाम चेंज किया, content marketing on page SEO, एक में स्पीकर वाला गिफ ऐड कर दिया, दूसरे में मैंने ये एसईओ वाला गिफ ऐड कर दी। एंड बूम गाइस सी देखिए कितनी ईजिली हमारा ये जो पर्टिकुलर सेक्शन है ये भी हो गया है। ये है ना कितना ज़्यादा ऑसम। एंड ये जो बीच में आपको शैडो दिख रहा है उसके पीछे का रीज़न ये है कि मैंने यहाँ पे शैडो करके बूटस्ट्रैप वहाँ में बाय डिफ़ॉल्ट एक क्लास देता उसको मैंने ऐड किया। सो मुझे वो कुछ ऐसा दिख रहा है। अब वो मुझे यहाँ पे जब मैं इनको करूँगा होवर ना, तब गाइस मुझे इनको भी शैडो देना है। ये देखो जब मैं होवर करता हूँ तो ये भी बाय डिफ़ॉल्ट शैडो मुझे मिलता है। तो गाइस उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, मैं चलता हूँ मेरे सीएसएस वाले पार्ट पे, स्टाइल पे, ठीक है। ध्यान से देखना, जब मैं मेरे इस पर्टिकुलर कार्ड को, सो मेरे कार्ड बॉक्स को जब मैं करूँगा होवर, मैं यहाँ पे चलता हूँ, जब मैं करूँगा होवर तो उसको एक बॉक्स शैडो में बस ये ऐड कर दे रहा हूँ। It's super duper easy. तो अब भी देखो मैं होवर कर रहा, sorry not over here, over here, ये देखिए आप देख रहे हो ये है ना कितना ज़्यादा ऑसम एंड कितना super duper easy. So guys आप देख सकते हो कि अभी तक हमने इतना कंप्लीट कर लिया है। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ। अब ये वाला जो पोर्शन है ये भी बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, लिटरली आप सोच नहीं सकते इतना ज़्यादा सिंपल है, क्योंकि <laughs> मैं अगर आपको दिखाऊं तो ये तो गाइस मेरा जो हीरो सेक्शन है उसी को ही मैं कॉपी करूँगा, ठीक है। ये जानबूझ के मैंने वो सेक्शन रखा ताकि ये दिखा सकूँ। समटाइम्स कुछ चीज़ें ऐसी जो लाइक सेम होती है तो जस्ट कॉपी पेस्ट कर दो। सो, uh, ये है आपका simple, uh, digital products case and लिख देता हूँ मैं, ठीक है। सो मैं पेस्ट कर देता हूँ। अब ये जो डिवाइडर है वो तो मुझे नहीं लगेगा। मेरा ये वाला जो पार्ट है हीरो सेक्शन इमेज, राइट, इसको मैं हटा रहा हूँ। ये मुझे लगेगा on the top part over here, control S save, this is it. So, uh, इतना ज़्यादा सिंपल ये। एंड अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ तो देखिए मेरा कितना ईजिली मेरा काम हो गया, इतना मुझे मिल गया, ठीक है। अब, uh, मुझे करना होगा ये कि मैं अगर आप लोग को यहाँ पे लेके चलता हूँ, so, uh, we have our image. So, uh, इस पार्ट को मैं हटा देता हूँ। वहाँ पे बेसिकली मैंने इमेज ऐड किया है। So let's go with figure tag, ठीक है, क्योंकि हम कैप्शन ऐड कर सकते हैं and it will be super easy, ठीक है। सो सोर्स पे we have a image forward slash, I think we have this phone dot, एक सेकेंड, ये होना तो चाहिए था बट कोई नहीं, फिर भी सेफर साइड पे चलते हैं। एंड इसको मैं रख देता हूँ ऑल्ट पे, लाइक, फ़ोन डिजिटल, हम गाइस यहाँ पे लिख देता है डिजिटल प्रोडक्ट्स, डिजिटल प्रोडक्ट्स, ठीक है। अब मुझे इसको लिटरली, uh, मैंने, uh, और कुछ क्लास दिए रखी है, जी हाँ क्लास मुझे दी है मैंने, लाइक इसको रेस्पॉन्सिव हो थोड़ा बोल के इमेज फ्लूइड। तो अगर मैं इतना रख देता हूँ तो आप देख सकते हो कि गाइस मुझे कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है जो कि बहुत ही ज़्यादा औसम है। एंड मुझे यहाँ पे वो पैरेलैक्स इफेक्ट भी लगेगा। तो वो जो पैरेलैक्स इफेक्ट मुझे लगने वाला है, सो उसके लिए गाइस मुझे ये जो पार्ट है बीजी कलर है, बट ये जो बीजी मेन इसकी नीड नहीं है, ऑब्वियसली हीरो सेक्शन की मुझे नीड नहीं है। सो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे मोर, थोड़ा सा आप लोगों के लिए जूम कर देता हूँ, आई गेस अब परफेक्ट रहेगा, इन्फो एंड देन सेक्शन, ठीक है। So we have more info and then section, और कुछ है, रो है, कंटेनर है, मार्जिन बॉटम मैंने नहीं लगने वाला यहाँ पे, एंड आई थिंक बाकी सब तो सही है <laughs> है ना, या बाकी सबसे इमेज सेक्शन परफेक्ट। एंड हाँ यहाँ पे एक और चीज़ मैंने ऐड किया है, and that is guys I am going with the image वाला section. So image and then we have this section. मुझे ये वाला जो डीव है इसकी नीड नहीं है, ठीक है, कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ ये वाला। इसको जस्ट मुझे कॉपी करके इस तरीके से चेंज कर देना है, बाकी कोई डिफरेंसेस नहीं है। ये वाला जो कोड है थोड़ा सा ज़्यादा मुझे लगेगा, ठीक है, ताकि थोड़ा अच्छा दिखे वो, तो कुछ वो मैंने इस तरीके से ऐड कर दी। बाकी बटन जो है अपनी जगह परफेक्ट है। एंड यह टेक्स्ट सेंटर, जी हाँ, तो इतना मैं करता हूँ। अगर यहाँ पे चलता हूँ तो आप देख सकते हो कुछ वो मुझे इस तरीके से दिखाई दे रहा है। तो आप देख सकते हो कितना ज़्यादा औसम मुझे दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब गाइस मुझे क्या करना है, यहाँ पे वो बैकग्राउंड इमेज ऐड करना है। सो, uh, कैसे होगा, देखो मैं यहाँ पे चलता हूँ। ऑब्वियस है मेरा बैकग्राउंड इमेज मुझे इसी पे ही ऐड करना पड़ेगा। सो मोर इन्फो सेक्शन पे हम चलते हैं। मैं यहाँ पे ये लिख के स्टार्ट स्टाइल लिख देता हूँ, डॉट मोर इन्फो अपने आप आ जाता है। देखो इस सुपर डुपर इजी, खाली आपको बैकग्राउंड अटैचमेंट में ना फिक्स्ड लिखना है, तो ये आपका पैरेलैक्स इफेक्ट बना के दे देता है, ठीक है। इसको मैं हटा के पेस्ट कर देता हूँ। देखो सो बैकग्राउंड इमेज लगेगा सबसे पहले, एंड ऑब्वियसली मुझे ग्रेडियंट ऐड करना है, वो ब्लैक ओवरले मुझे ऐड करना है। सो ये एक ट्रिक है जहाँ पे आपको लीनियर ग्रेडियंट लिखना है एंड दो कलर आपको डिफाइन करने पड़ते हैं। तो ये दो कलर मैंने डिफाइन कर दी। ये मेरा सिंपल सा यूआरएल जो भी इमेज मैं वहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ। बैकग्राउंड मैंने कवर कर, कर दी ताकि एक ही इमेज कंप्लीट पूरा स्पेस ले ले। पोजीशन सेंटर रखा है, बैकग्राउंड मुझे रिपीट नहीं कराना है, एंड देन बैकग्राउंड का जो अटैचमेंट है फिक्स्ड। तो सिंपली ये एक लाइन आपका वो पैरेलैक्स इफेक्ट देगा आपको। पैडिंग मैंने ऊपर एंड बॉटम से इतनी दी एंड ओवरफ्लो मैंने कर दी हिडन। सो अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ तो आप देख सकते हो गाइस ये कितना ज़्यादा ऑसम हमें लग रहा है। मुझे पता नहीं क्यों ये सेक्शन एज इट इज़ ही बहुत ही ज़्यादा ऑसम लग रहा है, लेकिन ये जो पार्ट है मुझे थोड़ा सा राइट में चाहिए, ठीक है। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, ये जो मेरा इमेज है राइट यहाँ, so we have this image section. तो देखिए गाइस मैंने मेरा जो इमेज सेक्शन है, ठीक है, मैं अगर आपको दिखाऊँ, so we have our image section. इस वाले को ना मैंने क्या कर दी, मैंने पोजीशन दे दी रिलेटिव, ताकि अब मैं इसके साथ खेल सकूँ। इसको पोजीशन में दूंगा एब्सोल्यूट, तो वो सिर्फ और सिर्फ इस डिप के अंदर ही अब अपना काम करेगा, ठीक है। सो इसको कर लेता हूँ कॉपी पेस्ट एंड इसके अंदर जो इमेज है उसको मैं दे रहा हूँ पोजीशन और let's go with position absolute, ठीक है। तो मुझे थोड़ा सा वो लेफ्ट साइड को चाहिए, सो लेफ्ट में फ़िलहाल के लिए जीरो कर देता हूँ। So let's go with width कितनी दे रखी मैंने, सेवेंटी परसेंट दे रखी है यहाँ पे, ठीक है। सिर्फ इतना भी करता हूँ तो आप देख सकते हो कितना ज़्यादा प्यारा एंड स्वीट मुझे ये लग रहा है, ठीक है। सिर्फ इतना लिखने से मेरा काम हो जाता है ये। तो अब मैं अगर एज इट इज़ छोड़ दूँ, सो आई गेस गाइस एक काम करता हूँ मैं, अगर ये दो पार्ट ना भी लिखता तो भी तो मेरा ये काम कर रहा है बहुत औसम तरीके से, ठीक है। सो एक काम करते हैं, ये दोनों नहीं लिखते, जब इतने कम कोड से मेरा काम हो रहा है तो क्यों एक्स्ट्रा कोड लिखना, ठीक है। दिस इज इट. सो ये मेरा पार्ट कंप्लीट हो गया है। एंड uh, मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ, सो गाइस मुझे पता है क्या ऐसा लग रहा है कि ये जो पोर्शन है एंड ये जो पोर्शन है इसमें ये वाला पोर्शन ज़्यादा बेटर है, बट ये वाला जो पार्ट है ना, इसका जो टेक्स्ट है उसका बेसिकली थोड़ा ज़्यादा है, वो फॉन्ट साइज़ ज़्यादा हो रहा है। तो मैं क्या करना चाहूँगा कि ये वाला जो पार्ट है ना, ये वाला जो दिख रहा है आपको, वो मैं यहाँ पे ऐड करना चाहूँगा, ठीक है। <laughs> तो वो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, खाली we have this common heading, अगर आपको ये याद हो, द मोमेंट में ये ऐड कर दूंगा तो आप देख सकते हो कुछ वो अब आपको इस तरीके से दिखाई दे रहा है, जो कि सही है क्योंकि ये वाला पार्ट को ही मैं यहाँ पे अब यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। इट जस्ट कि ये जो कॉमन हेडिंग है, या गाइस आई थिंक ये ही बेटर रहेगा। आप मुझे नीचे कमेंट करके बताना क्या ये बेटर रहेगा या नहीं। एल्स एक काम मैं करता हूँ, क्यों ना अगर मैं एच टू कर दूँ एंड ये जो कॉमन हेडिंग है इसको मैं हटा दूँ तो कैसा रहेगा। आई थिंक गाइस ये भी बेटर है, लेकिन बहुत चिपक रहा है, ये ये चिपक रहा है। तो हम एक काम कर सकते हैं कि अगर मैं एच टू पे हूँ तो मैंने ये जो लाइन हाइट दे रखी थ्री रैम, वो माई गॉड थ्री रैम दे रहा हूँ फिर भी कम कैसे हो रहा है इसको, four point eight, let's see. All right, ये कुछ ज़्यादा ही हो रहा है, चार में अगर देता हूँ तो now it's looking awesome. So I think guys इसको हम एच टू ही रखते हैं क्योंकि एच वन हमें सिर्फ एक बार यूज़ करना है एज पर website का रूल। बाकी ये जो कुछ भी है अपनी जगह ये एकदम परफेक्ट है, ठीक है। सो गाइस हमारा ये पार्ट भी कंप्लीट हो गया है एंड ये जो पार्ट है थोड़ा छोटा लग रहा था बट ये वाला मुझे ज़्यादा बेटर लग रहा है तो मैं इसी के साथ ही चलना चाहूँगा। एंड बैकग्राउंड में आप देख सकते हो इमेजेस से एक काम करता हूँ, वो जो इमेज अगर आपको लग रहा है कि पैरेलैक्स इफेक्ट वहाँ में मिल रहा है या नहीं, तो इसको ना मैं वन कर देता हूँ थोड़ी देर के लिए, देखना क्या होता है। ये देखो आपको पता चला है, देखो बैकग्राउंड में इमेज <laughs> देखा आपने, हमें बैकग्राउंड में इमेज मिल रहा है बट वो थोड़ा अच्छा नहीं लगता ना। सो मैं इस बार साथ कर देता हूँ ताकि थोड़ा बहुत फील तो आए बैकग्राउंड में कुछ है ना। सो या गाइस इतना मेरा काम कंप्लीट हो चुका है। सो देखिए गाइस अब ये वाला जो पर्टिकुलर सेक्शन दिखाई दे रहा है that is generating new customers by online mode, अब हम इसको क्रिएट करना है। एंड लेट मी टेल यू ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल है क्योंकि ये वाला जो पर्टिकुलर टाइटल आपको दिख रहा हो तो हमने ऑलरेडी क्रिएट कर ही लिया है, ठीक है, इतना ज़्यादा सिंपल। उसके बाद यहाँ पे लाइक टोटल चार डिव आपको दिखाई दे रहे, चार कार्ड्स दिखाई दे रहे, जिसमें से like on first row we have, I mean या on first row we have total two columns, two cards एक एंड देन दो, तो हम छः बाई छः का दे देंगे, बीच में हम गटर यूज़ करेंगे। एंड आई जस्ट रियलाइज कि इसमें बिना गटर के भी ये काम कर रहा है। <laughs> यू नो इस वाले में मैंने आपको कहा था मैं आपको दिखाऊंगा कि हमें गटर यूज़ करना, बट विदाउट गटर ये काम कर रहा है। लेकिन द मोमेंट मैं इंस्पेक्ट करता हूँ मेरे बेसिकली इस वाले कोड को, ये देखो गाइस इसकी, इसके बीच में जो गटर वाला पार्ट है वो कम है, ठीक है। सो मैं काम कर लेता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ जल्दी से, ये देखो यहाँ पे ये जो भी है यहाँ पे मैं मेरा गटर फाइव ऐड कर दूंगा कुछ हो इस तरीके से। सो द मोमेंट मैं ये करूँगा तो इनके बीच में देखो स्पेस ज़्यादा आ गया है, ठीक है, आपको पता चल जाएगा। अब मुझे बस ये वाला पार्ट को क्रिएट करना है, इस वाले पार्ट को सिंपल। सो, आ, देखो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। ये वाला पार्ट इसको कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पे हम लिख देते हैं ऑनलाइन मोड सेक्शन एंड्स, ठीक है। स्पेलिंग इट डजेंट मैटर इतना ज़्यादा। मैं यहाँ पे चलता हूँ पेस्ट, ऑब्वियसली इसको क्लोज कर देता हूँ ऑसम ठीक है। एंड सेम uh, वही है, कोई डिफरेंस नहीं है जस्ट uh, मैं जो टेक्स्ट है उसको मैं चेंज कर दे रहा हूँ। मेरा ये पार्ट हो गया, चलो ठीक है। इसके नीचे हमें चलना है। ऑब्वियस है गाइस आपको पता चल ही गया होगा कि लाइक अगर ग्रिड के साथ हमें खेलना है कंटेनर रो रो के अंदर आपको कॉल मुझे वो बारह चाहिए, ठीक है। दिस इज़ इट सिर्फ़ बारह से काम चलेगा नहीं, मैं करना चाहूँगा मुझे वो एक्स्ट्रा मुझे लार्ज डिवाइसेस पे छः चाहिए होगा, ठीक है। एंड उसके नीचे हम पूरा कंप्लीट बारह ले लेंगे। दिस इज़ इट इतना करने से मेरा काम हो जाएगा। एंड ऑब्वियसली मुझे यहाँ पे भी थोड़ा गटर एंड ऑल लगने वाला है। सो मैं एक काम करता हूँ, मैं सिंपल डिस्प्ले फ्लेक्स अभी फ़िलहाल के लिए नहीं लिखता मैं, खाली पैडिंग जो है फ्रॉम लेफ़्ट एंड राइट वो वाला लिख के मैं छोड़ देता हूँ, ताकि जो क्लासेस मुझे लगने वाले हैं मैं आपको बताऊंगा वो क्यों मुझे लग रहा है उसके पीछे का रीज़न क्या है, ठीक है। सो uh, मैंने ये तो लिख दिया। अब ये जो पार्ट है ये फर्स्ट डिप जो मैं यूज़ करने जा रहा हूँ, मैं ये यूज़ करने जा रहा हूँ for my this Giphy and then second one will be this one. तो देखो ना बेसिकली अब इसके अंदर भी दो डिव है। बेसिकली इसको आप एक कंप्लीट एक रो मान लो, इसके अंदर भी दो सब सेक्शन है, one is on the left side, one is on the right side. तो अब अगर मैं एज इट इज़ छोड़ दूँ इसको, ठीक है, डिव लिख देता हूँ एंड uh, मेरे पास यहाँ पे एक इमेज है, ठीक है, उसको मैं पेस्ट कर देता हूँ। सुपर है। मैंने बस इतना बोला कि डिस्प्ले मीडियम ब्लॉक, मतलब जब तक मैं मीडियम डिवाइसेस पे हूँ मुझे मेरा आइकन दिखाओ वो गिफी वाला, एंड देन जैसे वो कॉलम पे चला जाएगा बेसिकली मीडियम डिवाइसेस से नीचे, that is on our mobile devices, उस पर वो हम उसको नहीं दिखाएंगे, उसको मैं फ्लूइड कर रहा हूँ। X basically on from left and right से मैं थोड़ा सा मार्जिन दे रहा हूँ एंड दिस इज़ इट, और कुछ नहीं। और बाकी यहाँ पे कुछ ऐसा एक्स्ट्रा फैंसी नहीं है, ठीक है। एंड ऑब्वियसली ये जो पार्ट है यहाँ पे मैं शैडो दे देता हूँ ताकि थोड़ा सा वो खिल के आए, ठीक है। अब अगर मैं ले चलूँ तो देखो कुछ इस तरीके से आपको खिल के दिखाई दे रहा है। अब मुझे ऊपर और नीचे से भी स्पेस चाहिए ना, इनके बीच में स्पेस ही नहीं है। सो वो जो ऊपर एंड नीचे वाला जो स्पेस है गाइस वो है आपका P Y and then five, ठीक है। तो इतना मैं कर दूंगा तो देखो कुछ वो मेरा ऐसा बन गया सिंपल, ठीक है। अब मुझे टेक्स्ट लगेगा। सो गाइस यहाँ पे भी मुझे अब एक डिव लगेगा, बेसिकली मेरे टेक्स्ट जो भी है उसके लिए। एंड वी हैव पैराग्राफ, उसको एक क्लास दे देता हूँ that is margin bottom three, ठीक है। And then we have our text. तो uh, एक काम करते हो तो आपको पता चल ही गया होगा, पेस्ट। मैं अगर यहाँ चलूँ, <laughs> देखा आपने, मैं यही आपको दिखाना चाहता था। बाय डिफ़ॉल्ट अगर आप कुछ भी टेक्स्ट लिखते हो वो एक के नीचे एक आता है, ठीक है। तो मैंने इसलिए बोला मैं नहीं लिखूंगा, अब बस मुझे यहाँ पे एक चीज़ लिखना है, दोनों को साइड बाय साइड करना हो तो डिस्प्ले फ्लेक्स, एक सेकेंड, आपको सिंपली एक मुझे आईफोन देना पड़ेगा तब भी होगा वो। एंड ऑटोमेटिक सजेशन नहीं आया, तो एक बार मुझे ये देखना है कि क्या है इसके पीछे का रीज़न, क्योंकि आई हैव, सॉरी मुझे यहाँ पे नहीं लिखना था उसको। आई थिंक एक मिस्टेक ये कर दी कि मैंने ये वाला जो डिव है वो मुझे बाहर चाहिए, तभी तो ये एक साइड में चला जाएगा, ये दूसरे साइड में चला जाएगा जब मैं फ्लेक्स लिखूंगा, है ना। सो अब मैं चलता हूँ, ये देखो मेरा काम हो गया। कितनी ईजिली हमने हमारा काम कर लिया है और कुछ है नहीं, सिर्फ इतना ही था, ठीक है। तो अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ एंड मुझे एक बार ये देखना है कि मैंने क्लास रो दे रखा है, मुझे ये देखना है कि अगर मैं रो देता हूँ तो क्या होता है, होता तो कुछ भी नहीं है। सो गाइस देने की नीड नहीं है फिर, ठीक है, सिंपल। अब ये जो पार्ट है इसको जस्ट आपको कॉपी पेस्ट करना है। तो गाइस ये जो पार्ट आपको दिख रहा है, मैं यहाँ पे कॉल एम डी वी ट्वेल्व कर देता हूँ, ठीक है। एंड, uh, ये बताना चाहूँगा यहाँ पे ख़त्म हो रहा है एंड मैं पेस्ट कर रहा हूँ। तो, uh, मेरे बाकी के रिमेनिंग जो भी तीन थे, राइट, वो मैंने पेस्ट कर दिए, कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं है, सब एकदम सिंपल है। जस्ट, uh, कुछ भी नहीं, खाली ये जो, टाइटल एंड देन कंटेंट है बस वही चेंज है, ठीक है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ तो ये देखिए, अब देखो यहाँ पे प्रॉब्लम आया, देखो अब आपको पता चलेगा what is the actual problem and that is के गाइस इनके बीच में स्पेसिंग तो बिल्कुल भी नहीं है, there is no spacing in between, ठीक है। तो वो जो स्पेसिंग है ना कार्ड के बीच में, तो वो गटर आपको प्रोवाइड करता है। सो मैं यहाँ पे गटर फाइव लिख दूंगा। जी फाइव लिखने का मतलब from all the four direction, horizontally and then vertically, G X G Y वैसे भी कर सकते हो जो हम यहाँ पे कर रहे हैं, P X P Y, I hope आपको दिख रहा है, जी हाँ। एंड बूम गाइस, सी देखिए कितनी <laughs> ईजिली एंड परफेक्टली मेरा ये काम हो गया, कितनी ईजिली हमने इसको क्रिएट कर लिया, इतना कुछ हमने देख लिया। एंड आप देख सकते हो स्टार्टिंग में भले ही मैं थोड़ा ज़्यादा बोल रहा था, थोड़ा ज़्यादा फोकस कर रहा था, बट वंस जब हम कुछ चीज़ों को सेटल कर लेते then now it's like अ बच्चों का काम। आ, ये हो गया है। All right, now let's go with what client says about us. And इसमें बेस्ट पार्ट है कि मैं कैरोजॉल यूज़ करने वाला हूँ। एंड ये जो कैरोजॉल है ये मैं जावास्क्रिप्ट का स्वाइपर जेएस वाला प्लगइन भी नहीं है, Bootstrap जो हमें कैरोजॉल प्रोवाइड करता है वो मैं यूज़ करने वाला हूँ। So we have a carousel and auto playing carousel दिख रहा है कुछ ऐसा, ठीक है। सो मैं जो कैरोजॉल यूज़ करने जा रहा हूँ, ये वाला नहीं चाहिए मुझे, मुझे विदाउट टेक्स्ट वाला चाहिए, लाइक दिस वन, ये वाला है ना, ये वाला कैरोजॉल की मुझे नीड है। देखो ये ऑटोमेटिक आपका सेकंड, ये आपका थर्ड, जी हाँ आपको दिख रहा है ये है ना कि देखो मतलब सब कुछ है ऑलरेडी Bootstrap में। एंड ये तो आप बिल्कुल भी मत सोचना कि मैं जस्ट कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ, क्योंकि लिटरली इस ये जो आपको ऐसा दिख रहा है उसको मुझे ऐसा बनाना है गाइस, मुझे उसको ऐसा बनाना। तो अब आप सोचो ये तो मुझे बना के नहीं दे रहा Bootstrap, दैट्स वाई आपका सी एस एस का नॉलेज वहाँ पे मैटर करेगा। तो I highly recommend please C S S बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये Bootstrap के मदद से ना हो फिर भी हम इसको सी एस एस की मदद से भी क्रिएट कर सकते थे, ठीक है।
So let's go with this section मैं यहाँ पे चलता हूँ। एंड ऑब्वियसली ये पार्ट तो मुझे लगेगा ही लगेगा, है ना, कुछ कर नहीं सकते उसका। सो, मैं लिख देता हूँ टेस्टिमोनियल सेक्शन, ठीक है, कमेंट कर देते हैं। Again let's go with testimonial section ends and ये जब आपको ऐसा दिखाई दे तो सिंपली होवर करो, आप टेक्स्ट को ठीक कर सकते हो। ये सेक्शन को मैं कर लेता हूँ परफेक्ट। चलो ठीक है, अब मुझे यहाँ पे नीचे चलना है। सेम वही चीज़ है गाइस, कोई डिफरेंस नहीं है। जस्ट मैं थोड़ा सा ये पार्ट एंड टेक्स्ट वाइट एक एक्स्ट्रा ऐड हो गया क्योंकि मैं ब्लैक बैकग्राउंड यूज़ करने जा रहा हूँ। एंड ऑब्वियस है and we have a common section, ठीक है। दिस टाइम उस एक सेकेंड मुझे ये भी नोटिस करना होगा कि मैंने यहाँ पे क्या पार्ट किया। ऑल राइट, ये जो पार्ट है गाइस सर्विस सेक्शन को मैं हटा रहा हूँ। Here I will go with common section, ठीक है। Then I will go with business section. Sorry guys ये मैं भूल गया था। एंड मुझे यहाँ पे आईडी लगेगी ताकि वो स्मूथ स्क्रोलिंग के लिए मैं आपको दिखा सकूँ, ठीक है। So I will go with online and then section, this is it. So spelling wrong है सेक्शन की ओवर here, तो इसको मैं कर लेता हूँ करेक्ट। एंड यहाँ पे भी सेम वही मिस्टेक मैंने कर दी, कोई बात नहीं, ठीक है। अब आ, ये जो पार्ट है, ठीक है, मैं आपको दिखाना चाहूँगा। We have this common and then business वाला सेक्शन में तो मुझे कुछ नहीं चाहिए, मैं सिर्फ और सिर्फ अगर यहाँ पे लेके चलूँ आप लोग को थोड़ा सा, ये देखो ना चिपक के आ रहा है ना, मुझे इनके बीच में स्पेसिंग चाहिए, ये चिपक के मुझे नहीं चाहिए। सो ऑनलाइन ये क्या था वैसे, ऑनलाइन मोड स्टाइल स्टाइलिंग, ठीक है, मैं बस उसको पेस्ट कर दूंगा। दिस इज इट. मैंने बस क्या कहा कि मुझे ऊपर से स्पेस चाहिए, इतना मैं कर दूंगा। ये देखो मुझे ऊपर से स्पेस आ गया है ना, ये देखो मुझे ऊपर से स्पेस आ गया, डेट्स इट, बस इतना ही और कुछ नहीं, ठीक है। ये मेरा काम हो गया। अब मुझे ये what client says about us ये मैंने चाहा, लेकिन मुझे यहाँ पे तो दिख नहीं रहा है, जबकि मैंने तो वो लिखा है, क्योंकि मेरा जो बैकग्राउंड है वो वाइट है एंड वाइट के ऊपर वाइट टेक्स्ट नहीं दिखता है। डेट्स इट, सिंपल मतलब यही था। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ हमारे इस वाले पर्टिकुलर पार्ट पे, एंड ये जो कोड है ना, ये जो जो हो चुका है, हम इसको गटर की मदद से इस तरीके से साइड कर सकते हैं, ताकि अगर मुझे ऊपर जाना हो तो बार बार टेंशन ना हो, ठीक है, इस तरीके से। ऑलराइट, एंड कमेंट रखने का फ़ायदा यही है कि आपको पता चल जाता है कहाँ क्या है क्या नहीं है। दिस इज इट, ठीक है। सो इसके नीचे मैं चलता हूँ, कैरेजॉल है तो सबसे पहले यहाँ चलते हैं, इसको आंख बंद करके मैं कॉपी कर लेता हूँ, सिंपल, ठीक है। तो अब अगर इसको मैं कंट्रोल एस सेव करता हूँ एंड यहाँ पे लेके चलता हूँ, तो ये देखो एक इमेज तो इधर, ये देखा जा रहा है, आई होप आपको दिख रहा है। ये देखो, ये देखो फ्रॉम लेफ्ट टू राइट एक जा रहा है, ठीक है। मतलब मेरा ये जो पार्ट है ये मेरा काम कर रहा है, एंड कहीं ना कहीं इसका एक वो भी होगा, फिलहाल तो मुझे दिख नहीं रहा है, बट जो भी, अब हम इसको थोड़ा सा टैकल कर लेते हैं ना। एंड आई जस्ट रियलाइज कि we have इंस्टेड ऑफ सर्विस सेक्शन, ठीक है, यहाँ पे सर्विस सेक्शन के बदले मैं जाना चाहूँगा common section. So we have, uh, common and then section and also margin bottom 5 अभी ही कर दे रहा हूँ। एंड देन मुझे पैडिंग ऊपर से भी 5 स्पेस चाहिए। एंड मेन जो है हमारा बीजी कलर, जिससे बैकग्राउंड का कलर ही चेंज हो जाएगा। एंड बूम गाइस, ये देखो अब आपको दिख रहा है, देखो, ठीक है, ये देखो यहाँ पे आपको एरो दिख रही है, ठीक है। तो कुछ आप एक सेकेंड, इनके बीच में तो स्पेस ही नहीं है। एंड एक चीज़ आप बहुत क्लियरली देख सकते हो कि मेरा ये जो पार्ट है ऊपर तो मैंने इसको स्पेसिंग दे दी थी, ठीक है, पैडिंग टॉप, मुझे पैडिंग बॉटम भी तो देना था बट मैं तो देना भूल गया, राइट। एंड ऑब्वियसली मुझे यहाँ पे भी अब, अब मेरे पास दो तरीके, इधर मैं पैडिंग बॉटम दे सकता हूँ या तो मैं पैडिंग टॉप दे सकता हूँ। सो दैट्स वाई हमने कॉमन सेक्शन क्रिएट की। देखो ना यहाँ पे भी कॉमन है, यहाँ पे भी कॉमन है, तो मैं स्टाइल पे चलूँगा एंड ऑब्वियसली ये कॉमन है तो मैं कॉमन वाले पार्ट पे चल के पेस्ट कर दूंगा कुछ इस तरीके से। सो मैंने बोला ऊपर से मुझे लेना देना नहीं है, राइट साइड से मुझे लेना देना नहीं है, लेकिन बॉटम वाला जो पार्ट होगा वहाँ पे मुझे 90 पिक्सल का गैप चाहिए, बेसिकली 9 रैम इंटू सिक्सटी है। देखो, देखा आपने, ये मेरा काम हुआ कि नहीं? देखो यहाँ पे भले ही आपको इतना स्पेस ना दिख रहा हो बट ओवर here हमें वो स्पेस दिखाई दे रहा है एंड यहाँ भी हमें वो स्पेस दिखाई दे रहा है। सिंपल, ये देखो यहाँ पे भी स्पेस आई है परफेक्टली, ठीक है। सो इस तरीके से मेरा काम हो रहा है। आपको लगता है कि थोड़ा ज़्यादा है या कम है तो आप अपने अनुसार इसको एडजस्ट कर सकते हो। Alright, so what client says about us के अंदर अब मुझे क्या चाहिए, बेसिकली तीन कार्ड बनाना है। पहले अगर एक कार्ड बना दूंगा तो मैं तीन कॉपी पेस्ट एंड बाकी सभी कॉपी पेस्ट है, ठीक है। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, ध्यान से देखो कि ये जो आपका कैरेजॉल है ना, यहाँ पे अब आपको वो कार्ड बनाना है। अगेन एक रो में तीन डीव है, दैट्स इट, सोचने का ही नहीं। Simple container dot row dot col and then 12, and यहाँ पे मैं कर देता हूँ लार्ज में मुझे ये चाहिए चार, चार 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 तीन हो जाएगा। अब, आई थिंक मैंने कुछ तो भी लिखा है यहाँ पे, ठीक है, वो मैं बाद में दिखाता हूँ, लेकिन अब आप लोगों के लिए बहुत ऑसम चीज़ मैं दिखाता हूँ कि ये बहुत ईजी है क्रिएट करना। कैरेजॉल तो हो गया, uh, अब मुझे यहाँ पे लगेगा guys, we have this card. अगर मैं कार्ड पे चलता तो कंपोनेंट में हमारे पास कार्ड है, ये मुझे चाहिए। <laughs> आप देख रहे हो इतना ज़्यादा ईजी, कार्ड पहले से पड़ा है, पेस्ट, ठीक है। सो हम एक काम कर सकते हैं, यहाँ पे जो इमेज है वो लिटरली इमेज मेरे पास पड़ा हुआ है एंड आई जस्ट रियलाइज़ कि मैंने कुछ और कॉपी तो नहीं कर दी, ठीक है। मैं यहाँ पे चलता हूँ, इसको भी हटाता हूँ, इसको हटाता हूँ एंड इसको पेस्ट कर देता हूँ। दिस इज़ इट। तो गाइस मैंने पेस्ट तो कर दी है बट यहाँ पे ये मुझे नहीं चाहिए था, ठीक है, तो वो उसको एज इट इज़ रखता हूँ। एंड हाँ, अब मैं यहाँ पे एक चीज़ कर सकता हूँ and that is view then active editor and then soft wrap. तो ऑटोमेटिक अब मेरा जो स्क्रीन है सिर्फ उतने पे ही मेरा कोड आएगा, मुझे फालतू इधर उधर जाने की नीड नहीं है, ठीक है। सो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ टेस्टिमोनियल, टेस्टिमोनियल सेक्शन या टेस्टिमोनियल टेक्स्ट कुछ भी आप लिख दो चलता है। आ, ये बाय डिफ़ॉल्ट इन्होंने क्लासेस दे रखी है, ठीक है। मैं अब अगर यहाँ पे चलता हूँ इस जगह पे, so three two one and boom guys, देखिए <laughs> कितनी ईजिली मेरा काम हो गया। अब बस खाली मुझे थोड़ा बहुत ऊपर नीचे करना है यहाँ पे, ठीक है। बाय डिफ़ॉल्ट मेरा काम हो गया, खाली मुझे इसको तीन बार चिपकाना होगा। अभी देखो आ, चला गया कहीं तो भी, बट जो भी हो मुझे अब वो इस तरीके से दिख रहा है, ठीक है। मुझे बस इसको तीन बार कॉपी पेस्ट करना है एंड uh, मुझे जहाँ तक मालूम है कि यहाँ पे मैं नाम लिख देता हूँ एंजेलिना थापा। मैं गाइस ऐसे लिखा है मैंने यहाँ क्योंकि मैं थापा हूँ <laughs> ठीक है। कार्ड टेक्स्ट में मैंने क्या की है, आई थिंक मैंने कार्ड टेक्स्ट के बदले डायरेक्टली मार्जिन बॉटम थ्री कर दी, टॉप में मैंने कुछ किया नहीं है। Card text, anchor tag and हाँ अब now we we need this part, ये हमें लगेगा ये स्टार, ठीक है, डिप, चलो ठीक है। इस डिप को मैं एक क्लास uh, देना चाहूँगा and that is margin top three ऊपर से मुझे। एंड यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊं, so I think we have F A star, F A star अगर मैं लिखता हूँ तो एफ ए मुझे लगेगा यहाँ पे solid and then star. So अगर मैं सिर्फ इतना लिखता हूँ एंड अगर यहाँ पे लेके चलता हूँ, मुझे एक स्टार मिल गया, परफेक्ट, मुझे मेरा एक स्टार मिल गया। अब इसे को ही मैं कॉपी करूँगा फोर टाइम्स, एक और बार, तो control alt and then L press करोगे तो ऑटोमेटिक एडजस्ट हो जाएगा, ठीक है। एंड uh, एक और है डेट इज़ मुझे जिसमें मैंने स्टार नहीं दी बेसिकली, मतलब ये फोर रेटिंग में देने की कोशिश कर रहा हूँ, तो मैंने सिर्फ F A R and then F A star लिख दिया। तो कुछ जो अब आपको इस तरीके से दिखाई दे रहा है। मुझे इन सब के बीच में थोड़ा सा स्पेस, आपको क्या लगता है गाइस, ये वाला ज़्यादा बेटर लग रहा है या आपको ये बेटर लग रहा है, ठीक है। वो टोटली अब वो तो आपके ऊपर है, है ना। एंड गाइस मैंने एक चीज़ ये नोटिस किया कि यहाँ पे ये जो पार्ट है एंड ओवर here ये जो पार्ट है ना, मुझे पता नहीं क्यों ये ज़्यादा बेटर लग रहा है। लाइक ये जो भी सब टेक्स्ट लेफ्ट साइड से आ रहा है राइट, एकदम परफेक्ट दिख रहा है। यहाँ पे ये एक के नीचे एक थोड़ा सा मुझे वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा अजीब सा लग रहा है। So guys I will go with this one, हाँ, बट मैं ये वाला पार्ट जरूर चेंज करूँगा क्योंकि मुझे होवर इफेक्ट भी आपको दिखाना है। तो आ, मैं आपको बताता हूँ कैसे होगा, ठीक है। सो, देखो इट्स सुपर डुपर ईजी। मैं यहाँ पे चलता हूँ, वी हैव आवर कैरेजॉल, अगर आपको याद हो, you know we have our carousel, उसके अंदर वी हैव दिस कार्ड, तो इसको मैं टारगेट कर सकता हूँ, ठीक है। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, मैं यहाँ पे चलता हूँ, सो वी हैव कैरेजॉल, उसके अंदर we have a card and then guys मैं यहाँ पे चलना चाहूँगा, we have our background colour and I just notice कि ये वाला जो बैकग्राउंड कलर तो मैंने दिया ही नहीं है अभी तक, तो कोई नहीं गाइस ये मैं ऐड करता हूँ। And then we have a colour, obvious मुझे इसमें मेन कलर लगने वाला है, so let's go with where, ठीक है, बीजी मेन कलर।
एंड एक ट्रांजिशन देना चाहूँगा ऑल 0.3 सेकेंड्स के लिए लीनियर, ताकि एक स्मूथ सा ट्रांजिशन मुझे दिखाई दे। एंड साथ ही साथ गाइस मेरा ये जो पैराग्राफ है उसको गाइस मैं वाइट कलर देना चाहूँगा, ठीक है। एंड ऑब्वियस हाँ, अब ध्यान से देखना, अब जब भी मैं मेरे कार्ड को करूँगा हुवर, ठीक है, जब भी मैं करूँगा मेरे कार्ड को हुवर, तो इसका जो बैकग्राउंड कलर है एंड देन इसका जो कलर है वो मैं चेंज करना चाहूँगा। सो, देखो जब मैं हुवर करूँगा बैकग्राउंड कलर वाइट हो जाएगा, टेक्स्ट का कलर डार्क रेड हो जाएगा, आई मीन डार्क कलर में आ जाएगा। एंड उतने से चलेगा नहीं, मैं एक काम करता हूँ इसको एज इट इज़ रखता हूँ, ठीक है। अब अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखोगे तो वो इस तरीके से हो गया, देखो एकदम परफेक्ट है। बट आई थिंक गाइस मुझे थोड़ा सा यहाँ पे पैडिंग देना ही पड़ेगा। एंड कार्ड है ना ये, पैडिंग मुझे from all the directions padding three, let's see from all the direction, awesome see देखो ये मेरा काम हो गया, बहुत प्यारा सा ये मुझे लग रहा है, बट ये जो मेरा टेक्स्ट है वो नहीं दिख रहा ना। So that's the reason why जब भी हम कार्ड को होवर करते हैं तो मेरा जो पैराग्राफ है उसका कलर को भी मैं चेंज कर दूंगा इस तरीके से। तो अब आप देखो मेरा काम हो गया। And we have our stars, ठीक है। सो मुझे एक बार देखने दीजिए, सिंपल स्टार्स को मैंने कलर कर रखा है, ठीक है। So we have F A star, मैं यहाँ पे चलता हूँ इस जगह पे, तो मैंने बोला मेरा एफ ए स्टार जो है बेसिकली मेरा ये जो स्टार है उसका जो कलर होगा आप ये सपोर्टिंग कलर कर दो, तो ये देखो मेरा काम हो गया। कितनी ईजिली हमने हमारा ये पार्ट कंप्लीट कर लिया है। बट ये वाला जो पार्ट है ये मुझे थोड़ा सा बॉटम पे चाहिए एंड इसको मुझे चेंज करना है, ठीक है। आप देख सकते हो कि इसको मुझे थोड़ा चेंज करना है एंड uh, इसको मैं डायरेक्टली टारगेट कर सकता हूँ विद दिस कोड, ये कोड की मदद से। अब गाइस मैं यहाँ पे आप लोग को दिखाता हूँ कि uh, एक काम करते गाइस, यहाँ पे मैं चल रहा हूँ, ठीक है। मार्जिन, क्योंकि पोजीशन एब्सोल्यूट तो दिया नहीं, मैं टॉप यूज़ नहीं कर सकता, मार्जिन टॉप ले लेता हूँ वन रैम। गाइस ये मार्जिन टॉप तो ले ही नहीं रहा है वो भाई है, लेट्स सी. एक काम करता हूँ मैं इसको टारगेट करने के बदले क्यों ना ये जो कैरोजल इंडिकेटर्स है और ऑसम सी ओवर हियर, मैं इसको टारगेट करूं एंड ये जो बॉटम है इधर मैं इसको कम ज़्यादा कर सकता हूँ। आप देख सकते हो मैं इसके साथ खेल रहा हूँ, आई होप आप लोग को दिख रहा है। सो गाइस ये जो पार्ट है हम इसके साथ टैकल खेलेंगे, ठीक है, बॉटम। तो कैरेजॉल इंडिकेटर का बॉटम मुझे लगेगा, ठीक है। अभी थोड़ी देर उसको मैं रखता हूँ साइड में। कैरोजल इंडिकेटर का जो बॉटम है उस पर मैं चल के आ, मुझे तो मालूम है कि ट्वेंटी रैम अगर मैं लिख दूंगा तो ये परफेक्टली मेरा काम करेगा। एंड एक सेकेंड, कहीं दूर चला गया लग रहा है मुझे, ठीक है। ट्वेंटी परसेंट ऑसम से ट्वेंटी परसेंट है मेरा काम <laughs> कर रहा है, ठीक है। एंड uh, मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहूँगा, इसको मैं चेंज कर सकता हूँ। ये जो मेरा पर्टिकुलर पार्ट है उसको मैं चेंज कर सकता हूँ with the help of this data target, ठीक है। सो ये जो डेटा टारगेट है मेरे पास ऑलरेडी पड़ा हुआ है, तो कॉपी कर लेता हूँ। कुछ नहीं करना है, खाली वो नॉर्मल जो प्लेन आपको जो टेक्स्ट दिख रहा है उसके लिए मैं थोड़ा सा बॉक्सियल लुक दूंगा, like width and height and background colour ये। सो uh, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ बी एस प्राइमरी कलर तो नहीं बोलूँगा, like we have supporting colour या नॉट सपोर्टिंग, मुझे देखना है टॉप पे क्या कलर है, वो सेकेंडरी कलर है, ठीक है। So let's go with B S secondary colours. अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ तो आप देखो कि कितना मस्त ये बॉक्स आपको दिख रहा है, ठीक है। ये बॉक्स जो है आपको अब अब दिखाई दे रहा है, जो कि बहुत ही प्यारा है, परफेक्ट। इतना मेरा काम हो गया है। अब यही सेम जो है मुझे कॉपी पेस्ट करना पड़ेगा, यही सेम जो कॉलम ओवर हियर, ये जो परफेक्ट वाला ये जो पार्ट है आपको इसको कॉपी करना है लिटरली मैनी टाइम्स, दो तीन, एक दो एंड देन तीन, एक दो एंड देन तीन। सो बेसिकली मैंने नौ बार कॉपी की, जिससे वो अब मुझे कुछ वो ऐसा दिख रहा है। आई थिंक गाइस मैंने मिस्टेक ये कर दी, मैंने जो जोश में आके धनाधन सभी कर दिया, बट मुझे वो इस तरीके से uh, नहीं करना था। मैं आपको बताता हुआ क्या, ये देखिए गाइस सिर्फ अब एक ही ये मेरा कोड है, ठीक है। अभी यहाँ पे ना ये जो कॉलम आपको दिख रहा है, लिटरली इस कोड को मुझे सिर्फ तीन बार कॉपी करना है, ठीक है, एक दो एंड देन तीन। तीन बार कॉपी करने से होगा ये कि इस पर्टिकुलर सेक्शन पे मुझे सिर्फ तीन दिखेगा, एंड देन जब मैं अगेन नेक्स्ट पे जाना चाहूँगा तब मुझे तीन दिखाना है। एंड अभी ये जो तीन है वो परफेक्टली नहीं है, क्योंकि ये अपनी जगह पे परफेक्टली हमें नहीं मिल रहे, मुझे इनको सेंटर पे दिखाना है। तो अब अगर मैं आपको दिखाऊं सेंटर पे कैसे दिखा सकते बोलने से, तो ये देखो एक बॉक्स कंप्लीट इतना है, ये लेफ्ट साइड को अलाइन हो रखा है, मुझे इसको सेंटर में करना है। तो गाइस ये वाला जो एक कार्ड आपको दिख रहा है, इस कार्ड एंड ये जो मेरा कॉलम है, ठीक, इसके बॉटम पे मैं चलूँगा। मैं यहाँ पे एक डिप क्रिएट करने वाला हूँ, आई होप आप लोग को दिख रहा होगा। Class display flex, it's like that easy, display flex, justify content center and then align item center. तो मुझे ऑप्शन क्यों नहीं आ रहा, मैंने यहाँ पे कुछ तो अब आएगा, align item and then center, this is it. ये जो पार्ट है ठीक मुझे यहाँ पे क्लोज तो करना पड़ेगा। सो गाइस अब मैं अगर कंट्रोल एस सेव करता हूँ, यहाँ पे लेके चलता हूँ, तो ये देखो दोनों थोड़े लेफ्ट साइड को दिख रहे हैं, लेकिन ये तो परफेक्टली सेंटर में आ गया। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये वाला जो कोड है मुझे कॉपी करनी पड़ेगी Paste over here, paste, and obviously bottom पे मुझे एक एक्स्ट्रा डिप को कॉपी पेस्ट करना पड़ेगा, and also over here. This is it. Control alt and then L press करूँगा, सब सेट हो गया। And 3 2 1 and boom guys, see देखिए कितनी ज़्यादा ईजिली मेरा ये काम हो गया। अब यही सेम प्रोसेस को मुझे सेकंड वाले एक्टिव जो मेरा कैरोजल है वहाँ पे आप, आ, दिखाना है, बस सिंपल, ठीक है। तो let's go with this gutter and again this part, and ये जो, आ, आपको दिख रहा है ये वाला जो एक रो है, ठीक है, आई थिंक, uh, मुझे लगता है कि ये कंप्लीट एक पूरा कंटेनर ही मुझे लगेगा, है ना गाइस। ये जो कंप्लीट कंटेनर ही मुझे, एक सेकेंड, हमारा गटर तो इधर है, ठीक है, तो इसको मैं कम्प्लीटली कॉपी कर रहा हूँ, इसके बदले पेस्ट, एंड ये जो इमेज है इसको हटा के इसके बदले paste. All right, this is it. So see first, एक सेकेंड, ये क्या हुआ, इमेज तो आ रहा है लेकिन नीचे से जा रहा है। आई थिंक गाइस हमने कुछ तो गड़बड़ कर दी है कैरोजल। सो गाइस अब हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, देखिए मैं बताता हूँ, ठीक है। हमें वो दिख रहा है, ऐसा नहीं कि नहीं दिख रहा है, हमें वो पार्ट दिखता है लेकिन नीचे से जा रहा है। सो, uh, लेट्स, uh, अंडू, फिर से एक बार अंडू कर लेते हैं। It's not that, uh, big deal, है ना। सो मैं इसको एक बार रिफ्रेश करना चाहूँगा। मैं अगर यहाँ चलता हूँ, सो दिस टाइम तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे चलते हैं, इसको भी मैं ऐसे रखता हूँ, तो, uh, we have this container, and, uh, मुझे एक चीज़ ये नोटिस करना है कि मैंने कंटेनर तो यूज़ किया नहीं था। Uh, we have this carousel. एक काम करता हूँ, सिर्फ और सिर्फ ये एक जो डिव है, ठीक है, फिलहाल अभी के लिए सिर्फ ये एक पार्ट को मैं कॉपी करूँगा, ठीक, इसके अंदर मैं पुट कर दूंगा। एंड I know यहाँ पे गड़बड़ हो रहा है, मुझे एक और डिव लगेगा, ठीक है। This is it. So control S save करता हूँ। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ तो भी फिर वही सेम प्रॉब्लम हो रहा है यहाँ पे, आ, जबकि नहीं होना चाहिए। Okay guys, here is the problem कि मैंने वो कंटेनर को क्लोज नहीं की थी। अब मेरा कैरोजल आइटम खत, अब दिस इज इट। अब देखना मैं अगर करता बूम गाइस, ये देखिए मुझे मेरा मिल गया, ठीक है। अब मुझे कुछ नहीं करना है, खाली ये जो मेरा पार्ट है, ठीक है, ये, आ, मैं आपको दिखाऊं, ये जो लाइन है इसको कॉपी करूंगा कम्प्लीटली, ये मेरा कंटेनर तक है। दिस इज इट। तो ये जो मेरा रो वाला जो पार्ट है कंप्लीट, ये रो वाली पार्ट यहाँ से लेके यहाँ, इसको मैं पेस्ट कर रहा हूँ। सेम ये जो पार्ट है इसको मैं एक सेकेंड, मैंने गड़बड़ है, हाँ, अब मैं पेस्ट कर देता हूँ। दिस इज इट। तो first we have this, second we have this, third and boom guys, देखिए कितनी ज़्यादा ईजीली हमारा ये काम हो गया, ठीक है। सब परफेक्टली काम कर रहा है, परफेक्ट।
कितने ऑसम तरीके से आप देख सकते हो गाइस, ये मतलब मज़ा आ रहा है। अब हम चलते हैं हमारे इस वाले पोर्शन पे and let me tell you ये भी बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। It's again our card only. तो देखिए गाइस इसमें भी मैं अब ज़्यादा समय नहीं लूँगा, सिंपल है, ठीक है। आ, एक काम करता हूँ, जल्दी से हम टॉप पे चलते हैं। ये वाला जो पार्ट है इसको तो मैं कर लेता हूँ copy and I just realise कि सर्विस सेक्शन लिखा है मैंने यहाँ पे, ठीक। यहाँ पे हम चलते हैं एंड मैं यहाँ पे आप लोग को दिखाना चाहूँगा कि ये है हमारा expert, expert panels, expert panel section. Obviously मैं पेस्ट कर देता हूँ and then close. So guys again same है, वहाँ पे वी हैव टोटल, uh, चार ही, uh, वो है राइट, uh, कार्ड्स है। सो लेट्स गो विथ एक second, container, let's go with a row and then let's go with col 12, ठीक है। दिस इज इट, इतना ज़्यादा सिंपल। मैं जूम कर देता हूँ आप लोगों के लिए। ऑल राइट परफेक्ट, ठीक है। मैं यहाँ पे 12 लिख रहा हूँ एंड देन वी हैव, uh, मीडियम में 6 and then on extra I mean large devices पे वो कंप्लीट, uh, 4 स्पेस लेगा, ठीक है। यार दिस इज इट एंड ठीक इसके नीचे मैं चलता हूँ गाइस, मुझे सेंटर में चाहिए। सो दिस टाइम मैं डायरेक्टली आपको कोड लिख के दिखा रहा हूँ। डिस्प्ले फ्लेक्स सोचने की बात ही नहीं है, justify content centre and, uh, align item centre, this is it. अब इसके नीचे मैं चलूँगा, we need again the same card, copy कर दूंगा एंड देन पेस्ट। सो, uh, अब ये जो सोर्स है मेरे पास ऑलरेडी इसका इमेज है, forward slash we have, uh, one dot P N G. Alt पे गाइस आप कुछ भी लिख सकते हो, मैं नहीं लिखने वाला, ठीक है। अब मैं अगर इतना लिख के छोड़ देता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ एंड बूम गाइस, देखो विद इन अ सेकंड मेरा ये काम हो गया। एंड आई जस्ट रियलाइज कि बैकग्राउंड में मुझे ये नीचे एंड ये जो इमेज है अगेन ये मैंने PixCap से ली है, ठीक है। सबका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thapa20 20% एक्स्ट्रा डिस्काउंट के लिए जरूर यूज़ कीजिएगा, बट ये जो मैं यूज़ करूँ ये सब फ्री है, तो आपको मज़ा आ जाएगा, ठीक है। मैं एक काम करता हूँ, अ, मेरा ये जो पोर्शन है डेट इज़ ये जो बीजी कलर मैंने लिखा है, पहली बात तो ये मुझे नहीं चाहिए, तो इतना मैं अगर हटा दूँ, so now it's looking awesome. ये जो मेरा पार्ट है ये मुझे टेक्स्ट वाइट नहीं चाहिए, ऑब्वियसली यहाँ पे मुझे वो जो लिखा वो भी नहीं चाहिए। मुझे tips and tricks from our experts, ठीक है, from our experts, all right perfect. तो अब मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ, सो देखो कितनी ईजिली मेरा काम हो गया। बटन भी मुझे ये नहीं लगेगा, सो, uh, बहुत ईजिली मेरा काम हो गया है। अगर मैं यहाँ पे लेके चलता हूँ, so we have this part, ये, uh, एक लेफ्ट साइड में है, दूसरा राइट साइड में, ठीक है, लेफ्ट एंड देन राइट। आप समझ जाओ, इधर ग्रिड या फ्लेक्स आपको यूज़ करना पड़ेगा। कार्ड बॉडी के अंदर मैं चलता हूँ, here let's go with again display flex, ठीक है, डिस्प्ले फ्लेक्स में कर देता हूँ।
We have a justify content between, एक लेफ्ट में चला जाएगा एक राइट में आ जाएगा। एंड गाइस बाकी दोनों बहुत बच्चों वाला काम है, so copy and then paste. तो सिंपल एक पैराग्राफ लिए, उसके अंदर guys we have this simple सा कोड, ठीक है, आप देख सकते हो small text, again text small हो जाता है, टेक्स्ट को कर दिया मैंने grey. And then we have basically एक टैग है, I mean we have this font awesome का एक सिंपल सा पार्ट जो बुक पढ़ रहा है। एंड देन इतने टोटल लोगों ने पढ़ लिया व्यूज़। अगेन एक पैराग्राफ है, टेक्स्ट ग्रे स्मॉल कर दी एंड डेट मैंने आई डोंट नो वाई क्यों मैंने ये लिखा है, बट मैं यहाँ पे ये कर देता हूँ। So let's go over here and कुछ वो आपको इस तरीके से दिख रहा है। एक सेकेंड, वो साइड साइड बाई साइड क्यों नहीं हुआ? अराउंड हो गया, सॉरी अराउंड नहीं चाहिए हमें, यहाँ पे चाहिए होगा बिटवीन, ठीक है, बिटवीन, ठीक है। द मोमेंट आप बिटवीन करोगे तो वो परफेक्टली साइड बाय साइड। अभी ये जो कार्ड टाइटल तो मैंने लिख दी, बट इसके ऊपर और नीचे मुझे गैप लगेगा। So let's tackle that part. मैंने क्या किया यहाँ पे मार्जिन टॉप थ्री, हालांकि मैं चाहूँ तो डायरेक्टली यहाँ पे भी मैं चलूँगा, मेरे टेक्स्ट जो है uh, मैं यहाँ पे मार्जिन टॉप टू कर दूंगा एंड बॉटम मुझे दो चाहिए। एक second, sorry not two, bottom पे मुझे तीन चाहिए। टेक्स्ट आप देखो थोड़ा खुल के आपको मस्त सा ये दिखाई दे रहा है। मेरा ये जो बटन है गो समवेयर मुझे नहीं चाहिए, रीड मोर मुझे चाहिए, बटन प्राइमरी मुझे नहीं चाहिए, I will go with button dark, button dark, ठीक है। एंड और कुछ है यहाँ पे या ऑब्वियसली मुझे मैंने from left and right side से मुझे थोड़ा स्पेस चाहिए ताकि कूल लगे थोड़ा दिखने में। देखो कितनी ईजिली मेरा ये काम हो गया। इट जस्ट आप एक कार्ड टाइटल के बदले इसे आपको यहाँ पे लिखना होगा web development. What you have to write is simply this web development and ये कितनी ईजिली हमारा ये काम हो गया। देखो कितनी ज़्यादा ईजिली मेरा ये काम हो चुका है। गाइस मुझे बस एक दिखाई दे रहा है, दैट इज़ हमारा ये वाला जो पर्टिकुलर पोर्शन है एंड देन यहाँ पे ये जो है दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है क्योंकि टेक्स्ट ग्रे करके मैंने क्लासेस तो ऐड कर दी बट उसको अभी तक मैंने स्टाइल नहीं किया है, बट वो हम कर लेंगे। लेकिन ये जो बाकी के तीन है क्यों ना उसको मैं जल्दी से ऐड कर लूँ, है ना, आई थिंक ओवर हियर, जी हाँ। सो पेस्ट एंड एक और पोर्शन होगा ये वाला जिसको मैं कर देता हूँ पेस्ट, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ एक सेकेंड, सो एक दो तीन, स्पेस बहुत ज़्यादा है, लेकिन आ, ये क्या हो गया, अगर मैं दिखाता हूँ एक सेकेंड, तीन, ऑल राइट गाइस सॉरी मैंने एक मिस्टेक कर दी है and that is extra large three. मुझे अगर एक रो के अंदर चार डिव दिखाना तो तीन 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 करके दिखाना था ना, मुझे यहाँ पे भी थ्री लिखना पड़ेगा। तो अब देखो मुझे परफेक्टली मिल चुका है, बहुत ही ज़्यादा प्यारा एंड ऑसम लग रहा है ये, ठीक है। इसके बीच में अगर आपको गर्टर लगता है तो आप गर्टर यूज़ कीजिए, गर्टर फाइव में दे देता हूँ तो इनके बीच में थोड़ा स्पेस आ जाएगा। ये स्पेस अभी आपको पता नहीं चल रहा है, बट अगर आप इसको मोबाइल वर्जन में देखोगे तो ये स्पेस आपको बहुत परफेक्टली पता चलेगा, बहुत औसम तरीके से, है ना। ये देखो कितना प्यारा लग रहा है ये, ठीक है। सो गाइस ये पर्टिकुलर सेक्शन हो गया है। एंड, uh, मैं यहाँ पे आप लोग को दिखाता हूँ ग्रे करके, जो मेरा टेक्स्ट ग्रे था, कैरेजॉल इंडिकेटर्स नहीं, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, uh, ये जो भी था हमारा एक्सपर्ट पैनल, ठीक है। So we have expert panel, styling, मैं पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो, uh, we have this, uh, grey colour, right. So मैं यहाँ पे लिख देता हूँ simple, uh, we have a var hyphen B S and then I think it's a dark तो नहीं बोलूँगा मैं, uh, मेरे को देखना पड़ेगा ग्रे करके है क्या कुछ, ग्रे करके तो नहीं है। We have a primary colour paste, so both are like the same you know. So, uh, हो गया परफेक्ट। सी एंड ये कहीं ना कहीं <laughs> कुछ ज़्यादा ही धुंधला लग रहा है, but, uh, I think all right, ठीक है, क्योंकि फिर वो यहाँ पे भी चेंज कर रहा है। So, uh, let's go with this part only, क्योंकि मुझे इस पर इतना फोकस नहीं दिखाना है। सो, मैं एज इट इज़ इसको छोड़ देता हूँ, ठीक है। अब, uh, हम चलते हैं हमारे कॉन्टैक्ट वाले पार्ट पे and, uh, let me tell you it's super duper easy. Again ये जो पोर्शन है एंड ये कॉन्टैक्ट वाला, तो सबसे पहले तो मैं क्या कर लेता हूँ, ये जो मेरा पार्ट है इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ। एंड गाइस, uh, एक सेकेंड, अगर आपको लग रहा है कि कोड बहुत रिपीट हो रही है तो मैं बताना चाहूँगा दिस इज़ हाउ हम काम करते हैं बूटस्ट्रैप के साथ, तो आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है। एल्स हमें रिएक्ट नेक्स्ट के पास जाना पड़ेगा जहाँ पे लाइक कंपोनेंट हम बना के बहुत ईजिली टैकल कर सकते थे, ठीक है। बट जो भी हो इसके भी अपने मज़े हैं, <laughs> है ना। सो, uh, इस पर मैं चलता हूँ क्लोज या perfect. So we have a contact us common heading and obviously dark background में होगा। So we have a text white, ठीक है। कॉमन सेक्शन लिखा है मैंने, कॉमन सेक्शन भी लिखा है मैंने, कॉन्टैक्ट, uh, सेक्शन भी लिखा है। एंड देन मैंने लिख बोल दिया भाई मेरा बाय डिफ़ॉल्ट सबको टेक्स्ट वाइट ही कर दो, ठीक है, ताकि कोई टेंशन ही ना हो। यहाँ पे स्पेलिंग रॉन्ग है, बाय डिफ़ॉल्ट हमें बता देता है, जो कि बहुत औसम है। एंड एक चीज़ है, मुझे बीजी कलर लगेगा यहाँ पे, ठीक है। सो अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ तो कुछ मुझे अब इस तरीके से लग रहा है। एंड ऑब्वियस है कि मुझे अब ये वाला जो पर्टिकुलर पोर्शन है जो, आ, फिर से गायब हो गया, वो शेप बिल्डर जो था हमारा, shape builder I mean sorry divider, यहाँ पे आपको चलना होगा। दिस टाइम ये जो टॉप वाला पार्ट है ना वो मैं आपको दिखाना होगा, ये जो टॉप वाला पोर्शन है वो मैं आपको दिखाता हूँ। सो, यहाँ पे हम चलते हैं, कॉपी एच टी एम एल मैं करूँगा, ये जो सेक्शन है उसके अंदर हम चलते हैं, ठीक है। इसका, कॉपी सी एस एस में करूँगा मैं यहाँ पे एक सेकेंड स्टाइल पे मैं चलता हूँ, ठीक, एक सेकेंड स्टाइलिंग एंड इसको मैंने पेस्ट कर दिया, ठीक है। अब होगा ये कि मुझे मेरा जो कॉन्टैक्ट सेक्शन है उसको मुझे पोजीशन रिलेटिव देना ही पड़ेगा। मैं अगर डॉट लिख देता तो अभी तक मिल चुका होता मुझे, जी हाँ, इस तरीके से। And let's go with position and then relative. The moment ये मैं करता हूँ, कंट्रोल एस सेव करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ, बूम गाइस, सी ये देखिए मुझे मेरा ये इस तरीके का जो इफेक्ट है मुझे मिल गया। अभी बॉटम का नहीं मिल रहा क्योंकि वहाँ पे हमने कुछ कंटेंट जो है उसको ऐड नहीं किए, बट एटलीस्ट मुझे इतना मिल गया। सो, uh, मुझे इसके बीच ना स्पेस चाहिए, ठीक है। सो, मैं क्या करूँगा, स्टाइल पे चलूँगा, स्टाइल पे एंड uh, ठीक अगर आप ध्यान से देखोगे, सो, मैंने बोला कॉन्टैक्ट सेक्शन के अंदर जो कॉमन टाइटल है, आई I mean mean, ये जो मेरा कॉमन टाइटल है उसको मैंने स्पेस दे दी, तो नाउ मुझे इतना ज़्यादा स्पेस यहाँ पे मिल गया। एंड कहीं ना कहीं I like I am like कि ये बहुत ही ज़्यादा है ये, लेट्स गो विथ सिक्स, क्योंकि हम मोस्टली सिक्स के साथ खेल रहे हैं। Perfect, not looking awesome. So मुझे फॉर्म लगेगा अब यहाँ पे, so let's go with form, ठीक है। सो ये जो पार्ट है इसको मैं कर लेता हूँ कॉपी, देखना ही नहीं, सिंपली कॉपी एंड मैं यहाँ पे चलता हूँ, ठीक है। Let's go with container, container के पास चलते पहले एंड मैं सिंपली पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से अगर मैं पेस्ट करता हूँ, आप देखो कि मेरा कॉन्टैक्ट फॉर्म बहुत ही ज़्यादा बड़ा मुझे दिख रहा है, इतना बड़ा मुझे नहीं चाहिए। सो हम क्या करेंगे, मैं आ, इसको एक क्लास देना चाहूँगा फॉर्म सेक्शन, ठीक है। एंड ऑब्वियसली मुझे फ़िलहाल इतना ही देता हूँ एंड स्पेलिंग को हमें सही करना है। तो अब मैं कैसे टारगेट करूँगा बोलने से, मेरा ये जो कॉन्टैक्ट सेक्शन है उसके अंदर मेरा ये जो फॉर्म सेक्शन है उसको कॉपी एंड देन पेस्ट. मैंने बोला मेरे को सिर्फ फिफ्टी परसेंट विड्थ चाहिए, तो मुझे फिफ्टी परसेंट मिला। मैं बोलूँगा मुझे सेंटर में चाहिए, ठीक है। सो सेंटर में अगर आपको चाहिए होगा तो we have this M X auto करके बाय डिफ़ॉल्ट आता है, तो इतना लिख दोगे ये आपका सेंटर में आ गया। सो मुझे पासवर्ड की तो नीड नहीं है, है ना। सो मैं ये जो पासवर्ड है एंड ना ही चेक बॉक्स, उसकी मुझे नीड नहीं है, इसको कॉपी करूँगा मैं यहाँ पे। बेसिकली मुझे इसकी भी नीड नहीं है अगर मैं आपको सच बोलूँ तो। मुझे यहाँ पे लगेगा, अब मैं बताता हूँ, ठीक है। लेट्स गो ओवर हियर, एक सेकेंड, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इनपुट ग्रुप। इनपुट ग्रुप पे हम चलते तो कुछ वो आपको ऐसा दिखता है, ठीक है। हाँ, या ओवरव्यू पे हम गए क्या अभी तक? ओवरव्यू पे एक ये है, ऑल राइट, ओवरव्यू पे तो इतना ही है। फॉर्म कंट्रोल पे चलते हैं, ऑल राइट। मुझे ये तो लगेगा, ऑब्वियस है, मुझे ये ईमेल एंड देन मुझे ये दोनों लगने वाले हैं, तो <laughs> इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, इसको भी मैं हटा दूंगा, पेस्ट। तो अब आप देखना कि मैंने एटलीस्ट ये दो मुझे मिल चुका है इस तरीके से। अब इसके साथ खेल सकते हो, ठीक है। आ, मैं यहाँ पे चलता हूँ, साइजिंग की मुझे नीड नहीं है, पासवर्ड की मुझे नीड नहीं है, पासवर्ड इतना होना चाहिए फिलहाल, इसकी भी मुझे नीड नहीं। Disabled, read only, password confirm, ऑलराइट गाइस, तो मुझे तो नहीं मिल रहा है, तो हम एक काम कर सकते हैं, मैं एक काम करता हूँ कि ये जो पार्ट है, आई जस्ट रियलाइज कि फॉर्म को डिस्टर्ब नहीं करते हैं, एक डिव ले लेता हूँ मैं यहाँ पे, यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ और ये वाला जो डिव है उसको मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। दिस इज इट, अब कोई प्रॉब्लम नहीं है। फर्स्ट एज इट इज़ रहेगा। ये जो पोर्शन इसको मैं कॉपी करूँगा, ऑब्वियस है ना मुझे एक में दो चाहिए, कहने का मतलब ये है मुझे लेफ्ट एंड राइट इस तरीके से चाहिए। तो हम क्या ही करेंगे, देखो तो सबसे पहले तो ये लोग मार्जिन बॉटम थ्री ये रखते ही रखते हैं, वहाँ पे मैं चलता हूँ। Then we need to go with row, आपको लिखना ही पड़ेगा। मुझे दोनों साइड बाय साइड चाहिए, सो कॉल लार्ज सिक्स, ठीक है। एंड यहाँ पे ये वाला जो लेबल एंड देन इनपुट है इसको copy and then paste. So alt J alt J example form user, ठीक है, user first F I R S T first and then name, ठीक है, ये मैं कर देता हूँ। आईडी एंड फॉर्म होना ज़रूरी है, ईमेल नहीं चाहिए, आ, मैं लिख देता हूँ फर्स्ट नेम, एक सेकेंड, ये एड्रेस की मुझे नीड नहीं है। एंड देन ऑब्वियसली ये हो जाएगा आपका टेक्स्ट, ठीक है। प्लेस होल्डर में फर्स्ट नेम आप लिख दीजिए, फर्स्ट नेम। एंड मोस्टली कोशिश करो कि लाइक सिंपल वाला, हाँ, सिर्फ फर्स्ट टाइम कैपिटल हो। एंड वापस इसी को ही मैं कॉपी करूँगा, paste, like instead of first I will go with last, ठीक है। Over here also like alt J alt J, first के बदले मैं कर दूंगा लास्ट, बाकी सब कुछ सेम है। एंड यहाँ पे मुझे लगने वाला है लास्ट, इतना मैं कर दूंगा। एंड ऑब्वियसली मेरा जो होगा लाइक ऑन, uh, मैं बोल देता हूँ यहाँ पे कि मेरे नॉर्मल पे मुझे ये बारह लगेगा, like on mobile I need complete space दोनों के बीच में, सो बारह। सो गाइस कंट्रोल एस सेव कर लेता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ, ये देखो कितनी ईजिली मैंने खुद से इसको क्रिएट कर ली। एंड uh, ये जो है एंड ये जो है बोथ आर सेम, ठीक है। सो अब ये वाला जो पार्ट है ये मुझे लगने वाला है। And let me tell you guys, ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। Like we have this footer, footer में ये जो पोर्शन आपको दिख रहा है ये टोटल तीन है, एक दो तीन। तीन कैसे करना है, ऑब्वियसली सेम वही है, ठीक है। सो मैं एक काम करता हूँ, मैं आप लोगों का टाइम वेस्ट नहीं करना चाहूँगा, डेट्स वाई मेरा ये जो फुटर वाला कोड है ये बहुत सिंपल है, इजी है। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ, ठीक है। So footer code, footer section लिख देता हूँ start, and we have again a footer section ends, पेस्ट, क्योंकि गाइस बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। लाइक आई होप अभी तक तो आपको पता चल ही गया होगा, ठीक है। एक सेकेंड मैंने आ, जी हाँ, तो अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ तो आपको कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। हमें इसको स्टाइलिंग जरूर करना है, बट मैं आपको बताता हूँ। देखो मैंने फुटर ली, main footer section, we have a div contact details, container again row, ठीक है, गटर जीरो रख दी मैंने दिस टाइम ताकि सब चिपक जाए। फाइनली आपको पता चल गया। Then we have this one पहला डिव जिसके अंदर लार्ज चार रखा है, बेसिकली हमेशा वो चार ही हमें मिलेगा, एल्स उसके नीचे एक के नीचे एक आ जाएगा। Then we have this div contact div बोल के, ठीक है, कुछ नहीं किया, लाइक ये जो पोर्शन है display flex, flex column, justify content, center, align item center, एक के नीचे एक पाने के लिए सिंपल, एक के नीचे एक रखने के लिए वर्टिकली सेंटर में एंड हॉरिजॉन्टली सेंटर में। सो उसके अंदर मैंने इमेज रख दिया simple. And then we have one text, text है, आप टेंशन मत लो, ठीक है। एंड आई गेस, uh, मैंने, uh, मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ, सो मेरा जो मेन फुटर है, ठीक है, उसका बैकग्राउंड कलर को मैं चेंज करना चाहूँगा। So let's go with B G colour, let's see क्या होता है। लाइक कुछ इस तरीके से दिख रहा है जो कि सही है या नहीं। नहीं गाइस ये सही नहीं है, बट, uh, कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है कि ये ज़्यादा बेटर लगा। <laughs> बट आई थिंक हम थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं क्योंकि इन दोनों के बीच में ये डिफरेंट है। एक्सचेंज कर देते हैं। लेट्स ट्राई कि ये वाला जो पोर्शन है मैं यहाँ पे ऐड करना चाहूँगा, एंड यहाँ पे मुझे ये गैप क्यों मिल रहा है मुझे वो देखना है। यहाँ पे मैं चलता हूँ, ठीक है, ये जो एक, एक सेकेंड, कॉमन सेक्शन को मैंने पैडिंग दे रखी है सिर्फ बॉटम पे, ओके फाइन, बट ये वाला क्या कर रहा है यहाँ पे, और भी कुछ हो रहा है गाइस यहाँ पे, सिर्फ उससे काम नहीं हो रहा है। ये मार्जिन बॉटम फाइव, ओके ये देखो मार्जिन बॉटम फाइव, और ये मार्जिन बॉटम का है, मार्जिन, सेक्शन पे ही है मार्जिन बॉटम फाइव, ठीक है। सो हमारे सेक्शन पे ही margin bottom five, this part, इसकी मुझे नीड नहीं है, तो नाउ इट्स परफेक्ट। अब इसको मैं डिफरेंट कलर देना चाहूँगा, ठीक है। सो बैकग्राउंड कलर तो मैं हटा रहा हूँ, इसकी मुझे नीड नहीं है, है ना। तो और मैंने पैडिंग दी है, देखो top right and then bottom side में मैंने चार एम की पैडिंग दे दी। And I just realise we have a contact div, उसको अब मैं ये कलर दे रहा हूँ। आ, मुझे सॉरी ये कलर नहीं लगेगा, मुझे वहाँ पे आ, जो कलर लगने वाला है वो ये कलर है एक्चुअल में। सो, फ़िलहाल बस इसके लिए मैं ये कलर यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है गाइस, ये वाली कलर। कॉन्टैक्ट डिव कौन है मेरा, ये वाला डिव, देखो ना मेरा मेन जो डिव है, We have our contact div, ये देखो कॉन्टैक्ट डिव, ये देखो कॉन्टैक्ट डिव, ठीक है। तो बेसिकली वो जो तीन डिव थे वही और कोई नहीं है ये। तो अब देखो गाइस आपको कुछ ऐसा लग रहा है एंड आई नो ये बहुत ही ज़्यादा बड़े लग रहे हैं क्योंकि इसको मैंने टारगेट नहीं किया है। तो uh, मैं अब इसको सेट करता हूँ, ठीक है। And let me tell you जो मेरा आइकन का डिव है, here we have our icon का डिव, मुझे कुछ नहीं करना, खाली उसको पेस्ट, मैंने बोला विड्थ एंड हाइट मुझे ये कर दो, मैंने विड्थ एंड हाइट पाँच पाँच रैम दे दी। अब आप देखो कितनी ईजिली ये मेरा काम हो गया, देखो। And now I think it's looking much better than this one. इसमें थोड़ा सा अजीब सा लग रहा है बट यहाँ पे मुझे ये थोड़ा ज़्यादा बेटर खुल के दिखाई दे रहा है, ठीक है। कितनी ईजिली मेरा ये काम हो गया गाइस, इसमें कोई बड़ी बात नहीं थी। लाइक अगेन एक दो तीन चार, टोटल चार मुझे रो आई मीन कॉलम चाहिए, तो किस तरीके से बोलने से चार चार चार, ठीक है। एंड आई जस्ट बिलीव कि मैंने स्पैन टैग यहाँ पे यूज़ किया हुआ है। एंड गाइस ये बॉटम पे जो Thapa Technical है वो पिंक कलर में आना चाहिए जहाँ तक मुझे याद है, जी हाँ। तो आई थिंक मुझे याद है मैंने यहाँ पे बीजी थीम है ना, कंट्रोल थीम करके कुछ तो भी था, टी एच ई एम, ये देखो बीजी थीम। आई होप अब आपको पता चल जाएगा क्यों मैं ये यूज़ कर रहा हूँ। मैंने बैकग्राउंड कलर को नन कर दी एंड ये कलर मैंने ऐड कर दी। अब आपको पता चला जो स्टार्टिंग में मैंने दिखाया था उसके पीछे का रीज़न ये था। मैं यहाँ पे चाहूँ तो फॉन्ट का जो वेट है बोल्ड कर सकता हूँ ताकि थोड़ा पावरफुल दिखाई दे, ऑसम परफेक्ट। तो ये मेरा काम हो गया है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, बहुत ज़्यादा सिंपल था ये। एंड ये वाला जो पर्टिकुलर सेक्शन है ये तो मैं आपको दिखाता हूँ। वो यहाँ पे इनपुट ग्रुप पे अगर आप जाओगे तो ये देखो ये वाला जो सेकंड है ये एग्जाम्पल डॉट कॉम, उसको मैंने कॉपी पेस्ट की है एंड इंस्टेड ऑफ ये जो एग्जाम्पल मैंने सब्सक्राइब लिख दिया, सिंपल, ठीक है। So guys this is it. लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो मैं आपको ज़रूर दिखाना चाहूँगा, जैसे यहाँ पे एक पेज नहीं है, आई जस्ट रियलाइज़ कि वहाँ पे मैंने एक पेज अभी तक ऐड नहीं की, डैट इज़ अगर मैं टॉप पे लेके चलता हूँ, सो होम अबाउट होम, एक सेकेंड, होम है हमारे पास, we have a home but वो जो होम है वो काम नहीं कर रहा है, तो मैं यहाँ पे टेक्स्ट वाइट लिख दूंगा, सिंपल है ना। तो ये मेरा काम हो गया, ये देखो परफेक्ट। अब मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ, इंस्पेक्ट करता हूँ, ठीक है, मैं यहाँ पे, तो ये देखो कि ये वाला जो मेरा पर्टिकुलर पोर्शन है मेरा, आ, देखो यहाँ पे ये तो काम करेगा बट ये मुझे दिख नहीं रहा है। तो आ, ये जो पोर्शन है नैब बार टॉगलर आइकन, इसको मैं कॉपी करूँगा, मैं यहाँ पे चलता हूँ, इसका जो बॉर्डर का जो कलर होगा मैं वही लाइक वेयर मेन कलर, ठीक है, हम्म, यहाँ पे है ये पर्टिकुलर पोर्शन, इसको अगर कलर मैं ये दे दूँ तो कुछ होता है। वी हैव दिस बॉर्डर, नैप बार टॉगलर, सॉरी ये तो नैप बार टॉगलर है आपका, आइकन नहीं है। आइकन भी है but we have first. And हाँ, एक चीज़ मैंने नोटिस की कि मीडिया क्वेरी तो लिखा ही नहीं है मैंने, ऐसे ही कर रहा हूँ मैं भी फिर। मीडिया स्क्रीन <laughs> है ना, एंड मैक्स विड्थ तो आ, मुझे मालूम है कि वो 998 पिक्सल में आने वाला है, ठीक है। तो आ, मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। ये कोड को मुझे एक्चुअल में ना यहाँ पे लिखना था एंड ये वाला जो कोड है वो इसके अंदर ही आएगा, बट इसका जो कलर है वो मैं चेंज करूँगा, लाइक सेम यही कलर, वैसे तो कलर तो यही है उसका भी, ठीक है। कॉपी एंड देन पेस्ट। तो अब अगर मैं चलता हूँ ऐसा दिख रहा है, ठीक है। मुझे बैकग्राउंड कलर भी लगेगा यहाँ पे, बैकग्राउंड कलर भी सेम पेस्ट। तो देखो कुछ वो ऐसा हो गया, ये देखो, ठीक है। अब ये जो पोर्शन है that is my H one वाला पार्ट, बहुत अजीब सा दिख रहा है ये, मुझे इसको कम करना पड़ेगा। तो गाइस एच वन पे मैं चलूँगा, इसका जो फॉन्ट का साइज़ होगा लेट्स गो विद 2.4 रैम सिंपल, ठीक है। एंड uh, सिर्फ इतना ही नहीं, मेरा जो भी uh, ये सेक्शन होगा उसके अंदर जो मेरे कॉमन सेक्शन थे जितने भी, सॉरी कॉमन हेडिंग, जितने भी कॉमन हेडिंग थे उनका भी जो फॉन्ट साइज़ होगा वो मैं 2 रैम कर दूंगा, ठीक है, जो मेन मेन हेडिंग हमारे थे। एंड ऑब्वियसली जो भी मेरे सेक्शन है जहाँ मैंने वो पैरा विड्थ अगर लिखा होगा तो भी उसका जो विड्थ है मैं ऑटो कर दूंगा। एंड ये कौन सा सेक्शन है, हीरो सेक्शन। जी हाँ, इतना भी अगर मैं करता हूँ तो आप देख सकते हो कि कुछ आपको ऐसा दिख रहा है, ठीक है। हाँ, अजीब सा लग रहा है, मुझे इनकी हाइट चाहिए, ठीक है, मुझे हाइट थोड़ा बढ़ाना है यहाँ पे। एंड इसकी जो हाइट होगी हंड्रेड वी एच या तो एट्टी वी एच पे हम चल सकते हैं। तो कुछ आपको ऐसा दिखाई दे रहा है जो कि बहुत औसम है। एंड गाइस ये जो इमेज है ये भी बहुत ही ज़्यादा बड़ा दिखाई दे रहा है। आ, ये क्या हो रखा है यहाँ पे, कंट्रोल एस सेव करता हूँ, ठीक है। मैं इसके ऊपर चलूँगा, मीडिया स्क्रीन, ठीक है, and max width of let's say one two double zero pixel, ठीक है। आ, मैं चलता हूँ, वी हैव वीडियो करके कुछ है, हीरो वीडियो सेक्शन परफेक्ट। इसकी जो विड्थ होगी आ, मैं करना चाहूँगा ट्वेंटी रैम एंड uh, जो बॉर्डर रेडियस था पहले उतना ज़्यादा उसको थोड़ा सा मैं कम कर दूँगा, बॉर्डर रेडियस को वन रैम कर दूंगा मैं। अब आप देखो मेरा इमेज कम हो गया। अब मुझे करना ये है कि मुझे मेरा ये जो इमेज है मुझे टॉप पे चाहिए जब मैं मोबाइल पे होऊंगा, राइट, एंड uh, जब मैं डेस्कटॉप पे होऊंगा तब वो मुझे राइट में चाहिए। फिलहाल अभी ये टॉप पे है, ये बॉटम पे, अभी मोबाइल पे उल्टा, मुझे ये टॉप पे चाहिए एंड ये मुझे बॉटम पे चाहिए। तो उसके लिए गाइस हम बहुत ईजीली टैकल कर सकते हैं, ठीक है। कैसे बोलने से मैं आपको बताता हूँ। लाइक यहाँ पे मुझे चलना होगा, ये देखो ये जो पर्टिकुलर मेरा सेक्शन है ये all right, this is my div, right. मैं यहाँ पे चलता हूँ, देखो ऑर्डर करके हमारे पास क्लास होता है, ऑर्डर मैं लिख दूंगा one, sorry order large one, but the moment वो मीडियम या उससे नीचे होगा ज़ीरो, ठीक है। ज़ीरो मतलब सबसे, सॉरी उल्टा लिख दिया मैंने, मुझे लार्ज में ज़ीरो चाहिए, जैसे मीडियम पे जाएगा वन, ठीक है। अब इसी को ही मैं कॉपी करता हूँ, ठीक, इसका अपोजिट मुझे यहाँ पे करना है। मैं बोलूँगा कि ठीक है लार्ज में तो वो वन मतलब राइट साइड में रहेगा, बट जैसे मोबाइल में आएगा जीरो प्रायोरिटी उसको हम दे देंगे, मतलब टॉप पे वो मुझे दिखेगा। अभी तो ऐसा है, इंस्पेक्ट करते ही आ, एक सेकेंड, ये टॉप पे आ जाना चाहिए था, हमें आया नहीं है टॉप पे। मैं थोड़ा सा इस इधर चलना चाहूँगा। So large one medium, okay I मैं समझ गया, मुझे यहाँ पे मीडियम लिखने की नीड नहीं है, मुझे डायरेक्ट जीरो लिखना पड़ेगा क्योंकि फिर वो मीडियम के नीचे नहीं जाएगा, ठीक है। सो uh, समझ, ये अपने आप समझ जाएगा, बाय डिफ़ॉल्ट वो वन पे रहेगा, लार्ज के ऊपर आते ही वो जीरो पे चला जाएगा एंड बूम गाइस मेरा काम हो गया, ठीक है। अभी मुझे आ, ये जो पर्टिकुलर मेरा कंप्लीट सेक्शन है मुझे उसको सेंटर पे रखना है। So that's the reason why मैं अब यहाँ पे वो क्लास ऐड करूँगा, like text centre, right centre, but the moment मैं लार्ज डिवाइस पे पहुँचूँगा मुझे वो स्टार्ट चाहिए, सिंपल इस तरीके से इतना मैं कर दूंगा एंड बूम गाइस ही मेरा काम हो गया। मुझे ऑब्वियस है कि मुझे गैप चाहिए ऊपर थोड़ा सा, तो मैं बोल दूंगा ठीक है मुझे लाइक जब मैं मार्जिन बॉटम मार्जिन टॉप मुझे लगेगा तीन, बट मैं अगर मार्जिन टॉप लार्ज में हूँ तो मुझे लगेगा जीरो, इस तरीके से। मैं अगर यहाँ चलता हूँ तो ये देखो मुझे गैप आ रहा है बहुत औसम तरीके से, but I will go with five ताकि थोड़ा ज़्यादा स्पेस एंड अच्छा दिखे वो। सी नाउ इट्स लुकिंग कितना प्यारा एंड स्वीट। ये देखो कितनी ईजिली मैंने हमारे इसको टैकल कर लिया। ये part it's already like responsive, मैं अगर होवर करता हूँ, ठीक है, इसका कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये जो पार्ट है इसमें मुझे ये जो पर्टिकुलर सेक्शन है, ये क्या है, टेक्स्ट वाइट, आई थिंक इसको मैंने एच टू को भी मुझे थोड़ा सेटल करना पड़ेगा। एच टू जो है मैं क्या करता हूँ, स्टाइल पे चलता हूँ गाइस, ठीक है। यहाँ पे मैं क्या करता हूँ अब एच टू जो है उसका जो फॉन्ट साइज होगा मैं लाइक वन पॉइंट एट रैम तो बहुत वो हो जाएगा, but I think let's see guys इनके बीच में ना लाइन हाइट बहुत ही ज़्यादा है, हद से ज़्यादा लाइन हाइट है। सो लाइन हाइट को मैं वैसे तो वन पॉइंट फाइव बोलता है, but let's go with one point seven. यहाँ पे चिपक के आ रहे हैं ये दोनों, let's go with two. So guys ये आपको ना खेलना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कि कौन किसके साथ आ, बैठ रहा है अच्छे से।
एक I think this one is looking good, right. मुझे ये देखना है कि uh, यहाँ पे मैं चल रहा हूँ टू के बदले let's go with four, I think four is fine. And मुझे ये देखना है कि भाई ये यहाँ पे ओके, क्योंकि कुछ कर नहीं सकते यहाँ पे, ठीक है। एंड आई थिंक ये हम अगर ऐसे भी छोड़ेंगे तो भी बेटर लग रहा है मुझे। कहीं ना कहीं ये जो मेरा इमेज है इसको भी <laughs> गाइस अगर मैं टेक्स्ट अलाइन सेंटर कर दूंगा तो मेरा काम हो जाएगा। देखो ठीक है, टेक्स्ट अलाइन सेंटर मुझे लिखना पड़ेगा। सो ऑलरेडी मैं अगर आपको लेके चलूँ, सो आई गेस मुझे यहाँ पे मैंने जो आपको अभी दिखाया code that is 2.4, right. And इतना अगर मैं लिख रहा हूँ, एंड ये जो मेरा पर्टिकुलर सेक्शन है इमेज सेक्शन, लेकिन किसका, ये है मेरा मोर इन्फो सेक्शन का image section. So we have more info section का इमेज सेक्शन। मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ का जो इमेज सेक्शन है, मुझे एक्चुअली इमेज सेक्शन ही चाहिए, खाली इमेज नहीं चाहिए। एंड मैं यहाँ पे इसको सिंपली टेक्स्ट अलाइन सेंटर कर दूंगा। तो अब एक बार रिफ्रेश करना, ये देखना है क्या ये हुआ क्या। All right, perfect, now it's looking awesome. बस एक चीज़ है, ये जो पोर्शन है, जी हाँ सही है, परफेक्ट, नो प्रॉब्लम। तो ये भी मेरा काम हो गया, ये ऑलरेडी हो रखा है। इनके बीच में गाइस देखो स्पेस ही नहीं है, इनके बीच में स्पेस ही नहीं है। एंड ये तो कुछ ज़्यादा ऊपर आ गया। मैं यहाँ पे हम चलते हैं common section, I think this is the part, ठीक है। Tips and tricks, we have our testimonial over here. तो यहाँ पे अब आप देखो कि मैंने रो तो लिख दी लेकिन गटर नहीं लिखा मैं था मैंने। सो मैं लिख देता हूँ गटर फाइव, तो ये लिख दूंगा। ये देखो मुझे गटर फाइव का स्पेसिंग यहाँ पे मिल रहा है। अब दूसरे पे नहीं मिलेगा क्योंकि मैंने वहाँ पे नहीं किया, खाली एक रो पे किया। बट आई होप आपको पता चल गया। ऑल राइट, ये भी प्रॉब्लम है। ये जो पोर्शन है ये आ, इसको अगर मैं ज़ीरो कर दूँ तो वहाँ जाता है। अगर मैं एक सेकेंड, तो आप देख सकते हो गाइस, आई होप आप लोग को दिख रहा होगा। तो सिंपल है, कैरेजॉल का जो इंडिकेटर है, इंडिकेटर, उसके साथ अब आपको खेलना पड़ेगा, ठीक है। आई होप अभी तक तो आपको पता चल गया होगा। बॉटम में माइनस एट कर दूंगा, रिफ्रेश, तो ये मेरा काम हो गया। ये ऑलरेडी सेट है एंड ये सब तो ऑलरेडी सेट था ही। सो गाइस यार दिस इज़ इट, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। अभी आपको थोड़ा सा और इसको सेट करना पड़ेगा, लाइक फॉर लेट्स से मैं आपको ब्रेक पॉइंट्स तो दिखाना भूल गया यहाँ पे। We have a break points, ये देखो एक्स्ट्रा लार्ज है, ठीक है। We have a small, then we have this medium. By default वो आपका, ठीक है, कॉल लिखने से काम चल जाता है, हम स्मॉल ही समझ रहे हैं उसको। We have this medium, large, extra large and then extra extra large. तो मोस्टली मैंने लार्ज को टारगेट किया है, मीडियम को, एंड जहाँ जहाँ मैंने सी ओ एल लिखा है वहाँ पे आप सिर्फ एस एम भी लिख सकते हो, लेकिन मैं सिर्फ कॉल लिख रहा हूँ, ठीक है। या तो आप कह लीजिए लेस देन 576 आप मान सकते हो, बट वंस अगर मैं मीडियम को टारगेट कर दूँ तो उसके नीचे का बाय डिफॉल्ट वो टारगेट हो जाता है।
आई मीन समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूँ, बाय डिफॉल्ट वो टारगेट हो जाएगा। सो मैं डायरेक्ट कॉल पे ही लिख के, ये देखो X extra small, small, medium, large, extra large, extra extra large. As per rule guys ये जो भी कोड मैंने लिखा है इट इज़ 110% करेक्ट। बस मैं इतना कहना चाहूँगा, मैंने जैसे कॉल ये लिख दिया, ठीक है, यहाँ पे वी हैव स्मॉल, अगर मैं आपको दिखाऊँ यहाँ पे लाइक एक सेकेंड, एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा स्मॉल भी है, we have this extra small. मैंने बस कॉल लिख के छोड़ दिया, मैंने बोला भाई ठीक है लार्ज तक जो होगा, लार्ज के ऊपर तो चार, उसके नीचे सब बारह मुझे चाहिए, चाहे वो मीडियम हो, स्मॉल हो, एक्स्ट्रा स्मॉल हो। तो मैं इस तरीके से इसको टारगेट कर रहा था, ठीक है। And, uh, this is how guys हमारा ये जो website है, इतना ऑसम website हमने क्रिएट की विदाउट यूजिंग जावास्क्रिप्ट। ये फॉर्म में गाइस मैंने रिक्वायर्ड कीवर्ड यूज़ नहीं किया है, तो ऑल राइट आई थिंक मैंने की है, डेट्स वाई मुझे वो इस तरीके, एक सेकंड सॉरी नहीं किया है मैंने, वो तो दूसरा था। मैंने यहाँ पे रिक्वायर्ड कीवर्ड यूज़ नहीं किया तो बाय डिफ़ॉल्ट सबमिट हो जाएगा। तो उसके लिए बस आपको क्या करना होगा, फॉर्म पे आपको आना है, ठीक है, फॉर्म पे आपको आना पड़ेगा एंड थोड़ा सा बॉटम पे हम चलते हैं, चाहे तो डायरेक्टली आप कॉन्टैक्ट पे जा सकते हो ऐसे करके, कॉन्टैक्ट इस तरीके से, है ना, कॉन्टैक्ट परफेक्ट, ये देखो यहाँ पे। एंड, uh, बस ये जो, uh, क्लास है ना, इन बीच एक, uh, एट्रीब्यूट है जिसका नाम है रिक्वायर्ड। द मोमेंट आप रिक्वायर्ड लिख दोगे, अब अगर आप सबमिट करोगे तो ये देखो आपको इस तरीके से पूछता है, तो ये लिखना ज़रूरी है। एंड फॉर्म को हम फ्री में कैसे, अ, कॉन्टैक्ट डिटेल्स ऐड कर सकते हैं जिससे मैं डेटा फिल करूँ, मेरे ईमेल पे मैसेज आ जाए। तो गाइस लिंक टॉप पे देख सकते हो, जरूर चेकआउट कीजिएगा। सो गाइस सबसे एक चीज़ रह गया, डेट इज़ कॉन्टैक्ट अस का पेज। मैं दिखाता हूँ आपको कॉन्टैक्ट अस का पेज, ठीक है। एंड हाँ, उससे पहले मैं दिखा देता हूँ सर्विसेज वाला। अगर आपको याद हो मैंने यहाँ पे कुछ तो एक, अ, ऑनलाइन करके लिखा था, ठीक है, ऑनलाइन सेक्शन, जी हाँ गाइस देखो, तो इतना मैंने लिख दी एंड सर्विसेज की स्पेलिंग भी रॉन्ग है, ठीक है। तो कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ सर्विस, तो कंट्रोल एस सेव कीजिए, मैं यहाँ पे लेके चलता हूँ सर्विस पे, मैं क्लिक करूँगा, बूम गाइस देखो कितनी इजीली आ गई। तो बेसिकली सेक्शन पे मैंने आईडी ऐड किया था जिसका नाम था ऑनलाइन सेक्शन, ठीक है। तो अब इसको मैं फॉरवर्ड स्लैश कर रहा हूँ एंड देन मैं contact dot H T M L लिख देता हूँ। ये देखो ये पेज अभी तक है नहीं, तो क्रिएट अ फाइल कॉन्टैक्ट, देखो गाइस कितनी इजीली ये बन गया। मैं यहाँ पे चलता हूँ, so we have this contact वाला पेज। तो मैं क्या करूँगा <laughs> ये जो मेरा हीरो सेक्शन से पहले का जो भी कोड है कंप्लीट कॉपी यहाँ पे पेस्ट, ठीक है। एंड देन, आ, ये जो मेरा कॉन्टैक्ट वाला जो पार्ट है, कॉन्टैक्ट वाला कंप्लीट कॉपी कर रहा हूँ मैं, ऑल राइट इस तरीके से, एंड देन यहाँ पे चल के मैं कर दूंगा पेस्ट। सो गाइस अगर हम रिएक्ट पे कर रहे होते तो कंपोनेंट की मदद से बहुत इजीली हो जाता है ये, but, uh, it's fine. Control S save कर रहा हूँ। सो अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ कंट्रोल एस सेव, ठीक है, सो, ठीक है, टॉप पे चलता हूँ। अब कॉन्टैक्ट पे क्लिक करूँगा, ये देखो गाइस कितनी ईजिली मुझे मेरा ये जो कोड है वो मिल गया। सो गाइस देखो कितनी ईजिली हमें ऐसे मिल गया, बट ये वाला जो पार्ट है ये मुझे अगेन ये नहीं चाहिए। सो, मैं चलता हूँ मेरे सेव डिवाइडर पे, इंस्टेड ऑफ टॉप मैं बॉटम कर दूंगा, इसको करूँगा कॉपी, कॉपी एच टी एम एल, ठीक है। सो कॉन्टैक्ट वाले पे copy H T M L, right. So हम यहाँ पे चलते हैं, ठीक ये जो सेक्शन के ठीक नीचे पेस्ट, एंड ये जो ऊपर पे मैंने किया था उसको मैं हटा रहा हूँ। कंट्रोल एस सेव कीजिएगा। इस एक और चीज़ है कि आप डायरेक्टली यहाँ पे टॉप पे भी इसको रन कर सकते थे। द मोमेंट आप ऐसा करते हो, ये देखिएगा इसे कितना ज़्यादा ऑसम हमें लग रहा है, ठीक है। तो कुछ वो इस तरीके से अब आपको दिखाई दे रहा है। एंड ऑब्वियसली यहाँ पे ये जो पार्ट है भाई इतना बड़ा क्यों है, एक काम करते हैं मैं इंस्पेक्ट कर लेता हूँ एक सेकेंड। कॉमन सेक्शन में ये जो पार्ट है इसकी मुझे नीड नहीं है। ये जो पर्टिकुलर सेक्शन है आ, इसका कलर क्यों ऐसा है भाई, क्योंकि मुझे लिटरली ये वाला जो पोर्शन है वो नहीं चाहिए था। तो गाइस एक काम कर लेते हैं कि ये इसका जो सी एस एस इसको भी कॉपी कर लेता हूँ। एंड ये तो है ही, मैं यहीं पर ही स्टाइल पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। मुझे ये देखना है कि अगर मैं यहाँ पे हूँ, एक सेकेंड, ओके ओवर हियर, इसको मैं एक बार रिफ्रेश करता हूँ। Awesome, see so now it's done, मेरा ये काम हो गया है। बस मैंने एज इट इज़ इसको रख दिया इस तरीके से, ठीक है। जस्ट हमने सी एस एस कॉपी पेस्ट कर दी, मेरा काम हो गया ये। And here we have our, मैं दिखाऊँ अगर तो गाइस ये एक्चुअल में लाइव सर्वर ना हो तो उसके कारण ऐसा हो रहा है, मुझे बट वहाँ नहीं करना है। एंड ये हो गया है। And we have our contact, we have our services. So this is it guys. ये था ना कितना ज़्यादा औसम, मैंने आपको इसको फ्रॉम स्टार्ट टू एंड सब कुछ दिखाया, रेस्पॉन्सिव कैसे बनाना है वो भी दिखाई, मैंने एक डिफरेंट कॉन्टैक्ट पेज बना के दिखाया, सर्विस के थ्रू दिखाया कि आप स्क्रोलिंग कैसे कर सकते हो, पैरेलैक्स इफेक्ट मैंने आपको दिखाई, बहुत सारी चीज़ें आपको दिखाई। एंड uh, इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन आप जरूर चेकआउट कीजिएगा। बहुत सारी चीज़ थे लाइक मॉडल्स, टूल टिप्स, ठीक है, जिसको आप फिगर आउट कर सकते थे कि हम उसको कैसे कर सकते हैं बोल के। ऑल राइट, मैं यहाँ पे लेके चलता हूँ कुछ इस तरीके से। सो गाइस अब मैं आपको दिखाता हूँ कि अब आप इसको अपने गिटहब में कैसे ऐड कर सकते हो। देन वंस गिटहब में हम इसको कर लेते हैं ऐड, मैं दिखाऊंगा कि फ्री में आप इसको नेटलीफाई में कैसे होस्ट कर सकते हो एंड होस्टिंगर की मदद से आप इसको कैसे पेड होस्ट कर सकते हो। All right, and let me tell you guys it is super duper easy. तो उसके लिए गाइस हम सिंपल गिटहब, हम सबको मालूम है कि हम सब गिटहब यूज़ करते हैं। गिटहब पे मैं चलूँगा, ये जो मेरा कोड है, ठीक है, मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे ऑल्ट एंड बैक टिक, तो आप देख सकते हो क्रिएट ए गिट रेपोजिटरी, तो थापा फाइव ये जो भी मैंने लिखा है bootstrap 5 ओके कर देता हूँ मैं, तो मेरा यहाँ पे रेपो ये बन के रेडी। तो अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, सो ये जो पोर्शन दिख रहा है इस पर क्लिक करूँगा तो इतने सारे मेरे कोड है, ठीक है। मैं लाइक सबको कॉपी कर रहा हूँ, यहाँ पे लिख देता हूँ initial commit v5 website, ठीक है, एंड देन मैं मैं कमिट पे क्लिक कर दे रहा हूँ।
तो आप देख सकते हो एडिंग फाइल जो है ये मेरा कमिटिंग हो रहा है एंड मेरा कमिट हो गया, like it's super duper easy, ठीक है। अब मैं एक काम करता हूँ, ये जो मेरा जेन मोड है वहाँ से मैं हटना चाहूँगा, ठीक है, मैं वहाँ से हट सकता हूँ। लाइक आप सिंपली व्यू, मैं आपको दिखाता हूँ, we have this view appearance and then exit Zen mode, ताकि मैं आपको दिखा सकूँ। एंड गाइस जो भी वेबस्टॉर्म यूज़ नहीं कर रहे उनके लिए मैं बताता हूँ कैसे करना है। सिंपल मैं टर्मिनल ओपन करूँगा, आप वी एस कोड सबलाइम किसी का भी टर्मिनल ओपन कीजिए, ठीक है। आपको बस चेक करना होगा क्या आपके उसमें गिट है या नहीं। देखो मेरे में गिट था, आ, अगर गिट नहीं होता तो गिट इनिट लिख के आपको इनिशियलाइज करना था, देन आपको गिट ऐड लिख के एंटर हिट करना था, एंड देन आपको गिट कमिट एम का फ्लैग लगा के जो मैंने लिखा था initial commit and then enter hit कर देना था। तो अभी जो कुछ भी मैंने लिखा उतना तो मैंने डायरेक्टली कर दिया है, मेरा ये काम हो गया है। अब बस मुझे इसको मेरे, आप कह सकते हो बेसिकली रेपो में ऐड करना है, तो वो भी मैं बहुत ईजिली यहाँ पे राइट क्लिक, आप देख सकते हो we have this GitHub and then share project on GitHub. यहाँ पे मैं गिटहब का नाम कुछ भी दे सकता हूँ, मेरा रेपो का नाम आप देख सकते हो ये है Thapa B five twenty twenty three and then मैं शेयर कर दूंगा। दिस इज इट, मतलब रेपो भी क्रिएट हो गया मेरा, ये एक साथ में पुश भी हो गया। सो गाइस ये प्राइवेट में हो गया, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ न्यू तरीका जिससे आप कर सकते थे, मतलब ओल्ड तरीके। लाइक यहाँ पे आप लिख दो B five Thapa website, website, ठीक है। So this is it, public कर दे रहा हूँ ताकि आप लोग इसका बेफिक्र होकर इजीली यूज़ कर सको। ऑल राइट, हाँ गाइस प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो अब मुझे क्या करना है, ये जो पार्ट दिख रहा है ऑलरेडी एग्जिस्टिंग रेपो, इसको कॉपी करनी है। यहाँ पे मैं चलता हूँ, I know ये ऑलरेडी है, लेट्स ट्राई, मैं इसको ऐड करने की कोशिश करता हूँ, रिमोट ऑलरेडी एग्जिस्ट, ठीक है। आ, एक सेकेंड, इसको मैं कॉपी करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट करके दिखाता हूँ एंड देन मैं इसको भी कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। आ, एक सेकेंड, आई थिंक उस तरीके से नहीं हुआ जिस तरीके से मैं चाहता था, क्योंकि ऑलरेडी कोड इसमें प्रेजेंट है। तो हमारा जो गिटहब में ऐड करने का पार्ट था वो तो कंप्लीट हो गया। अब आपको सिंपली नेटलीफाई पे चलना पड़ेगा, ठीक है गाइस, बिल्कुल फ्री है। नेटलीफाई पे हम चलते हैं and we have this Netlify, ये क्या दिख रहा है, एंड डेप्लॉय पे मैं चलता हूँ। Over here we have this Netlify, simply आपको लॉगिन करना है। तो गाइस मैंने लॉग इन विथ गिटहब कर दिया, जो कि बहुत ही ज़्यादा ऑसम है, ठीक है। एंड uh, मुझे ये देखना है कि वी हैव दिस साइट्स, पूरा इसने चेंज ही कर दिया, थीम ही चेंज कर दिया। सो गाइस वंस आप साइट पे आ जाते हो, ऐड न्यू साइट पे चलना है, import and existing project. Then guys simply आपको यहाँ पे जो है गिटहब पे चलना पड़ेगा। ये पहले आपको बताएगा ऑथराइज, हालांकि कुछ करना नहीं, अपने आप हो जाता है ये। And then guys we have this B five Thapa website जो मैंने क्रिएट करके दिखाई थी, इस पर आपको क्लिक करना है।
बेस डायरेक्टरी क्या है, बिल्ड कमांड कुछ नहीं करना, डायरेक्टली डेप्लॉय, क्योंकि ये हम कोई रिएक्ट थोड़ी या कुछ ऐसा थोड़ी करें जिसमें कुछ कमांड हो। डायरेक्टली गाइस अब आपको सिंपली डेप्लॉय पे क्लिक कर देना है एंड अब आप देख सकते हो साइट डेप्लॉय इन प्रोग्रेस, ठीक है। आ, थोड़ा सा समय ये लेगा। And uploaded and published, boom guys see. अब आप देख सकते हो कि मेरा ये पब्लिश्ड हो चुका है, लेकिन कहाँ पब्लिश हुआ वो भी तो देखना ज़रूरी है, है ना। सो, मैं अगर यहाँ पे लेके चलूँ, here we have this lovely बेलिकॉय, मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ, सो बूम गाइस सी, देखिए कितनी ज़्यादा ईजिली मेरा ये जो website है वो होस्ट हो गया है। अब यही सेम website को मैं आपको अपने होस्टिंगर पे कैसे होस्ट कर सकते हो वो दिखाऊंगा। तो आज इस वीडियो में मैंने दिखाया कि गिटहब में आप कैसे ऐड कर सकते हो, देन गिटहब की मदद से आप नेटलीफाई में कितनी ईजिली चुटकी में आप फ्री में होस्ट कर सकते हो। अब मैं आपको दिखाऊंगा कि आप, आप होस्टिंगर बेसिकली पेड सर्वर में कैसे होस्ट कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे आप चाहो जो कुछ भी कर लो, ये नेटलीफाई डॉट ऐप आप इसको नहीं हटा सकते। आप चाहते हो कुछ ऐसा, लेट से Thapa technical dot online, Thapa technical dot com, अपना खुद का डोमेन, अपना खुद का सर्वर, डेट्स वाई हमें मूव ऑन करना पड़ता है। हाँ, लेकिन एटलीस्ट इसका नाम तो मैं चेंज कर सकता हूँ, लाइक डोमेन सेटिंग पे आप चाहिए, ऐड अ डोमेन, यहाँ पे आप ऐड चाहो तो ऐड करो, लेकिन ये जो ऑप्शन दिख रहा है एडिट साइट नेम, यहाँ पे आप लिख दो बी फाइव, सिर्फ बी फाइव लिख दो एंड देन सेव कर दो। अगर ये आ, देखा ये नाम ऑलरेडी लिया हुआ है, B five Thapa, save, all right, ये नाम मुझे मिल गया। एंड अब मेरा B five Thapa dot Netlify dot app पे ये हो गया। थोड़ा सा समय ले रहा है वो इमेज के कारण, उसको ऑप्टिमाइज़ करना जरूरी है। सो गाइस इसका भी लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, थापा सेवन इसका भी कूपन कोड मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा फॉर टेन परसेंट डिस्काउंट, जरूर चेकआउट कीजिएगा। तो सबसे पहले गाइस आपको लॉगिन पे चलना पड़ेगा। तो गाइस सिंपली आपको अब होस्टिंग पे चलना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए गाइस इन्होंने अपना यूजर इंटरफेस चेंज कर दिया है, बहुत सारे Thapa technical, Thapa technical dot com, sorry not over here, मैं चलता हूँ वापस से ओवर here एंड थापा में technical dot online, Thapa technical dot online पे मैं चल रहा हूँ, ठीक है। आपको सिंपल इस तरीके से आना है एंड ऑलरेडी इसको भी बहुत डिटेल वीडियो मैंने अपलोड की, जरूर चेकआउट कीजिएगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सिंपल लॉगिन करना था, होस्टिंग पे आना था, आपको सिलेक्ट करना है जो भी आपका डोमेन होगा, फाइल मैनेजर पे आपको चलना पड़ेगा। जस्ट इतना मेक श्योर कर लेना है कि आपने उसका जिप फाइल बना के रखा हो, जो भी आपका कोड है उसका। पब्लिक अंडरस्कोर एच टी एम एल पे चलना है। यहाँ पे ये जो कोड आपको दिख रहा है गाइस, इन सबको मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ, control A and then delete में कर दे रहा हूँ, ठीक है, मुझे इनकी नीड नहीं है। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ डाउनलोड फाइल्स, सॉरी मुझे अपलोड पे चलना पड़ेगा। तो गाइस फाइल पे मैं चलता हूँ, आई थिंक इसको मैं कॉपी कर सकता हूँ क्या यहाँ पे, ओह माय गॉड, ठीक है, ये मेरा कॉपी हो रहा है। फाइल पे चल के सिंपली जिप फाइल को जो था मैं कॉपी कर रहा हूँ। सो गाइस आप देख सकते हो कि ये लोड हो गया है। राइट क्लिक करूँगा, मुझे बस अब यहाँ पे एक्सट्रैक्ट करना है। सो गाइस मैं यहाँ पे फ़िलहाल के लिए मैं सी एस एस फ़िलहाल के लिए मैं थापा लिख देता हूँ, ठीक है।
सो गाइस ये एक्सट्रैक्ट हो गया है, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। थापा पे मैं चलता हूँ। अब यहाँ पे जो भी दिख रहा है मुझे इसको मूव करना पड़ेगा टू माई ओरिजिनल वाले पे। इस तरीके से ये मेरा ओरिजिनल है, मैंने मूव कर दी। एंड या guys this is it. Thapa वाले को मैं डिलीट कर रहा हूँ तो कितनी ईजिली थापा ऑनलाइन, ये जो भी मेरा काम मैं आपको दिखाता हूँ थापा ऑनलाइन, इस पर मैं अगर मैं चलता हूँ so three two one and boom guys, ये देखिए मेरा website लाइव है Thapa Technical डॉट ऑनलाइन पे, मेरा ये जो website है वो लाइव हो चुका है। सो गाइस कैसा लगा ये, कितना ज़्यादा ऑसम था कि कितनी ईजिली मैंने अपने original domain that is Thapa technical dot online उस पर मैंने होस्ट करके भी दिखा दी। इस लिंक को आप कभी भी ओपन करके देख सकते हो ये कैसा दिख रहा है आपके सिस्टम पे, ठीक है। दिस इज इट गाइस, इसका भी लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जरूर चेकआउट कीजिएगा। अब मैं ऑलराइट गाइस, तो दिस इज इट, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। होप आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। मैंने फ्रॉम स्टार्ट टू एंड एक कंप्लीट वेब डेवलपमेंट की जर्नी दिखाई यूजिंग bootstrap 5। Bootstrap 5 क्या है, उसमें क्या अपडेट आए, देन मैंने दिखाया कि फ्रॉम स्टार्ट टू एंड आप कैसे उसके साथ काम कर सकते हो, सीएसएस को कैसे इंटीग्रेट कर सकते हो। देन हमने गाइस PixCap की मदद से देखी जितने ये ऑसम आपको ये थ्री डी इमेजेस जो दिख रहे थे, है ना, लाइक आपको इवन ये जो आपको होम में ये जो कुछ भी दिखाई दे रहे सब मैंने PixCap की मदद से की थी। एंड मैंने दिखा कि दे आर एब्सोल्युटली फ्री, आप इसको चेंज कर सकते हो, उसको थ्री डी बना सकते हो, video format, GIF format, zip format, PNG format, हर एक फॉर्मेट में आप इसको चेंज कर सकते हो। ब्लेंडर की मदद से एनिमेशन इंक्लूड कर सकते हो। तो guys it's like complete package PixCap। तो PixCap का कूपन कोड है THAPA20, उसको भी आप जरूर यूज़ कीजिएगा फॉर 20% डिस्काउंट, जो कि बहुत ही औसम है एंड प्राइस ऑलरेडी बहुत ही ज़्यादा कम है। तो गाइस ट्राई तो ज़रूर बनता है। सेकंड बूस्ट मेरा ये जो, अ, Thapa Technical website, इसमें मैं सारे लिंक्स प्रोवाइड कर दूंगा, Source Code आपको प्रोवाइड कर दूंगा, तो आपको बिल्कुल टेंशन नहीं होगा। देन एट द एंड में मैंने दिखाया कि आप उसको कैसे रेस्पॉन्सिव कर सकते हो, बिकॉज मोस्टली, अ, यूज़र आजकल मोबाइल यूज़ करते हैं, सो रेस्पॉन्सिव करना भी बहुत ज़्यादा ईजी है। हाँ मैं मानता हूँ मैंने फॉर ऑल दी डिवाइसेस नहीं किया, बट मैंने मोबाइल एंड देन डेस्कटॉप के लिए की। बीच का टैबलेट आप बहुत ईजिली कर सकते हो, जस्ट आपको ब्रेक पॉइंट्स को हिट करना है एंड देन उस पर काम करना है, सिंपल, ठीक है। एंड देन मैंने देखा है कि गिटहब को, आई मीन गिटहब में आप उसको कैसे ऐड कर सकते हो using simple WebStorm and then direct जो हम कोड के थ्रू करते हैं। देन मैंने देखा कि नेटलीफाई में बिल्कुल फ्री में कैसे होस्ट कर सकते हो। एंड एट द एंड में मैंने देखा कि होस्टिंगर में आप कैसे होस्ट कर सकते हो। होस्टिंगर इट्स लाइक वो पेड है, जहाँ पे आपका पूरा पावर है आपके पास कि आप कुछ भी कर सकते हो, है ना। एल्स, uh, गाइस फिर तो वो जैसे, uh, मुझे तो नाम भी याद नहीं आ रहा है, बट जो होरोकू, जी हाँ गाइस, पहले वो अब पेड हो गया, अब किसी काम का नहीं, बट जो भी हो आई होप आपको वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा गाइस। बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है मेरी टीम की। तो अभी तक अगर आपने इस वीडियो को एक लाइक नहीं किया या अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया, प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा, बिल्कुल फ्री है। कमेंट करके बताइए आपको सबसे बेस्ट पार्ट क्या लगा, नेक्स्ट वीडियो आप किस में देखना चाहते हो, एंड आपने क्या ये PixCap ट्राई किया या नहीं, बताना जरूर, ठीक है। एंड गाइस मैं बताना चाहूँगा इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, क्योंकि कितना ऑसम एंड कूल ये website आपको लग रहा है ना। एंड लास्ट में बताना चाहूँगा नेक्स्ट टारगेट है 6 लाख सब्सक्राइबर्स, तो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ कर दीजिएगा। मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, till then guys thank you so much, take care.